तो क्या आप लोगों को पता है कि जिस इंटरनेट को हम लोग यूज़ करते हैं उस पर सिर्फ और सिर्फ फोर परसेंट इंफॉर्मेशन ही दी गई है। रिमेनिंग 96 परसेंट इंफॉर्मेशन हमारे deep web का पार्ट होती है और उसी deep web का पार्ट होता है हमारा Dark web. और इस deep web को, इस Dark Web को हम कभी एक्सप्लोर नहीं करते ये सोच करके कि यार ये इलीगल है, यहाँ पे तो सिर्फ पॉन्ड्स होती हैं, यहाँ पे सिर्फ तो ड्रग्स सेल किए जाते हैं, इसीलिए हमने आज तक ना तो इसे कभी एक्सप्लोर किया और ना ही कभी इसको हमने समझने की कोशिश की। बट क्या एक्चुअली में deep web पे या फिर मैं कहूँ Dark Web पे सिर्फ और सिर्फ इलीगल एक्टिविटीज़ होती हैं? और अगर ऐसा है तो क्यों बहुत सारी कंट्रीज की गवर्नमेंट Dark Web का यूज़ करती है? क्यों बहुत सारे जर्नलिस्ट Dark Web का यूज़ करते हैं? क्यों बहुत सारे सिक्योरिटी रिसर्चर्स भी Dark Web का यूज़ करते हैं? क्या ये सब लोग इलीगल काम कर रहे हैं? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इवन जो ब्राउज़र है, राइट, जिसके थ्रू आप Dark Web को एक्सेस करते हो, जिसे हम कहते हैं टॉर ब्राउज़र, उसके बारे में भी अगर हम बात करें तो उसको भी यूएस की नेवल लेबोरेटरी ने ही बनाया है। तो एक्चुअली में ये यूएस की नेवी में ही एक उनकी ऑर्गेनाइजेशन है, यूएस नेवल लेबोरेटरी, जिन्होंने टॉर ब्राउज़र को बनाया है। ये एक ओपन सोर्स ब्राउज़र है जो कि पहले यूएस की नेवी यूज़ करती थी, बट अब इसे कोई भी यूज़ कर सकता है। तो गवर्नमेंट इसका यूज़ क्यों करती है पता है? गवर्नमेंट इसका यूज़ इसलिए करती है क्योंकि उनके भी बहुत सारे ऐसे टास्क होते हैं जिसको वो चाहते हैं कि वो प्राइवेट रहें, वो एनोनिमस रहें। जर्नलिस्ट इसका इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि उनको पता है कि अगर उन्होंने कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन लीक कर दी जिससे कि गवर्नमेंट को खतरा है या फिर किसी कंट्री को खतरा है, तो वो कंट्री या फिर वो गवर्नमेंट उनको रहने नहीं देंगे। जैसे अभी जूलियन असांजे के साथ हुआ था, जहाँ पे उन्होंने यूएस जो कि गड़बड़ काम कर रही थी अपनी आर्मी में, उसकी इन्फॉर्मेशन उन्होंने विकीलीक्स में डाली थी और आज तक उनको उसकी सज़ा मिल रही है। इसके बारे में अगर आपको जानना है, मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक ज़रूर से आपके साथ शेयर करूँगा। You can read about it, you can watch a video about it. तो इसीलिए जर्नलिस्ट को अपनी जान का खतरा रहता है और इसीलिए वो Dark Web का यूज़ करते हैं, क्योंकि Dark Web उन्हें पूरी प्राइवेसी देता है, उनको पूरी anonymity देता है और वो अपनी बात को खुल के कह भी पाते हैं। ठीक उसी तरह से बहुत सारे सिक्योरिटी रिसर्चर्स भी इसका यूज़ करते हैं, क्योंकि क्योंकि जैसे कि हम लोग जानते हैं कि Dark Web पे इलीगल एक्टिविटीज़ होती हैं, मगर सिर्फ इलीगल एक्टिविटीज़ नहीं होती हैं, मगर हाँ वहाँ पे भी इलीगल एक्टिविटीज़ होती हैं। तो उस इलीगल एक्टिविटीज़ को रोकने के लिए सिक्योरिटी रिसर्चर्स को वहाँ पे जाना होता है, उसे एक्सप्लोर करना होता है, क्या चल रहा है Dark Web पे, ये चीज़ें बतानी होती है ताकि अगर कोई थ्रेट आ रहा हो तो उससे हम अवेयर रह सकें। इसलिए बहुत सारे हमारे पास एथिकल हैकर्स होते हैं जो कि Dark Web को एक्सप्लोर करते हैं। बट अगर हम बात करें जनरल पब्लिक की, तो हम कभी भी Dark Web को एक्सप्लोर नहीं करते, हम कभी भी इसके पास भी नहीं जाते, हम हमेशा डरे डरे रहते हैं कि यार Dark Web पे जाने का मतलब है इलीगल काम है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसी चीज़ें हमें सिर्फ और सिर्फ कौन बताता है? ऐसी चीज़ें हमें हमारा मीडिया बताता है, जो कि कहता है यार Dark Web पे जाने का मतलब है इलीगल काम करना, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। इवन ऐसी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जहाँ की गवर्नमेंट ने पब्लिक को पूरी तरीके से रोक के रखा हुआ है कि आप deep web पे नहीं जा सकते। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो साइट्स हैं, जो ब्राउजर्स हैं, उनको बैन करके रखा हुआ है ताकि कोई भी Dark Web या deep web पे ना जा सके। और ऐसा गवर्नमेंट क्यों चाहती है? गवर्नमेंट इसलिए चाहती है क्योंकि यार उनके भी बहुत सारे सीक्रेट्स हैं और वो सारे Dark Web पे कहीं ना कहीं रिवील हो जाते हैं। And I am not saying about those fake claims, I am not talking about that. मैं ये नहीं कह रहा कि सब कुछ हंड्रेड परसेंट वहाँ पे जो आपको मिलता है Dark Web पे वो सेफ होता है, हंड्रेड परसेंट श्योर होता है, बट वहाँ पे बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन होती है जो कि ट्रू होती है and government does not want कि आप उसको एक्सेस कर पाएँ, क्योंकि अगर आप उसको एक्सेस करेंगे तो भैया अगले दिन तो क्रांति होनी है, क्योंकि फिर जब पब्लिक को सच में पता चलेगा कि क्या चलता है एक्चुअली में, तो फिर दिक्कत हो जाएगी गवर्नमेंट के लिए भी। और मुझे लगता है कि आज के टाइम पे Dark Web और deep web को समझने की और भी ज़्यादा ज़रूरत है। जिस तरह से आजकल हमारा डेटा लीक होता है, जिस तरह से आजकल हमारी चीज़ें प्राइवेट नहीं रह चुकी हैं, जिस तरह से हम आज कुछ भी काम प्राइवेसी में नहीं कर सकते, कोई ना कोई हमें ट्रैक कर रहा होता है, कोई ना कोई हमें मैनिपुलेट कर रहा होता है ट्रैक करके, जैसे कि अभी कैम्ब्रिज एनालिटिका ने 2016 इलेक्शन, इलेक्शन में किया था फेसबुक और कैम्ब्रिज एनालिटिका ने मिलके, तो इसी की तरह का कुछ ना कुछ हमेशा हो रहा होता है और हमें वो पता नहीं होता। और Dark Web या फिर deep web हमें वहाँ पे बचा सकता है, हमें प्राइवेट बना सकता है, हमें एनोनमस बना सकता है। और साथ ही साथ मुझे लगता है कि यार अगर हम Dark Web को समझेंगे नहीं तो अगर मान लो वहाँ पे कुछ इलीगल एक्टिविटीज़ हो रही हैं तो उसको रोकने के लिए भी तो कोई चाहिए। अगर हम डर डर के बैठे रहेंगे तो उसे रोकेगा कौन? तो उसके लिए भी मुझे लगता है कि हमें Dark Web को और deep web को अच्छे तरीके से समझना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं इसी चीज़ के बारे में बहुत ही डिटेल में बात करने वाला हूँ, सिर्फ बात नहीं करने वाला, आपको प्रैक्टिकल्स भी दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से deep web और Dark Web को एक्सेस किया जाता है legally and safely, not not to do any illegal task but to do legal things only, just to understand कि किस तरह से आप Dark Web का यूज़ करके अपने को प्राइवेट बना सकते हो, एनोनिमस बना सकते हो, ताकि आप पूरी तरह से सिक्योर हो, ताकि आपको कल कोई मैनिपुलेट ना कर सके। तो इस वीडियो में हम लोग हर एक चीज़ के बारे में जानेंगे, हम लोग टॉर ब्राउज़र के बारे में जानेंगे। अभी तक आपने सिर्फ टॉर ब्राउज़र का नाम सुना हो सकता है हो, मगर आपको कभी पता ना चला हो कि एक्चुअली में टॉर ब्राउज़र कैसे हमें सेफ रखता है, किस तरह से हमें वो प्राइवेसी और anonymity प्रोवाइड करता है। इस वीडियो में हम वो भी देखेंगे। हम लोग बात करेंगे टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, जो कि अगेन हमें बहुत हाई लेवल की प्राइवेसी और anonymity प्रोवाइड करती है, और उसके बारे में भी हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे, प्रैक्टिकल्स करेंगे, ताकि हम इसको एक्सेस करना सीख सकें। तो ये वीडियो पूरी तरह से एक फुल फ्लेज्ड वीडियो है। जो लोग भी लेट्स से फॉर एग्जांपल जानना चाहते हैं कि Dark Web को कैसे एक्सेस करना है, deep web को कैसे एक्सेस करना है, या फिर लेट्स से कोई एथिकल हैकर बनना चाहता है और अभी वो डरा डरा है कि यार पता नहीं क्या होता है Dark Web पे, तो you do not need to worry. I will be talking about each and everything with total precautions, with total safety. आपको मैं एक एक चीज़ बहुत अच्छे तरीके से बताऊंगा so that you can safely and legally access the dark web. तो आगे बढ़ने से पहले समझ लेते हैं कि आखिर में ये डिफरेंट तरह के वेब्स कौन-कौन से होते हैं। तो पहला होता है आपका सरफेस वेब, जो कि आप अभी तक यूज़ करते आ रहे हो, जो कि आपके ट्रेडिशनल सर्च इंजन्स जिनको इंडेक्स करते हैं। मतलब कि आपने गूगल यूज़ किया होगा, आपने याहू यूज़ किया होगा, ज़्यादातर हम लोग गूगल यूज़ करते हैं। तो जो ये सर्च इंजन्स पेजेस को इंडेक्स करते हैं, एक तरह से आप कह सकते हो पॉइंट आउट कर सक-, कर देते हैं और आप उन सारे पेजेस को एक्सेस कर पाते हो, तो वो सारे आपके सरफेस वेब के अंतर्गत आते हैं या फिर सरफेस वेब में आते हैं, जिसे हम क्लियर नेट भी कहते हैं। ठीक है, फिर आता है हमारा deep web. Deep web वो जगह होती है जहाँ पे आप कह सकते हो कि हमने ऐसी इंफॉर्मेशन रखी है जिसको हम नहीं चाहते कि हमारे ट्रेडिशनल सर्च इंजन्स इंडेक्स करें। जैसे फॉर एग्जांपल हमारी बैंकिंग इंफॉर्मेशन हो सकती है, कोई बैंक हो सकता है, उसका अपना एक प्राइवेट डेटाबेस हो सकता है जो कि वो डेफिनेटली नहीं चाहेगा, जो कि हो सकता है ऑनलाइन हो, बट वो कभी नहीं चाहेगा कि गूगल उसको इंडेक्स करे, राइट। तो इस तरह की चीज़ें हमारी deep web पे होती हैं। जब हम बात करते हैं Dark web की, तो Dark web एक कह सकते हो कि एक पार्ट है आपके deep web का। इसको भी traditional search engines like Google या फिर याहू कभी भी इंडेक्स नहीं कर सकते। On top of that dark web आपको ज़्यादा प्राइवेसी, ज़्यादा anonymity भी प्रोवाइड करता है, जिसके थ्रू आप और भी चीज़ें वहाँ पे ईजिली कर सकते हो, टोटली सिक्योर रह के कर सकते हो। तो Dark web का यूज़ कौन करता है? जनरली Dark web का यूज़ आप ज़्यादातर देखोगे तो जर्नलिस्ट करते हैं यूज़, ताकि वो अपनी बातों को वहाँ पे कह सकें। ऐसे लोग जो हैंग आउट करना चाहते हैं वहाँ पे वो लोग भी रहते हैं। जैसे कि अगर आप internet की थोड़ी हिस्ट्री पढ़ोगे तो पहले जब internet आया था तो वहाँ पे कोई भी रिस्ट्रिक्शंस इतने नहीं होते थे, तो like there were lot of communities there back then, ठीक है। अगर आप पढ़ोगे थोड़ा नाइन्टीज़ के बारे में तो यू विल सी कि बहुत सारी अच्छी अच्छी कम्युनिटीज़ थी, बट उनको अपने आप को बंद इसलिए करना पड़ा बिकॉज जैसे ही internet आया बहुत सारी कंपनी से टेक ओवर शुरू किया और फिर उन्होंने कहा देखो भैया इस तरह की कम्युनिटी नहीं बन सकती, उस तरह की कम्युनिटी नहीं बन सकती। तो बहुत सारी अच्छी कम्युनिटीज़ भी आपको वहाँ मिलेंगी, डेफिनेटली बुरी भी मिलेंगी, मैं ये नहीं कहूँगा कि यहाँ पे कुछ बुरी चीज़ें नहीं होंगी। कोई भी चीज़ जब आती है तो उसका कुछ अच्छा और कुछ बुरा होता है, और अच्छा बुरा उसका नहीं होता है, हम उसका कैसे यूज़ कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है, राइट। तो वहाँ पे आपको अच्छी कम्युनिटीज़ ही मिलेंगी। साथ ही साथ अगर आपको लेट से हैकिंग वैकिंग करनी है, सीखनी है एथिकल हैकिंग, तो आप यहाँ से काफ़ी कुछ अच्छी चीज़ें पढ़ सकते हो, सीख सकते हो, ओके। तो ये बेसिकली आप Dark web पर कर सकते हो। डेफिनेटली हम इलीगल चीज़ें नहीं करेंगे क्योंकि वो गड़बड़ है, तो ऐसा कुछ भी हम इस वीडियो में नहीं करने वाले। इस वीडियो में हम लोग बढ़िया से अच्छी चीज़ों के बारे में ही सिर्फ बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले एक दो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, वो ये करना चाहता हूँ कि क्योंकि अब हम लोग Dark web को एक्सेस करने जा रहे हैं, सीखने जा रहे हैं, राइट। और Dark web में you are on your own, यहाँ पे कोई भी सेंट्रलाइज एंटिटी आपका ख्याल रखने के लिए नहीं होती है, you are totally on your own. तो इसीलिए मैं कहूँगा, क्योंकि अभी आप बिगनर होगे मोस्ट प्रोबेबली तभी आप ये वीडियो देख रहे हो, तो मेरे साथ चलना, मैं जैसे जैसे आपको स्टेप्स बताऊंगा वो वो स्टेप फॉलो करना, जल्दीबाजी मत करना कि यार मैं कुछ बता रहा हूँ और आप तुरंत से आगे बढ़ गए इंस्टॉलेशन के चक्कर में कि आपने कहा जल्दी कर लूँगा इंस्टॉलेशन, तो हो सकता है कि आप इंपॉर्टेंट स्टेप मिस कर जाओ, हो सकता है कि उस इंपॉर्टेंट स्टेप को मिस करने से आपकी प्राइवेसी anonymity चली जाए। तो प्लीज़ मेरे साथ रहना। सेकेंड चीज़, कोई भी उल्टी सीधी लिंक्स हो वहाँ पे मत क्लिक करना शुरू कर देना, क्योंकि it is dark web, it is not your regular internet. Regular internet पे भी जैसे आप ध्यान तो रखते ही होगे, क्योंकि वायरसेस वाली लिंक्स वहाँ पे भी होती हैं, ऐसा नहीं कि वहाँ पे सब कुछ बहुत शुद्ध होता है, अच्छा होता है, तो वहाँ पे जैसे आप ध्यान देते हो ठीक उसी तरह से यहाँ पे भी आपको ध्यान देना होगा। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, मैं डायरेक्टली प्रैक्टिकल्स पे नहीं जाऊँगा, मैं पहले थ्योरी से शुरू करूँगा। अगर आपको डायरेक्ट प्रैक्टिकल्स पे जाना है तो डिस्क्रिप्शन में टाइम, जो मैंने टाइम स्टैम्प्स दिए हैं, आप वहाँ से डायरेक्टली स्विच कर सकते हो इंस्टॉलेशन वाले पार्ट है, बट मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा। रीज़न ये है क्योंकि अगर आपको पता ही नहीं है कि अगर आप टॉर ब्राउज़र यूज़ कर रहे हो तो ये कैसे आपको प्राइवेसी और anonymity दे रहा है, अगर आप टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हो तो ये कैसे आपको प्राइवेसी anonymity दे रहा है। तो आप कभी भी इस पर हंड्रेड परसेंट भरोसा नहीं कर पाओगे। आपको हमेशा एक डर होगा कि कहीं ये हमें बेवकूफ़ तो नहीं बना रहा, राइट। तो इसलिए इस चीज़ को समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जो चीज़ हमें समझ में नहीं आती, जैसे हम लोगों ने, मैंने बैटमैन का एक कोट है राइट, कि जो चीज़ समझ में नहीं आती उसी से हम सबसे ज़्यादा डरते हैं। तो I do not want you to do that. तो हम लोग Dark Web को भी समझेंगे और टूल्स जो हैं उसको अच्छे से थ्योरेटिकल भी समझेंगे, प्रैक्टिकल भी समझेंगे, ताकि हम लोग बढ़िया तरीके से Dark Web को अच्छे तरीके से एक्सेस कर पाएँ। And this is it. चल रहा हो, कोई ऐसी बात नहीं होने वाली है। ऐसा जितना आपने आज तक शायद यूट्यूब पे वीडियोस देखे होंगे जहाँ पे बोला होगा मिस्ट्री ऑफ Dark Web, ये होता है Dark Web पे, ट्रस्ट मी ऐसा हर चीज़ नहीं होती है अनटिल अनलेस आप उस तरह के पर्सन हो। तो अगर आप सही काम करने के लिए जाओगे, you will find good communities, you will find good resources, you will find good research papers, you will find good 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 things there, because 96% of the data वहाँ पे है यार। तो क्या 96% लोग दुनिया के सब खराब हैं? ऐसा तो हो नहीं सकता। तो इस चीज़ पे, इस भरोसे पे, इंसानियत के भरोसे पे चल के उसको एक्सप्लोर करेंगे। तो चिल रहो, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं होने वाली है। Let's explore this. तो आइए बात करते हैं कि हम लोग आज क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। तो हम लोग शुरुआत करने वाले हैं कि किस तरह से हम लोग internet को एनोनिमसली एक्सेस कर सकते हैं। अभी तक क्या है कि हम लोग जब भी internet को एक्सेस करते हैं तो पता होता है यार कि कौन इस internet को चला रहा है। तो एनोनिमसली कैसे किया जाता है ये हम लोग समझेंगे। हम लोग समझेंगे कि किस तरह से dark net को भी, अभी internet जब मैं कह रहा हूँ तब क्लियर नेट की बात कर रहा हूँ, बट जब मैं dark net की बात कर रहा हूँ तो मैं Dark Web की बात कर रहा हूँ, उसको किस तरह से एनोनिमसली एक्सेस कर सकते हैं, किस तरह से हम लोग dark net को सर्व कर सकते हैं और कौन-कौन सी वेबसाइट्स को हम विजिट कर सकते हैं dark net पे और कौन-कौन सी वेबसाइट्स हैं dark net पे, ये सब हम कैसे जान सकते हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे। वी विल टॉक अबाउट कि किस तरह से अगर हमें किसी से कम्युनिकेट करना है एनोनिमसली, जैसे कि अभी तक आप हो सकता है व्हाट्सएप यूज़ करते आ रहे हो, ईमेल्स का यूज़ करते आ रहे हो, बट किस तरह से एनोनिमस कम्युनिकेशन होता है इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। And then we will also talk about very important thing कि किस तरह से फाइल शेयरिंग हम करेंगे एनोनिमसली। मतलब अभी तक आप गूगल ड्राइव, वन ड्राइव इस तरह की चीज़ों को यूज़ करते थे, बट किस तरह से प्राइवेट होकर एनोनिमस होकर फ्री ऑफ कॉस्ट, अच्छा जो भी चीज़ें हम लोग करेंगे सब फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी, किसी में पैसा नहीं लगना है और सिक्योरिटी एकदम टॉप लेवल की रहेगी, तो ये भी चीज़ हम लोग सीखेंगे। और लास्ट में एक बोनस आप लोगों के लिए, किस तरह से Dark Web पे वेबसाइट्स को होस्ट किया जाता है इसके बारे में भी आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा, so that if let's say you want to host some website, a blog or something like that, you can host it on dark web. And whatever we are going to do in this video will be totally legal and totally secure. मतलब मैं अपने एंड से सब कुछ सिक्योरली बताऊंगा, you do not have to do anything else, okay? आप अपने मन से सारी लिंक्स मत क्लिक करने लग जाना, बस इतना कर देना। And last but not the least, कुछ इंपॉर्टेंट टेड वीडियोस, मतलब टेड टॉक्स के जो वीडियोस हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा, कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्रीज आपके साथ शेयर करूंगा डिस्क्रिप्शन में, ताकि आप आराम से उन सारी डॉक्यूमेंट्रीज को भी देखो, टेड टॉक्स को भी देखो, जहाँ पे उन्होंने बताया है कि भैया Dark Web इतना बुरा नहीं है जितना दुनिया बता रही है। तो आराम से आप उन सबको देख सकते हो, ऑथेंटिक सोर्स से ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड हो जाएगी। वैसे तो हम लोगों ने सरफेस वेब, deep web और Dark Web के बारे में डिफरेंसेस में बात करी ही थी, वैसे तो हम लोगों ने सरफेस वेब, deep web में डिफरेंस क्या होता है, Dark web में क्या डिफरेंस होता है बात की थी, बस आपको क्विक ग्लिम्स देना चाहता हूँ। यहाँ पे मैं आपके सामने डिस्प्ले कर दे रहा हूँ, just have a quick read about these things. You can pause me for some time and you can read about it, but मैंने इसके बारे में पहले ही बात कर रखी हुई है। तो this is dark web and all the slides, all the important information, सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। You don't have to go anywhere, just description में जाइए, वहाँ से आपको सारी लिंक्स, सब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, मटीरियल्स, सब कुछ मिल जाएगा। तो बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में, क्योंकि मैं बार-बार दो शब्दों का बहुत इस्तेमाल कर रहा हूँ। पहला है प्राइवेसी और दूसरा है anonymity. तो पहले ये होते हैं क्या, इनको समझ लेते हैं। तो प्राइवेसी का बड़ा ही सिंपल सा मतलब है यार, आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। प्राइवेसी का सिंपल सा मतलब ये है कि अगर आप अपने घर में कोई काम कर रहे हो तो किसी को वो काम पता नहीं चलना चाहिए। इट्स सिंपली लाइक कि वो आपका प्राइवेट मैटर है, वो आपकी प्राइवेसी है। ठीक है, डेफिनेटली कुछ गलत सलत की बात नहीं कर रहा, बट अगर आप अपने घर में लेट्स से कुछ भी कर रहे हो, खाना बना रहे हो, आ, कपड़े धुल रहे हो, फॉर एग्जाम्पल कुछ भी आप कर रहे हो, पढ़ रहे हो, लिख रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो आप डेफिनेटली नहीं चाहोगे कि आपके घर पे 24 घंटे कोई सर्वेलेंस लगा के रखे कि आप अपने घर में क्या करते हो। तो प्राइवेसी इज ऑल अबाउट कि आप अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन दूसरों के साथ शेयर नहीं करना चाहते। Then we have anonymity. Anonymity की जब बात करते हैं तो इसका सिंपल सा मतलब आप इस तरह से समझिए कि आप कोई काम तो कर रहे हो, बट आप बताना नहीं चाहते कि वो आप काम कर रहे हो, मतलब आप अपनी आइडेंटिटी नहीं दिखाना चाहते उस काम के थ्रू। फॉर एग्जांपल जैसे जर्नलिस्ट होते हैं, जैसे आप देखोगे बहुत सारे जर्नलिस्ट जो होते हैं वो Dark web का जैसे मैंने बताया यूज़ करते हैं, तो वो Dark web का यूज़ इस तरह से करते हैं कि उनको अपनी आइडेंटिटी भी नहीं बतानी पड़ती है और वो आराम से Dark web का यूज़ कर लेते हैं, बिकॉज वहाँ पे उनको anonymity मिल जाती है। या फिर आपने सुपर हीरोज़ देखे होंगे, तो सुपर हीरोज़ दुश्म दुश्म करते हैं, बहुत सारे क्रिमिनल से लड़ते हैं, सब कुछ करते हैं, and they wear this mask so that they can protect themselves. और नॉट ओनली एक्चुअली अगर अपने को नहीं तो उनकी फैमिली मेम्बर्स को कोई थ्रेट ना करे, कुछ ना करे, इसलिए वो ये मास्क पहन के रहते हैं। So this is what anonymity is. To be anonymous मतलब कि आप कोई काम करोगे, बिल्कुल आप खुल्लम खुल्ला वो काम करोगे, ऐसा भी नहीं कि छुप के काम करोगे, बट किसी को पता नहीं चलेगा कि वो कर कौन रहा है। ठीक है, so this is what anonymity is. Now the question is कि आज हम इसके बारे में बात क्यों कर रहे हैं। आज हम लोग इसके बारे में इसीलिए बात कर रहे हैं प्राइवेसी और anonymity के बारे में, क्योंकि 24 घंटे सातों दिन आप पे कोई ना कोई नज़र रखे हुए है। आपको पता नहीं चलता, मगर आप पूरे टाइम एक सर्वेलेंस में रहते हो, और ये सर्वेलेंस होती है बिकॉज ऑफ योर internet, या फिर आप कह लो because of your mobile devices, computer devices, जो भी आप यूज़ करते हो, जो कि आपको internet से कनेक्ट करती हैं। तो जब भी आप कोई भी मोबाइल एप्लीकेशन, लैपटॉप, कुछ भी यूज़ करते हो, तो आप 24 घंटे internet से कनेक्टेड होते हो, और क्योंकि आप internet से कनेक्टेड होते हो तो ये जो सॉफ्टवेयर्स आप यहाँ अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर रहे, करे रहते हो, like browser, operating system even, वो सब आपकी इन्फॉर्मेशन को अपनी कंपनी के सर्वर पे डालते रहते हैं कि यार ये देखो ये बंदा है, ये इस तरह की काम हमारे डेस्कटॉप पे कर रहा है, हमारे सॉफ्टवेयर पे कर रहा है। तो ऐसा कर करके वो आपके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन निकालते हैं। आपने देखा होगा कई बार आपके सामने एक पॉपअप भी आता है, थोड़ी कंपनीज जो थोड़ी बहुत तहजीब रख लेती हैं वो पॉपअप भेज देती हैं कि भैया हमको थोड़ा डेटा चाहिए होगा आपका, क्या आप देने के लिए राज़ी हो? आप मना कर देते हो, but still they take your data. मैं नहीं कहूँगा पूरा डेटा, बट स्टिल वो डेटा लेते रहते हैं at the back of your system. तो हर चीज़ क्योंकि आज इंटरनेट से कनेक्टेड है, हर चीज़ क्योंकि आप जो यूज़ कर रहे हो वो इंटरनेट से कनेक्टेड है, तो आपकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन एक सेंट्रलाइज सर्वर पे होती है, चाहे वो फेसबुक हो सकता है, व्हाट्सएप हो सकता है, गूगल हो सकता है, आपका माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम हो सकता है, आपका जो ब्राउज़र है जिसको आप यूज़ करते हो, क्रोम हो गया या बिंग हो गया, वो सब के सब आपकी इन्फॉर्मेशन को हर हर समय कलेक्ट करते रहते हैं ताकि वो पैसा बना सकें, आपको मैनिपुलेट करके, आपको बढ़िया बढ़िया एड्स दिखा के और बड़े बड़े डिसीजंस को भी आपकी मैनिपुलेट करने की उनके पास ताकत होती है, वो इस तरह से आपका डेटा कलेक्ट करते हैं। तो आज हम लोग इसलिए दो बहुत ही इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर्स के बारे में बात करने वाले हैं। पहला है टॉर ब्राउज़र। तो इसके बारे में हम लोग पहले बात करेंगे ताकि हम समझ सकें कि किस तरह से हम लोग डिसेंट्रलाइजेशन का यूज़ करके इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं, पहली चीज़ जो कि हमें टॉर ब्राउज़र सिखाएगा। और फिर हम लोग बात करने वाले हैं टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, जो कि टॉर ब्राउज़र के थ्रू ही या फिर आप कह लीजिए टॉर नेटवर्क के थ्रू ही हमें हर तरह का एक्सेस, इंटरनेट एक्सेस देता है। अब ये क्या मैं कह रहा हूँ, सब कुछ आपको समझ में आएगा जैसे जैसे हम इन दोनों चीज़ों के बारे में बात करेंगे और जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे आपको पता चलता जाएगा कि यार क्यों हमें टेल्स ऑपरेटिंग की ज़रूरत है, क्यों हमें टॉर की ज़रूरत है। इस सारी चीज़ों का खुलासा इस पर्टिकुलर वीडियो में हो जाएगा। तो आपको इससे प्राइवेसी भी मिल जाएगी, anonymity भी मिल जाएगी और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो टॉर ब्राउज़र को डाउनलोड करने से पहले, इंस्टॉल करने से पहले आइए समझ लेते हैं कि आखिर में टॉर ब्राउज़र वर्क कैसे करता है। अब ये समझना काफ़ी ज़रूरी है बिकॉज अब हम लोग Dark Web को एक्सेस करने जा रहे हैं और क्योंकि हम लोग Dark Web को एक्सेस करने जा रहे हैं तो हमें ये अपने पर श्योरिटी होनी चाहिए, राइट, कि जिस पर्टिकुलर टूल का मैं यूज़ करने जा रहा हूँ, या लेट्स से मतलब इस केस में मैं टॉर ब्राउज़र का यूज़ करने जा रहा हूँ, तो कैसे टॉर ब्राउज़र सिक्योर है as compare to any other browser, right. तो हमें इसका आइडिया होना चाहिए, तभी तो हमारे अंदर कॉन्फिडेंस आएगा कि हम हाँ हम Dark Web को एक्सेस कर सकते हैं without any privacy issue, without any you know any problem. तो चलिए समझते हैं कि आखिर में टॉर है क्या पहले तो। तो अगर बात की जाए टॉर की, तो टॉर शॉर्ट फॉर्म होता है द अनियन राउटर, ऑनियन भी कहते हैं कुछ लोग, मैं अनियन कह देता हूँ, तो कुछ भी आप कह लो। Is a network and software project that aims to provide anonymous communication over the internet. तो पहली चीज़ जैसा कि हम लोगों ने डिस्कस किया ही हुआ है कि anonymity क्या होती है, प्राइवेसी क्या होती है, और बेसिकली टॉर ब्राउज़र हमें क्या प्रोवाइड कर रहा है, एनोनिमस बिहेवियर प्रोवाइड कर रहा है और प्राइवेसी भी करेगा, जिसको हम लोग समझेंगे कैसे। तो it was initially developed by the US Naval Research Laboratory and has since been maintained and further developed by the volunteer community. तो ये एक यूएस नेवल रिसर्च लेबोरेटरी का प्रोडक्ट है जिसको ओपन सोर्स कर दिया गया ताकि इसको कोई भी यूज़ कर सके, और आज भी जो वॉलंटियर्स हैं टॉर के वो आज भी इसको पूरी तरह से बिल्डअप करते हैं और आप भी इसमें हेल्प कर सकते हो। मैं दिखाऊंगा कि कैसे।
By routing internet traffic through multiple relays, Tor aims to provide anonymity and privacy. It can help protect your identity, location, online activities from being easily traced back to you. मतलब बहुत ही सिंपल भाषा में कहा जाए तो टॉर आपकी हेल्प करता है आपको anonymity प्रोवाइड करने में, आपको प्राइवेसी प्रोवाइड करने में, कुछ इस तरह से कि आपके बारे में कभी मतलब कोई जान ही नहीं पाएगा कि आपने कभी ये सर्विस यूज़ की थी या फिर ये पर्टिकुलर डोमेन एक्सेस किया था। कैसे है अभी हम लोग समझेंगे ज़रूर से। Now, Tor is commonly used by individuals seeking to bypass censorship, access blocked websites, maintain anonymity while browsing और protect their privacy. तो यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें कहना चाहूँगा। डेफिनेटली यहाँ पे आप देख रहे कि बाईपास सेंसरशिप है। अब जैसे ही हम लोग सेंसरशिप को बाईपास करने की बात करते हैं या फिर हम किसी ब्लॉक्ड वेबसाइट को you know access करने की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में कुछ उल्टी सीधी इमेजेस आ जाती हैं, उल्टी सीधी आ जाती हैं कि हम लोग कुछ इलीगल करने जा रहे हैं, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेट मी टेल यू, जब हम लोग कह रहे हैं बाईपास सेंसरशिप तो हम लोग कई सारी ऐसी वेबसाइट्स को एक्सेस करने जा रहे हैं जो कि गवर्नमेंट ने जानबूझ करके लेट से बैन की हुई हैं, so that nobody can access this. जैसे कि किसी जर्नलिस्ट ने कोई एविडेंस फाउंड किया और वो एविडेंस डायरेक्टली इंटरनेट पे वो नहीं शो कर सकता क्योंकि उसको लग रहा है कि उसकी जान को खतरा है, तो इस तरह की चीज़ों को वो क्या कर सकता है, वो Dark Web में डाल सकता है और वो किसी ऐसी वेबसाइट पे होगी जो कि हो सकता है कि हमारे यहाँ बैन हो, but still we can access it on the dark web. तो बिल्कुल ये मत समझना कि जब मैं कह रहा हूँ bypass censorship, access block websites, maintain anonymity, तो कुछ गलत सलत काम करने के लिए हम लोग ये करने जा रहे हैं। नहीं, हम लोग सिर्फ और सिर्फ अपनी प्राइवेसी को मेंटेन करने के लिए करने जा रहे हैं और सिर्फ और सिर्फ जो चीज़ें सही हैं Dark Web पे उनको एक्सेस करने के लिए करने जा रहे हैं। तो डू नॉट थिंक कि कुछ हम इलीगल करने जा रहे हैं। Let me tell you this. So it is also used by journalist, activist, whistle blowers, as I said, right? तो ये जर्नलिस्ट और जो एक्टिविस्ट होते हैं, विसल ब्लोअर्स होते हैं, जो कि उनको लगता है कुछ गड़बड़ चल रहा है सोसाइटी में जिसको बताना चाहिए, बट उनको लगता है कि अगर बताया मैंने जाके ओपनली तो मेरी जान को खतरा है या फिर मेरी फैमिली को खतरा है, कुछ भी हो सकता है। आपने मूवीज भी देखी होंगी। तो इस तरह के केसेस में वो लोग क्या करते हैं, वो लोग Dark Web का यूज़ करते हैं और Dark Web को एक्सेस करने के लिए वो टॉर ब्राउज़र का या फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे ट्रेल ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ करते हैं। तो अब अगर बात की जाए नॉर्मल क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर की, क्योंकि हमें समझना होगा कि आखिर में प्रॉब्लम है कहाँ और टॉर इसे कैसे सॉल्व कर रहा है। तो अगर हम नॉर्मल क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर की बात करते हैं तो नॉर्मल क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर में दो चीज़ें होती हैं, एक क्लाइंट होता है और एक सर्वर होता है। डेफिनेटली इनके बीच में बहुत सारी और भी चीज़ें होती हैं, लाइक I S Ps होती हैं, कई सारे राउटर्स होते हैं, बहुत तरह की चीज़ें होती हैं, लाइक प्रॉक्सी सर्वर्स होते हैं, डी एन एस सर्वर होता है, बहुत तरह की चीज़ें होती हैं। But just to simplify this whole picture, मैं कह रहा हूँ कि यार क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर में एक क्लाइंट होता है और एक सर्वर होता है, जहाँ पे क्लाइंट कुछ रिक्वेस्ट करता है डेटा के लिए। लेट्स से हो सकता है ये सर्वर यूट्यूब का है, गूगल का है, किसी का भी हो सकता है, अमेजॉन का है लेट्स से। तो लेट्स से इस क्लाइंट को फॉर एग्जांपल अमेजॉन से कुछ सामान खरीदना है, तो वो रिक्वेस्ट करेगा कि यार ये अमेजॉन देखो मुझे ये सामान खरीदना है, तो उस पर्टिकुलर सामान का जो भी डेटा होगा एज अ रिस्पॉन्स वो क्लाइंट को भेजा जाएगा ताकि क्लाइंट उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में जान सके। Now this is a very good approach, right, जहाँ पे बहुत ही simple approach, request response and everything is done. But the problem comes कि जब ये सिंपल इंटरेक्शन जो कि आपकी स्क्रीन पे आपने देखा, राइट, जो कि बहुत ही सिंपल सा लग रहा है, प्रॉब्लम होती है तब जब ये सर्वर आपके बारे में सारी इंफॉर्मेशन भी कलेक्ट करता है जैसे ही आप इसको रिक्वेस्ट करते हो। और जाने अनजाने कह लो, जानबूझ के कह लो, मतलब ये कर रहा है, आपको पता नहीं है मगर ये कर रहा है। जैसे कि किस तरह की इंफॉर्मेशन, पहली चीज़ आपका आईपी एड्रेस क्या है, आप कहाँ पे रहते हो, आपके बारे में ये जानना, आपकी कुकीज़ की इन्फॉर्मेशन को रखना कि यार क्या इस क्लाइंट ने पहले मुझे कभी एक्सेस किया था और अगर एक्सेस किया था तो उसने कौन सा डेटा एक्सेस किया था। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, उसको उसी तरह का डेटा शो कर सकता हूँ। जैसे आप यूट्यूब पे देखते हो कि आपको उसी तरह की वीडियोस देखती हैं जो आपने पहली बार मतलब कई बार एक्सेस की हुई होती है। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन, आप कौन सी डिवाइस यूज़ कर रहे हो, आप क्या लैपटॉप यूज़ कर रहे हो, अगर लैपटॉप यूज़ कर रहे हो तो कौन सा मॉडल नंबर यूज़ कर रहे हो, कौन सी ब्रांड का यूज़ कर रहे हो, ए टू जेड। अगर आपने डिजिटल मार्केटिंग की है तो trust me you will understand कि आपके बारे में ए टू जेड इन्फॉर्मेशन पता की जा सकती है जैसे ही आप किसी पर्टिकुलर एप्लीकेशन को, जैसे ही आप किसी पर्टिकुलर वेबसाइट को एक्सेस करते हो। साथ ही साथ आपका आईएसपी कौन है, आईएसपी एज एन जो कि आपको इंटरनेट की सुविधा प्रोवाइड कर रहा है कि एयरटेल है, लेट्स इंडिया की बात कर रहा हूँ तो इंडिया में एयरटेल है, जैसे कि फॉर एग्जांपल वी आई है, जियो है, तो इस तरह के आईएसपी सर्विसेज हैं जो कि आपको इंटरनेट की फैसिलिटी देते हैं। तो कौन आईएसपी है जो कि आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है। तो हर एक चीज़ आप देख सकते हो, हर एक चीज़ आपके बारे में ये सर्वर जान जाता है जैसे ही आप इसको रिक्वेस्ट करते हो। Now this is was as I said is a dangerous thing because now आपकी ना तो कोई anonymity है, ना क्या ना ना यहाँ पे आपकी कोई प्राइवेसी है, कुछ भी नहीं है आपका यहाँ पे। सब कुछ इस सर्वर को, इस कंपनी को आपके बारे में पता है। तो टॉर क्या करता है, वो दूसरे अप्रोच पे वर्क करता है। वो वर्क करता है आनियन राउटिंग पे। किस पे? आनियन राउटिंग पे। अब ये आनियन टर्म आप बहुत ज़्यादा देखोगे तो डोंट वरी, मैं आपको बताऊंगा ये सारी चीज़ें क्या है अभी डिटेल में, बट चलिए समझते हैं कि पहले आनियन राउटिंग वर्क कैसे करती है। तो देखो यहाँ पे भी क्लाइंट होता है, नो डाउट इन दैट, आप एक क्लाइंट होगा, यहाँ पे भी एक सर्वर होगा। सर्वर किसी का भी हो सकता है, हो सकता है गूगल का हो, यूट्यूब का हो, किसी भी कंपनी का हो सकता है, डजेंट मैटर। और यहाँ पे भी क्लाइंट रिक्वेस्ट करेगा, जस्ट लाइक अभी हम लोगों ने देखा क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर में, जहाँ पे नॉर्मल ब्राउजर का अभी तक क्लाइंट यूज़ कर रहा था, अब यहाँ पे वो टॉर ब्राउजर का यूज़ कर रहा है। अब इस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, आनियन राउटिंग के केस में ये जो रिक्वेस्ट यहाँ पे क्लाइंट ने की है वो डायरेक्टली सर्वर के पास नहीं जाएगी। वो क्या होगी पता है, वो फिल्टर आउट होके जाएगी। मतलब, मतलब ये कि instead directly going to the client, ये जो रिक्वेस्ट है ये मल्टीपल नोड से होते हुए जाएगी। अब ये नोड्स कैसे बनती हैं? ये नोड सिंपली टॉर को जब आप ब्राउज़र को इंस्टॉल करते हो तो वहाँ पे कई सारी सेटिंग्स होती हैं, हम लोग देखेंगे अभी। उसके थ्रू आप एक नोड बन जाते हो, जैसे हम लोग बिटकॉइन में नोड बनते हैं, अगर आप लोग को बिटकॉइन के बारे में पता है तो उसी तरह से नोड हम लोग एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे, बस इतना समझ लो, और हम लोग यहाँ पे एक नोड बन जाते हैं, एक तरह से आप कह लो टॉर की नोड बन जाते हैं, ठीक है, फॉर सिंप्लिसिटी से।
अब ये नोड्स क्या करती हैं, ये आपकी हेल्प करती हैं। तो जैसे ही ये रिक्वेस्ट आप भेजते हुए सर्वर को, let's say Google dot com पे, तो ये रिक्वेस्ट डायरेक्टली सर्वर पे ना जाके इनमें से ही किसी एक पर्टिकुलर नोड के पास जाती है। अब जिस भी नोड के पास जाती है उसे हम कहते हैं एंट्री नोड, और इस एंट्री नोड को ये तो पता होता है कि किसने ये भेजा है, डेफिनेटली इसको आपके बारे में पता होता है, बट इसको ये नहीं पता होता है कि इसको ये इन्फॉर्मेशन किसके पास ले जानी है। मतलब कि इसको ये तो पता है कि यार इस पर्टिकुलर क्लाइंट ने, लेट्स से एबीसी ने रिक्वेस्ट भेजी है, बट इसको ये नहीं पता है कि ये किसको रिक्वेस्ट भेजी गई है, कि गूगल डॉट कॉम को भेजी गई है, यूट्यूब डॉट कॉम को भेजी गई है, अमेजॉन डॉट कॉम को भेजी गई है, इसको कुछ नहीं पता इसके बारे में। इसको बस इतना पता है कि इसको एक रिक्वेस्ट भेजी गई है। सब कुछ यहाँ पे अब जो टॉर है वो पूरी तरह से टॉर का नेटवर्क यहाँ पे सब कुछ हैंडल करेगा। अब ये रिक्वेस्ट क्या होगी जो यहाँ पे आई है, वो जाएगी किसी और नोड के पास, फिर ये जाएगी किसी और नोड के पास, और फिर at the end of the day जो यहाँ की लास्ट नोड होगी उसके पास ये इंफॉर्मेशन जाएगी आपके सर्वर के पास। अब जो ये लास्ट नोड होगी ये वो नोड होगी जिसको ये तो पता होगा कि डेट, मतलब ये रिक्वेस्ट किसको भेजनी है, मतलब इसको ये तो पता है कि गूगल डॉट कॉम को मुझे ये रिक्वेस्ट भेजनी है, बट इसे ये नहीं पता कि एक्चुअली में किसने ये रिक्वेस्ट भेजी थी। मतलब इसको एबीसी के बारे में कुछ नहीं पता है, इसको डेस्टिनेशन एड्रेस पता है बट इसको स्टार्टिंग एड्रेस नहीं पता है, क्योंकि हर एक चीज़ यहाँ पे जो भी जा रही है, राइट, ये आप देख रहे हो ना, एक, एक लाइन में इस तरह से इधर उधर से उधर से होते हुए जा रही है, सब कुछ इनक्रिप्टेड रहता है। तो इसीलिए मैंने कहा कि जो भी डेटा आप रिक्वेस्ट कर रहे हो, क्या आप कर रहे हो, किसी को कुछ नहीं पता है। बस ये एक तरह से आप कह सकते हो कि पाथ फॉलो हो रहा है। ये कह लो कि आप एक रोड है जिस रोड में एंट्री जब आप लेते हो तब इस एंट्री वाले को पता होता है कि अच्छा आप हो, बट इसको ये नहीं पता होता है कि आप कर क्या रहे हो। ठीक उसी तरह से ये जो एग्जिट वाला है, एग्जिट वाले को ये तो पता है कि हाँ कोई एग्जिट कर रहा है, मतलब कोई बाहर तो जा रहा है, बट उसको ये नहीं पता है कि कौन बाहर जा रहा है। तो इस तरह से आप पूरी तरह से एनोनिमस रहते हो, पूरी तरह से प्राइवेट रहते हो, क्योंकि अब आपकी इन्फॉर्मेशन पहले तो इंक्रिप्टेड होती है, आपको ये ज़रूर जानता तो है मगर ये नहीं जानता कि आप कर क्या रहे हो, तो आप प्राइवेसी में पूरी तरह से आपकी प्राइवेसी इंश्योर की जा रही है। ये वाला ये तो जानता है कि ये इसको रिक्वेस्ट भेजी जा रही है, बट इसको ये नहीं पता है कि यार किसने ये भेजी है, तो आप एक तरह से पूरी तरह से एनोनिमस रहते हो, क्योंकि इसको अपने पहले वाले के बारे में तो पता है कि पहला वाला कौन है, बट इसको ये नहीं पता कि कहाँ से ये चीज़ शुरू हुई है। ठीक है, तो इस तरह से आपकी anonymity और प्राइवेसी को पूरी तरह से सिक्योर किया जाता है। और ऐसा नहीं कि ये पाथ कुछ फिक्स्ड होता है, ये पाथ चेंज भी हो सकता है, हो सकता है वो इस तरह से भी जाए, हो सकता है वो इस तरह से भी जाए, तो कोई यहाँ पे फिक्स्ड पाथ नहीं होता, ये पाथ चेंज होता रहता है। ठीक है, ये पूरी तरह से आप कह सकते हो डायनेमिक है, जैसे जैसे जो जो नोट्स अवेलेबल होती हैं, जो जो पास होती हैं, उसके थ्रू ये पूरी रिक्वेस्ट इस तरह से ट्रांसफ़र होती है।
अब यहाँ पे जैसे कि आप देखोगे मैंने बहुत सारे नोड्स को यहाँ पे मार्क किया हुआ है। तो ये जो नोड्स हैं जिसको मैंने जो बेसिकली ये वाली नोड है जो येलो कलर में है, इसी को कहते हैं हम लोग एंट्री नोड, ठीक है। ये जो नोड है जो ब्लू कलर से मैंने दिखा है इसे हम लोग कहते हैं मिडिल नोड्स, और ये जो लास्ट वाली नोड है इसे हम कहते हैं एग्जिट नोड, ठीक है। तो इस तरह से ये नोड्स पूरी तरह से, इस तरह से आपकी पूरी अनियन राउटिंग वर्क करती है। बट अभी भी इसमें एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम मैं बताता हूँ क्या है। प्रॉब्लम ये है कि अभी भी अगर आप देखोगे ये जो ग्रीन से मैंने मार्क किया हुआ है ये तो सिक्योर कनेक्शन है, क्योंकि भैया ये सब कुछ इंक्रिप्टेड डेटा है, राइट, सब कुछ इंक्रिप्शन में है यहाँ पे, तो कुछ किसी को भी कुछ नहीं पता है, बस सबको ये पता है कि नेक्स्ट जो नेक्स्ट नोड है उसके बारे में पता है, जिसे हम लोग रिलेयर भी कहते हैं। रिलेयर वन कह लो, रिलेयर टू, जैसे ये रिलेयर वन है, ये रिलेयर टू हो गया, रिलेयर थ्री हो गया, तो ये, ये भी आप कह सकते हो। बट इनको ये नहीं पता है कि जैसे मैंने कहा कि कौन स्टार्टिंग है और कौन एंडिंग है, इसे कुछ नहीं पता है, सब कुछ इंक्रिप्टेड है। बट यहाँ पे अगर आप देखोगे जैसे ही ये चीज़ एग्जिट होती है, राइट, तो यहाँ पे मैंने आप देखोगे यहाँ पे भी रेड से शो किया हुआ है और यहाँ से भी रेड पे शो किया हुआ है। मतलब यहाँ, यहाँ पे जो चीज़ें हैं इसको मैंने रेड से शो किया है, ये सब चीज़ें ग्रीन में है क्योंकि ये सब सिक्योर है, बट ये और ये सिक्योर नहीं है। क्यों सिक्योर नहीं है? अब मान लो कि ये भाई साहब, ये जो हमारे एबीसी हैं, वो एक्सेस कर रहे थे कोई ऐसी वेबसाइट जो कि एच टी टी पी का यूज़ नहीं करती, sorry H T T P S का यूज़ नहीं करती। आपने देखा होगा ना आजकल वेबसाइट में एच टी टी पी होता है और एक H T T P S होता है, और H T T P S secure माना जाता है। तो अगर ये जो वेबसाइट है ये H T T P protocol का यूज़ करती है, H T T P S का यूज़ नहीं करती है, तो उस केस में क्या होगा कि यहाँ पे आपकी इंफॉर्मेशन को कोई भी पढ़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी हैकर हो सकता है। और जैसे ही ये एग्जिट कर रही है, राइट, क्योंकि अब ये इंक्रिप्टेड तो रह नहीं गई, यहाँ पे तो सब कुछ इंक्रिप्टेड था, बट ये अब इंक्रिप्टेड नहीं है, और क्योंकि ये इंक्रिप्टेड नहीं है तो यहाँ पे जो हैकर है वो आराम से आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है, आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, सब कुछ पढ़ सकता है, ठीक है। तो उसको सब पता चल जाएगा कि अच्छा कुछ गड़बड़ चल रहा है, मतलब गड़बड़ एज इन उसको सब पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है पूरे नेटवर्क में। अब इस चीज़ को अगर सिक्योर हमें बनाना है तो इसका सिर्फ एक ही तरीका है कि आप इस तरह की वेबसाइट्स पहली बात तो यूज़ ही मत करो जो कि एच टी टी पी का यूज़ कर रही है, बिकॉज अगर आप एच टी टी पी वाली वेबसाइट्स का यूज़ करोगे तो आपकी जो प्राइवेसी है वो हमेशा डेंजर में ही रहेगी। और आपने देखा भी होगा कि जब भी आप किसी एच टी टी पी वाली वेबसाइट को यूज़ करते हो तो वहाँ पर पहले ही से लिख के आ जाता है कि this website might be you know monitoring you, तो थोड़ा ध्यान दो, हो सकता है कि आपकी कोई इन्फॉर्मेशन जैसे कि पासवर्ड या फिर आपका कोई डेबिट कार्ड नंबर या कुछ भी इस तरह की इन्फॉर्मेशन यहाँ मत डालना, हो सकता है कि वो लीक हो जाए। तो इस तरह के लिए हमें क्या करना चाहिए कि हमें हमेशा पहले तो सिक्योर वेबसाइट यूज़ करनी चाहिए जो कि होती हैं एच टी टी पी एस। तो अगर आप H T T P S website use करोगे तब आपको कोई भी हैकर का खतरा इस एग्जिट पॉइंट से भी नहीं रह जाएगा, क्योंकि कोई हैकर अब इस चीज़ को यहाँ पे देख नहीं सकता, because now this is secure, this S stand for secure. तो अब ये सिक्योर हो चुका है। बट अभी भी यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे जब एंट्री ली गई है तो ये सिक्योर नहीं है। अब ये क्यों नहीं सिक्योर है? क्योंकि यहाँ पे जब भी आप इंटरनेट से जब भी कोई मतलब रिक्वेस्ट भेजते हो, कुछ भी करते हो, तो आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हो, और ये इंटरनेट कौन प्रोवाइड कराता है? ये इंटरनेट आपके आई एस पीज़ प्रोवाइड कराते हैं। और आई एस पीज़ क्या होते हैं? तो आई एस पीज़ बेसिकली आपके इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, जो कि आपको ब्रॉडबैंड कनेक्शन से लेके हर तरह के, जैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ rail wire for example, this is a local I S P. हो सकता है कि आप जियो यूज़ कर रहे हो, हो सकता है आप एयरटेल यूज़ कर रहे हो, हो सकता है कि आप वी आई यूज़ कर रहे हो।
तो जो भी आप इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का यूज़ करते हो तो एक तरह से जब भी आप कोई भी रिक्वेस्ट करते हो तो रिक्वेस्ट उनसे होते हुए ही जाती है, उनको पता होता है कि आपने किस तरह की रिक्वेस्ट की है, तो वो पता रख सकते हैं। इसलिए आप देखोगे कि जब भी आ, कुछ सिचुएशन सही नहीं रहती है कंट्रीज़ में तो इंटरनेट बैन हो जाता है, या फिर आप बैन भी एज इन इंटरनेट बंद हो जाता है, आप कुछ भी रिक्वेस्ट नहीं कर पाते हो, बिकॉज आई एस पीज़ वहाँ पे होते हैं और गवर्नमेंट कहती है आई एस पीज़ से कि भैया इंटरनेट को शट डाउन कर दो, मतलब कि लोग इंटरनेट को एक्सेस ना कर पाएँ। तो यहाँ पे ये जो आई एस पीज़ हैं अभी भी ये सब कुछ देख सकते हैं, ये सब कुछ मॉनिटर कर सकते हैं कि हमने किसको रिक्वेस्ट भेजी है। जैसे अब ए बी सी ने लेट से गूगल डॉट कॉम को रिक्वेस्ट भेजी है, तो आई एस पी पूरी तरह से देख सकता है कि अच्छा ए बी सी वाले बंदे ने ना गूगल डॉट कॉम पे हमारी इन्फॉर्मेशन, लाइक मतलब कि गूगल डॉट कॉम पे रिक्वेस्ट भेजी है, तो उसको पता है। तो इस तरह के केसेस में हमें क्या करना होता है, इस तरह के केसेस में बेसिकली हमें वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क इंस्टॉल करना होता है, बट वो हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अभी के लिए definitely this is the unsecure point, हम मान के चलेंगे, बट हम लोग जब आगे बढ़ेंगे जैसे इस कोर्स में, तो वहाँ पे हम लोग वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क के बारे में पढ़ेंगे, तो वहाँ पे हम लोग देखेंगे कि किस तरह से इस पर्टिकुलर एरिया को भी सिक्योर बनाया जा सकता है। तो अनियन राउटिंग के बारे में कुछ चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। तो Tor works by routing internet traffic through a series of volunteer operated servers. तो देख सकते हो ये वॉलंटियर्स हैं, वॉलंटियर्स एज एन आप भी कर सकते हो, because this is the decentralise way of working, right. यहाँ पे कोई सेंट्रलाइज अथॉरिटी नहीं है जो कि आपसे कह रहा है कि यार तुमको बनना पड़ेगा नोड, तुमको बनना पड़ेगा नोड, या तुम नहीं बन सकते नोड, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, आप भी बन सकते हो। और इसे ही कहा जाता है नोड्स या फिर रिलेज, ठीक है। मैंने कहा था ना relay one, relay two, relay three, तो ये भी कह सकते हो आप। When you use Tor, your internet traffic is encrypted, ठीक है। जब भी आप टॉर का यूज़ करते हो तो आपका जो भी इंटरनेट ट्रैफिक होगा वो पूरी तरह से इंक्रिप्टेड होगा और पास थ्रू सेवरल रिलेज या फिर कह लो several nodes, each of which only know the IP address of the previous and next relays in the chain. तो मतलब कि अगर मैं वापस से जाऊं तो यहाँ पे ये बंदा पीछे वाले को जानता है और अपने आगे वाले को जानता है, जो कि ये है, राइट। ये बंदा पीछे वाले को जानता है और अपने आगे वाले को जानता है, ये बंदा इसको जानता है और इसको जानता है, और ये बंदा इसको जानता है और इसको जानता है। तो यही चीज़ मैंने बताई भी थी कि आप ये वाला बंदा कभी इसको नहीं जान पाएगा और ये वाला बंदा कभी इसको नहीं जान पाएगा, ठीक है। इसको ये पता है कि यहाँ जाना है और इसको ये नहीं पता कि कहाँ जाना है, ठीक है। So this process is often referred to as onion routing because like the layers of an onion, each relay only has information about the adjacent relay. तो जैसे आपके अनियन का छिलका होता है ना, आपने देखा एक छिलका हटाओ, फिर दूसरा छिलका हटाओ, फिर तीसरा छिलका हटाओ, तो जस्ट लाइक दैट ओनली एक एक रिले को अपने नेक्स्ट वाले रिले के बारे में पता है, बट उसको कभी ये नहीं पता चला कि फाइनल और प्रीवियस कौन, मतलब सबसे लाइक प्रीवियस के प्रीवियस कौन था और फाइनल के फाइनल के बाद कौन था, मतलब नेक्स्ट के नेक्स्ट कौन था, ठीक है। तो टॉर की वर्किंग भी हम लोगों ने देख ली, इसको भी एक बार फाइनलाइज कर लेते हैं यहाँ पे। So encryption, so when use Tor your internet traffic is encrypted multiple times. तो यहाँ पे हेवीली इंक्रिप्शन का यूज होता है। Each relay in this Tor network decrypts a layer of encryption to determine the next relay in the chain. तो आपने जैसे ही कोई भी रिक्वेस्ट भेजी तो एक रिले जब दूसरे रिले के पास भेजेगा तो उसको इंक्रिप्ट करेगा, फिर जो जिस रिले के पास ये रिक्वेस्ट आई है उसको थोड़ा सा डिक्रिप्ट करेगा, फिर उसको वो नेक्स्ट रिले के पास भेजेगा और इसी तरह से पूरा प्रोसेस चलता रहेगा।
अब एंट्री नोड में आप देखिए तो your internet traffic enters the Tor network through an entry node which is the first relay, मैंने आपको दिखाया भी था। The entry node knows your IP address but does not know your final destination, तो इसको आपके फाइनल डेस्टिनेशन के बारे में कुछ भी नहीं पता होता है। मिडिल नोड्स जो कि हमारी मिडिल में थी, तो each middle node decrypts a layer encryption to determine the next relay. तो बस नेक्स्ट रिले कौन है ये जानने के लिए वो डिक्रिप्ट करेंगी और नेक्स्ट रिले नेक्स्ट रिले पहुंचती जाएंगी। And then we have the last node that is the exit node. अगर एग्जिट नोड के बारे में हम बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो the exit nodes know the exit node knows the final destination of the traffic but doesn't know the source और the previous nodes in the chain. तो उसको कुछ नहीं पता है कि यार सोर्स कौन था, उसको कुछ नहीं पता है कि प्रीवियस टू प्रीवियस कौन नोड्स थी, उसको जस्ट बिफोर कोई है ये पता है जहाँ से आया है, बट उसको उसके अलावा कुछ भी नहीं पता है। और एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पे जब भी ये जो हॉप्स हमने देखे थे, right, just let me show you the hops. तो यहाँ पे आप देखो कि जितने भी यहाँ पे हॉप्स होते हैं, राइट, ये एक तरह से एक हॉप है, दो हॉप है, तीन हॉप है, चार हॉप है, पांच हॉप है। तो पांच हॉप में ये इन्फॉर्मेशन पहुंची, एक तरह से मैं कह सकता हूँ, मतलब पांच बार में एक, एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप, इस तरह से ये इन्फॉर्मेशन पहुंच रही है, राइट। तो first, second, third, fourth and fifth. तो एटलीस्ट कम से कम तीन हॉप्स होते ही होते हैं। तो इस तरह से टॉर नेटवर्क वर्क करता है कि वो मेक श्योर करता है कि कम से कम तीन हॉप्स होंगे ही होंगे। तो ऐसा नहीं होगा कभी कि यार यहाँ पे गई और बाई चांस अगर कोई नोड यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, जस्ट फॉर एग्जाम्पल, तो वो डायरेक्टली इसको भेज देगा, ऐसा नहीं हो सकता। कम से कम तीन नोड्स होनी ही चाहिए। तो यहाँ पे एक होगी, यहाँ पे होगी, यहाँ पे होगी, फिर यहाँ से डेटा जाएगा, ये हो सकता है। बट एटलीस्ट थ्री नोड्स का प्राविधान, या फिर कह लो एटलीस्ट थ्री हॉप्स तो होने ही चाहिए, ठीक है। तो एक हॉप, दो हॉप, तीन हॉप। तो मतलब कि अगर आप देखोगे जितने हॉप्स हैं उतने ही नोड्स भी हैं। तो पहला हॉप तो एक नोड, दूसरा हॉप दूसरा नोड, तीसरा हॉप तीसरा नोड। ओके ओके, तो अब हम लोग डाउनलोड करने जा रहे हैं हमारे टॉर ब्राउज़र को। और यहाँ पे थोड़ा मैं एक चीज़ आप लोगों से कहना चाहूँगा कि यार मैं अभी डाउनलोड करके आपको जो दिखा रहा हूँ वो स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा। थोड़ा हरी में मत रहिएगा कि मैंने यहाँ पे डाउनलोड किया और आपने इंस्टॉल करना शुरू कर दिया, बिकॉज अगेन ये हमारी प्राइवेसी anonymity का मामला है। तो हम नहीं चाहेंगे कि हमारी प्राइवेसी या फिर anonymity कहीं से भी यू नो हैम्पर हो। तो इसलिए थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ बस उसी स्टेप को करिएगा, बहुत जल्दी में मत रहिएगा, अदरवाइज़ आप इंपॉर्टेंट स्टेप मिस कर जाएंगे। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं आ गया हूँ टॉर पे, और यहाँ पे आप देखोगे कि मैं इसकी लिंक आपके साथ शेयर कर दूंगा जहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे देखोगे तो Windows operating system, Mac operating system और Linux operating system, according to your system इसमें से कोई भी डाउनलोड कर सकते हो। मैं यहाँ पे क्योंकि यूज़ कर रहा हूँ विंडोज़, तो मैं यहाँ पे 64 बिट वाले पे क्लिक करूँगा so that I can install it in my Windows operating system. और हो सकता है कि कुछ लोगों के केस में ये वेबसाइट ब्लॉक हो, मतलब कि अगर उन्होंने ये चीज़ रन करने की कोशिश की और वो देख रहे हैं कि यार ये वेबसाइट एक्सेस नहीं दे रही है because of the obvious reason, क्योंकि आई एस पीज़ ने हो सकता है इसको ब्लॉक करके रखा हो या फिर आपकी गवर्नमेंट नहीं चाहती हो कि आप इस पर्टिकुलर वेबसाइट को एक्सेस करो। तो उस पर्टिकुलर केस में आपको क्या करना है, उस पर्टिकुलर केस में आपको आना है इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे, that is get Tor dot Tor project dot org इसकी भी लिंक मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, so you can access it from there. और यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, ये जो टॉर की बेसिकली ये जो टॉर की ईमेल आईडी है उसमें आपको अपना विंडोज़ मतलब आपका जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है आपको वो बताना है कि यार मेरा विंडोज़ है, मैक है या फिर जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है आपको वो बताना है और सिंपली ये मेल सेंड कर देना है। जैसे ही आप मेल सेंड करोगे within some seconds, within some minutes आपके पास टॉर की डाउनलोडिंग लिंक्स आ जाएंगी जिसको आप एक्सेस कर पाओगे, आराम से आप डाउनलोड कर पाओगे टॉर ब्राउज़र को वहाँ से, तो विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो ये चीज़ आप कर सकते हो, या फिर आप इनके टेलीग्राम ग्रुप पे भी जा सकते हो और वहाँ से भी टॉर को आप इंस्टॉल कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो ये दोनों ही स्टेप्स पूरी तरह से कारगर हैं, आप इन दोनों को करोगे तो भी आपका काम हो जाएगा without any problem. Okay now तो मेरे से मेरे केस में मैं 64 bit operating system use कर रहा हूँ, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और आप देखोगे कि ये यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। बट प्लीज़ जल्दी से जाके उस पर क्लिक मत करना, बिकॉज हमें उस पर क्लिक इसलिए नहीं करना है क्योंकि अभी हमें उसे वेरीफाई करना होगा कि ये जो डाउनलोड हुआ है ये एक्चुअली में एक वेरीफाइड डाउनलोड है कि नहीं। बेसिकली जब भी आप कोई फाइल डाउनलोड करते हो ना सर्वर से, तो जैसे ये टॉर का सर्वर है जहाँ से मैं ये फाइल डाउनलोड कर रहा हूँ, द थिंग इज़ कि ये फाइल डायरेक्टली मेरे क्लाइंट पे नहीं आती है, ये अभी भी बहुत सारे नेटवर्क्स से होते हुए गुजरती है। वो नेटवर्क्स हो सकते हैं आपके आई एस पीज़ हों, हो सकता है आपका लोकल नेटवर्क हो, तो ये बहुत सारे इस समय भी नेटवर्क से होते हुए गुजरती है, बहुत सारे एक तरह से आप कह सकते हो डिवाइसेस से होकर गुजर सकती है गुजरती है। तो जिसकी वजह से ये हो सकता है कि instead of directly coming to you, ये होगा क्या कि ये इन सारे नेटवर्क से राउट होते हुए आपके पास आएगी। Now the problem in this particular approach is कि हो सकता है कि यहाँ पे कोई हैकर बैठा हो जिसने क्या किया, आपके इस पर्टिकुलर फाइल को टेम्पर्ड कर दिया, जिसके थ्रू उसने कोई बैकडोर या फिर कुछ वायरस इंजेक्ट कर दिया जिसके थ्रू आपकी प्राइवेसी या फिर anonymity को आराम से वो हैम्पर कर सके। तो जैसे ही आप इसको इस पर्टिकुलर पैकेज को अगर डाउनलोड करोगे अपने सिस्टम पे और इंस्टॉल करोगे तो डेफिनेटली ये आपके लिए सही साबित नहीं होगा और आपकी प्राइवेसी, आपकी anonymity पूरी तरह से चली जाएगी। अब देखो टॉर के केस में ये करना, तो टॉर के केस में बेसिकली हम लोग को यहाँ पे इसलिए वेरीफाई करना ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि टॉर इसलिए बना ही है कि हमें प्राइवेसी और सिक्योरिटी दे सके, हमें anonymity दे सके और प्राइवेसी और सिक्योरिटी दे सके। तो चांसेस आर वेरी हाई कि ये जो फाइल आप डाउनलोड कर रहे हो, हो सकता है कि वो टेम्पर्ड फाइल हो। Chances are high, I am not saying कि होगी, बट हो सकता है कि ये फाइल टेम्पर्ड हो, बिकॉज आप इस पर्टिकुलर चीज़ को इसीलिए इंस्टॉल कर रहे हो ताकि आपकी anonymity बन सके और हैकर ही जानता है तो वो चाहेगा कि यार क्यों ऐसा वो कर रहा है बंदा ना, क्यों वो एनोनिमस रहना चाहता है, वो क्यों प्राइवेट रहना चाहता है। तो हो सकता है कि वो आपको यहाँ पे मॉनिटर करने की कोशिश करें। तो इसीलिए आपको डायरेक्टली इसको इंस्टॉल नहीं करना है, पहले जो ये पैकेज हमने डाउनलोड किया इसको हम लोग वेरीफाई करेंगे, तब इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे। अभी कैसे वेरीफाई होगा चलिए देखते हैं। So again coming to the Tor browser website, यहाँ पे आप देखोगे एक चीज़ लिख के आ रही है signature S I ji, right, बगल में, इस पर आप क्लिक करिएगा।
तो जिससे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप देखोगे कि ये इसका जो सिग्नेचर है वो भी यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अभी हम लोग इसको यूज़ करेंगे, बट फॉर दैट मुझे इसको वेरीफाई कराना होगा। और वेरीफाई कराने के लिए अगर मैं यहाँ पे दूसरी वेबसाइट पे आ चुका हूँ, support dot Tor object, object कह रहा हूँ, सॉरी प्रोजेक्ट, डोंट वरी, मैं इसकी भी लिंक आपके साथ शेयर कर दूंगा। और यहाँ पे अगर आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको इसकी पब्लिक की मिल जाएगी, जस्ट टू वेरीफाई कि जो हम लोगों ने टॉर बेसिकली इंस्टॉल किया है, राइट, जो भी पैकेज हमने इंस्टॉल किया है वो सही है कि नहीं। तो आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। So if you encounter errors you okay, अगर आई थिंक ये इसके लिए ऊपर वाले के लिए, बट हम लोग यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे download and use this public key. And when you will do that आप देखोगे ये थोड़ा जिब्रिश सा टेक्स्ट है, टेक्स्ट है basically, so don't worry, this is just cryptography, just save this. So control plus shift plus S और कंट्रोल प्लस एस एक्चुअली में, एंड इसको भी हम लोग अपने डाउनलोड्स में सेव कर सकते हैं। And I can name it let's say Tor public key, right, और इसका एक्सटेंशन की दे देते हैं हम लोग, just to remove any confusions. And okay, मैं एक चीज़ ये कर लेता हूँ कि इंस्टेड ऑफ टॉर पब की इतना बड़ा नाम देने से अच्छा है टॉर पब डॉट की, राइट, ये सही रहेगा। इसे मैं कर लेता हूँ सेव। तो आप देखोगे तीनों चीज़ें हमारे पास डाउनलोड में रेडी हैं। अभी भी हमारा मगर काम कंप्लीट नहीं हुआ है, because again it's a verification मामला, राइट, हम लोग को पूरी सिक्योरिटी का भी ध्यान रखना है। तो यहाँ से मैं बैक लेता हूँ और सेम उसी वेबसाइट पे आप देखोगे यहाँ पे ये, ये वाला टूल जो है, क्योंकि मैं विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ तो मैं इसी को यहाँ पे डाउनलोड करूँगा। And I need to download this particular tool ताकि हम लोग वेरिफिकेशन का प्रोसेस कर सकें। एंड अगेन आपके पास अगर पैसे हैं तो आप डोनेट कर सकते हो, अगर आपके पास पैसे नहीं है तो डेफिनेटली आपको ज़ीरो सेलेक्ट कर देना है, and then you can simply click download. But definitely हम लोगों को भी ओपन सोर्स प्रोजेक्ट्स की हेल्प करनी चाहिए because they are doing such a great job. अगर आप देखोगे तो टॉर को भी आप हेल्प करना चाहो तो कर सकते हो डोनेट करके, उनकी कम्युनिटी है उसको में भी आप सपोर्ट कर सकते हो। किसी न किसी तरह से हमें भी ओपन सोर्स प्रोजेक्ट में सपोर्ट करना चाहिए and we should do that, right. ठीक है, अब यहाँ पे ये डाउनलोड हो रहा है, let's wait for some time. Okay, तो आप देखोगे कि यहाँ डाउनलोड्स में मेरे पास सारी चीज़ें आ गई हैं। Let me increase the size ताकि आप लोग भी अच्छे से देख पाओ। तो यहाँ पे ये जी पी वन वाला है, पहले इसको मैं इंस्टॉल करूँगा। Okay, so yes, so it is now loading, let me show you. So okay, actually मैं मेरा मेन ऑपरेटिंग मेन मॉनिटर वो है तो इसी वजह से वो उधर चला जा रहा है। सो नेक्स्ट, नेक्स्ट, और आप देखोगे कि यहाँ पे ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो रहा है। ठीक है, तो ये जी पी फोर को मैंने इंस्टॉल किया है, मैंने टॉर को नहीं इंस्टॉल किया है, तो डू नॉट गेट कंफ्यूज कि यार आपने टॉर को इंस्टॉल किया है क्या, नहीं, मैंने अभी सिर्फ और सिर्फ इसको इंस्टॉल किया है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देखोगे कि ये क्लियोपैट्रा करके हमारे पास ये इंस्टॉल हो चुका है, और ये आपके अगर आपने स्टार्ट मेन्यू में भी आपको दिख जाएगा, अगर बाई चांस आपके में ऑटोमेटिकली ओपन नहीं होता है। सो क्लियो, ओके, मैंने स्पेलिंग गलत डाल दिया, what is the spelling, It's Kleopatra, right? So Cleo या सो आप देख सकते हो कि क्लियोपैट्रा यहाँ पे मेरे पास है। तो अगर बाई चांस आपके में ओपन नहीं हुआ है ऑटोमेटिकली तो आप यहाँ पे स्टार्ट मेन्यू में आके जब इंस्टॉल कर लीजिएगा तो इसको ओपन कर लीजिएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे आपको इंपोर्ट करना है। तो इंपोर्ट क्या करना है, हमें यहाँ पे ये कीज़ को ही इंपोर्ट करना है। तो आप पढ़ सकते हो इसके बारे में। So for most action you need either a public key और ओन प्राइवेट की। तो यहाँ पे मैं कर रहा हूँ इंपोर्ट, मैं जाऊँगा डाउनलोड्स में, टॉर के अंदर। अब यहाँ पे आप एनी फाइल्स कर दीजिए ताकि आपको आपकी की दिख सके। तो ये आपकी की थी, right, Tor pub dot key जो मैंने दिया था, ओपन कर लीजिए इसे। ओके, अब ये चीज़ यहाँ पे हो चुकी है, जस्ट क्लिक ऑन ओके। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी प्राइवेट, बेसिकली हमारी जो पब्लिक की है वो यहाँ पे आ चुकी है, राइट। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ पे आप देख रहे हो एक ऑप्शन आ रहा है डिक्रिप्ट वेरीफाई का, इस पर क्लिक करना है। डाउनलोड्स में अगेन जहाँ पे आपकी फाइल हो, और यहाँ पे आके आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है जो कि एप्लीकेशन वाली है। अच्छा, एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, मेरे में एक चीज़ ये हुई है, आ, क्योंकि मैंने टॉर को दूसरी बार इंस्टॉल किया है, तो आप देखोगे मेरे में टू लिख के आ रहा है। अब जिसकी वजह से ये जो नेमिंग है इन दोनों फाइल्स के बीच में, राइट, जो कि एक फाइल ये भी आप देख रहे हो टॉर ब्राउज़र इंस्टॉल विन, इन दोनों के बीच में नेमिंग थोड़ी चेंज हो गई है। So I will rename it so that ये टू हटा दूँ यहाँ से, क्योंकि वो मेरे उस पर्टिकुलर फोल्डर में थी तब तक के लिए ठीक था। अब मुझे मतलब जिस फोल्डर में थी वहाँ पे पहले से एक टॉर का इंस्टॉल, इंस्टॉलेशन पहले से ही था, तो इसकी वजह से यहाँ पे टू लिख के आ रहा है, just for the renaming sake, ताकि सेम नेम ना हो। आपके केस में हो सकता है कि एकदम सही हो, तो आपको कुछ नहीं करना है। मेरे में टू लिख के आ रहा था इसलिए मैंने उसको बस हटाया ताकि दोनों का फाइल नेम सेम हो जाए। Now I will select this, I will click on open. Now you can see कि यहाँ पे वेरिफिकेशन स्टार्ट हो गया है, और आप यहाँ पे देखोगे लिख के आ रहा है वेरीफाई टॉर ब्राउजर इंस्टॉल, और यहाँ पे लिख के आ रहा है कि everything is good. I think I think signature created on Thursday this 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 and everything is good. यहाँ पे आप देख सकते हो ये लिख के आ रहा है कि the data could not be verified, right? So do not worry about it, because ये इससे कोई मतलब नहीं है, आपको इसके लिए परेशानी होना है। ये जो ऊपर वाली लाइन है, अगर आपके में ये भी लिख, ये लिख के आ रही है, so you are good to go, मतलब आपका जो इंस्टॉलेशन है वो पूरी तरीके से सही हुआ है, आपके पास जो फाइल आई है टॉर की वो एकदम सही है। और अगर आप यहाँ पे जाते हो शो ऑडिट लॉग, तो आप देखोगे लिख के भी आ रहा है कि good signature from the Tor browser developers, so everything is good, you do not have to worry about it, ठीक है। तो और किसी मैसेज को आपको नहीं देखना है, सिर्फ इस मैसेज को देखना है। अगर ये चीज़ यहाँ पे है तो मतलब सब कुछ सही है। Let's close this. अब इसके बाद में सिंपली जाना है और यहाँ पे टॉर को इंस्टॉल कर लेना है। अगर आप ये नहीं भी करते जो मैंने अभी आपको स्टेप्स दिखाए हैं तब भी काम चल जाता, बट हमें कभी पता नहीं चल पाता कि हमारे पास सही वर्जन है कि नहीं, सही मतलब फाइल है कि नहीं। अब हमें सब पता है, अब हम क्लिक करेंगे okay. Now again I will simply install, और यहाँ पे हमारा टॉर जो है वो इंस्टॉलेशन शुरू हो चुका है। So let's wait for it. और आप देखोगे कि हमारे यहाँ पे टॉर पूरी तरह से इंस्टॉल हो चुका है, पूरी तरह से अब रेडी है ये रन करने के लिए। I will click on finish, click किया मैंने फिनिश पे और अब ये ओपन हो जाएगा।
सो आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरा टॉर ब्राउज़र रन करने लगा है, बट अगेन हमें यहाँ पे कुछ कॉन्फ़िगरेशन करना है, तो do not be in hurry and do not just connect it, just wait for me. तो मैं आपको बताऊंगा कि अब आपको नेक्स्ट स्टेप्स क्या-क्या कैसे कैसे करने हैं। ओके, तो अब हम लोग टॉर को कैसे यूज़ करेंगे इसको समझते हैं, और इससे पहले कुछ हम लोग सिक्योरिटी सेटिंग्स या फिर कह लीजिए कुछ प्राइवेसी सेटिंग्स भी यहाँ पे कॉन्फ़िगर करेंगे ताकि हम लोग टॉर को यूज़ कर सकें। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिएगा always connect automatically to Tor, ठीक है। Then just click on connect. तो आप देखोगे कि हमारा टॉर इस समय एक्टिवेट हो रहा है। So it will take some time to establish the connection because आपने देखा बहुत सारे इस समय you know Tor network में काफ़ी सारे नोड्स होते हैं, राइट। ओके, तो यहाँ पे हमारा टॉर नेटवर्क इस समय ओपन हो चुका है और ये हमारा सर्च इंजन, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये है duck duck go. Now before running this let me check कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं सही से। तो यहाँ पे आप डालिएगा check dot Tor project dot org, इसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। Just enter this particular thing and once you will, uh, जैसे आप ये चीज़ पे वो जाओगे, राइट, जैसे एक्सेस करोगे तो आप देखोगे congratulation this browser is configured to use Tor, और आप देख सकते हो कि this is the IP address. Now this is not my real IP address. आप देख सकते हो इसमें लिख के आ रहा है कि your IP address appears to be this. तो ये मेरा आईपी एड्रेस रहेगा when I am using the Tor network for the privacy and for the anonymity reasons, right. तो आप देख सकते हो यहाँ पे उसके बारे में पूरा दिया भी हुआ है कि you are now free to browse the internet anonymously, और आप आराम से अब जो भी वेबसाइट्स को एक्सेस करना है आराम से आप एक्सेस कर सकते हो। अब कुछ लोगों के केस में जब उन्होंने ये चीज़ ट्राई की होगी, राइट, तो चांसेस आर देयर कि अगर आपकी कंट्री में टॉर हो सकता है कि बैंड हो या फिर हो सकता है कि उसको आप यूज़ ना कर पा रहे हो। तो अब इस तरह के केस में आपको क्या करना है, अगर बाई चांस आपके पास ये टॉर ब्राउज़र का एक्सेस नहीं आ रहा है, जैसे ही आपने यहाँ पे ये चीज़ की तो टॉर ब्राउज़र की ये पर्टिकुलर जो पेज है इसको आप नहीं देख रहे हो, आप देख रहे हो कि यार ये कुछ भी नहीं आ रहा है या फिर कुछ आ रहा है कि नॉट फाउंड समथिंग, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको क्या करना है और ऐसा हो क्यों रहा है इसको भी समझते हैं कि क्यों आप इस पर्टिकुलर पेज को एक्सेस नहीं कर पा रहे हो। तो अगर बाई चांस आप लोग उस पर्टिकुलर पेज को एक्सेस नहीं कर पा रहे हो तो आपको क्या करना है, तो होता क्या है, पहले ये समझ लेते हैं कि हम लोग को समझ में आया कि आखिर में प्रॉब्लम हो क्यों रही है, क्यों हम लोग एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। तो बेसिकली प्रॉब्लम इसलिए हो रही है कि जब भी आप टॉर नेटवर्क को एक्सेस करते हो तो मैंने आपको बताया था कि आपका जो आईएसपी होता है वो एक तरह से मिडिल में आ जाता है, राइट, क्योंकि आईएसपीज के थ्रू ही आप जो भी you know open करते हो, बिकॉज आईएसपीज आपको प्रोवाइड करते हैं नेटवर्क की फैसिलिटी, इंटरनेट की फैसिलिटी, तो जो भी आप वहाँ पे लाइक डेस्टिनेशन डालते हो, राइट, जो भी डेस्टिनेशन एड्रेस डालते हो, चाहे वो गूगल का हो, चाहे वो यूट्यूब का हो, चाहे वो टॉर नेटवर्क के ही किसी पर्टिकुलर चीज़ का हो, राइट, मतलब आप टॉर नेटवर्क को लेट से एक्सेस करना चाह रहे हो, तो आईएसपीज को ये चीज़ पता चल जाता है। और जैसे ही आईएसपीज को ये चीज़ पता चलती है और अगर आपकी कंट्री में टॉर बैंड है तो उस पर्टिकुलर केस में आईएसपीज इस पर्टिकुलर रिक्वेस्ट को आगे बढ़ने नहीं देते, क्योंकि वो एज अ मिडिल पर्सन इसको रोकने की पूरी तरह से कोशिश करते हैं। तो अगर आईएसपीज इस तरह की कोशिश करते हैं तो हम क्या करते हैं, हम बेसिकली यूज़ करते हैं ब्रिजेस का।
तो ब्रिजेस भी एक तरह से आप कह सकते हो नोड्स होती हैं, बट ये ऐसी नोड्स होती हैं जो कि पब्लिकली अवेलेबल नहीं होती हैं। मतलब कि जो नॉर्मल नोड्स होती हैं, जैसे कि ये सारी नोड्स हैं जो मैंने आपको बताई भी थी, राइट, आपकी exit node, entry node, middle node, जैसे ये सारी नोड्स मेनली होती हैं, तो चांसेस आर वेरी हाई कि वो कहीं ना कहीं लिस्ट आउट होती है टॉर की डायरेक्टरी में। अभी इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि जो भी हमारी आईएसपीज होती हैं वो उन सारी नोड्स को ब्लॉक कर देती हैं। वो कहती हैं कि अगर ये क्लाइंट किसी ऐसी नोड को एक्सेस करने की कोशिश कर रहा है जो कि टॉर नेटवर्क के अंदर आती है, तो भैया मैं उस पर्टिकुलर रिक्वेस्ट को आगे बढ़ने नहीं दूंगी। तो उस पर्टिकुलर केस में हमें टॉर एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है ब्रिजेस की, जिसके थ्रू हाँ मतलब टॉर अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे कुछ ऐसी नोड्स भी रखी जाती हैं जो कि अनआइडेंटिफाइड होती हैं, ऐसी नोड्स होती हैं जो कि बिल्कुल भी लिस्ट आउट नहीं होती हैं, जो कि बिल्कुल भी पब्लिकली बताई नहीं जाती कि हाँ ये टॉर की नोड है। तो ये छुपी छुपाई नोड्स होती हैं। तो जब आप ब्रिजेस के थ्रू इसको एक्सेस करते हो तो आपके आईएसपीज को पता नहीं होता है कि यार ये ब्रिजेस बेसिकली टॉर नेटवर्क का पार्ट है, तो वो एक तरह से बेवकूफ़ बन जाते हैं और इसी वजह से आप आराम से फिर से टॉर नेटवर्क को एक्सेस कर पाते हो, जो कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा भी कैसे आपको करना है अगर आपके केस में वो पर्टिकुलर वेबसाइट वो हो रही है, लाइक पेज नॉट फाउंड आ रहा है, तो उस पर्टिकुलर केस में, ठीक है। तो बेसिकली हमने क्या किया, ब्रिजेस का यूज़ करके आईएसपी को एक तरह से बेवकूफ़ बना दिया और अब वो बेसिकली हमारे टॉर नेटवर्क में कोई भी दखलंदाजी नहीं करेंगे और हम आराम से टॉर नेटवर्क को यूज़ कर पाएंगे। तो बेसिकली ब्रिजेस होते क्या हैं, तो in Tor network bridges are special types of relays. तो ये भी रिलेज हैं, जैसे कि मैंने और भी बताया था एग्जिट नोड, मिडिल नोड, ये सब रिलेज होती हैं, वैसे ये भी रिलेज हैं that are use to help users circumvent censorship and access the Tor network when the standard entry nodes are blocked. तो जब भी स्टैंडर्ड एंट्री नोड्स, क्योंकि आप देखो ये आपकी एंट्री नोड थी, राइट, ये जब भी मैंने इससे पहले आपको दिखाया था तो ये आपकी एंट्री नोड थी, तो इसको आईएसपी ने ब्लॉक कर दिया था, तो मैंने ब्रिजेस का यूज़ कर लिया और मैंने दूसरा एक राउट फाउंड कर लिया जिसके थ्रू मैं अब ये चीज़ कर पा रहा हूँ। मतलब कि अब देखो आईएसपी का काम सिर्फ यहाँ तक होता है, ये इस जगह पे, तो एक बार मैं टॉर नेटवर्क के अंदर इंटर कर गया तब आईएसपी से कोई लेना देना नहीं है। तो मैंने क्या किया, अपनी एंट्री नोड को ही ब्रिज बना दिया। तो वही चीज़ यहाँ पे मैंने की है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि when the entry nodes are blocked और monitored by restrictive firewalls और internet service providers. So here are some key characteristics of bridges in the Tor network. तो जैसे कि unlisted and hard to discover, तो ये ऐसे रिलेज हैं जो उसको, जो कि पब्लिकली लिस्टेड नहीं होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो कि in the Tor main directory, जिसके थ्रू कभी भी आईएसपीज इनको फाइंड नहीं कर पाते हैं। और अगर बाई चांस इसको आईएसपी फाइंड भी कर लेते हैं तब भी हमारे पास एक तरीका होता है, और वो तरीका होता है बेसिकली प्लगेबल ट्रांसपोर्ट्स का। तो प्लगेबल ट्रांसपोर्ट्स का यूज़ करके हम लोग अपने ब्रिजेस को अगेन एक तरह से एक कह सकते हो कि एक शॉल ओढ़ा देते हैं, जिसके थ्रू अगेन हमारे आईएसपीज ये नहीं पता कर पाते हैं कि यार आखिर में ये टॉर नेटवर्क की कोई पर्टिकुलर नोड है। तो ब्रिजेस में employ pluggable transports which are additional layers of obfuscation. तो मतलब एक तरह से मैंने एक अलग तरह की एक लेयर चढ़ा दी उसको छुपाने के लिए, that transform Tor Tor traffic into a different form to bypass censorship. तो ये भी चीज़ हम लोग कर सकते हैं, जो कि अभी हम लोग करेंगे भी।
ओके, तो अगर हमें ब्रिजेस चाहिए तो अगेन मुझे इस पर्टिकुलर लिंक पे आना होगा और इसकी भी लिंक मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। I know so many links are there, but क्या कर सकते हैं। तो अब आपको अगर यहाँ से ब्रिज एक्सेस करना है तो आपको सिंपली इस बटन पे क्लिक कर देना होगा और आपको जो है आपका ब्रिज मिल जाएगा। बट हो सकता है again there can be a possibility कि अगेन आपकी गवर्नमेंट ने, आपके आईएसपी ने इस पर्टिकुलर पेज को भी ब्लॉक करके रखा हो जिसके थ्रू आप इसको भी ना एक्सेस कर पा रहे हो। तो उस पर्टिकुलर केस में आपको क्या करना है, आपको अगेन इस पर्टिकुलर मेल आईडी पे जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ इस पे मेल कर देना है bridges at the rate of Tor project dot org और उसमें बस आपको सिंपली ये लिख देना है get transport O B S O B F S F S four. Basically ये आपका ट्रांसपोर्ट हो गया जिसके बारे में हमने बात की थी, right, pluggable transport just to have an extra layer of security. तो इसके लिए आपको सिंपली ये लिख देना है अपने मैसेज की बॉडी में, मतलब आप मेल खोलोगे, आप टू पे जाओगे और उसमें ये लिखोगे और फिर मैसेज की बॉडी में बस आपको ये लिख देना है get transport O B S O B F S four. बस आपको एक बार क्लिक करना है, सेंड करना है and with in some minutes आपके पास जो है ब्रिज को एक्सेस करने की लिंक आ जाएगी। But for in my case अगर आप देखोगे इन माई केस, मेरे केस में तो यहाँ पे गेट ब्रिजेस को मैं सिंपली क्लिक कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे मैं कैप्चा डालूंगा G Q E F K X T, okay A B C T. So यहाँ पे आप देखोगे मेरे पास मेरा ब्रिजेस आ चुका है। तो इसके बाद अगेन आपको टॉर ब्राउज़र ओपन करना है। इससे पहले मैंने टॉर नहीं ओपन किया था, मैं पहले बता देता हूँ, मैंने यहाँ पे क्रोम पे ये काम किया हुआ है। मैं टॉर ब्राउज़र पे वापस से आऊँगा और मैं बैक चलूँगा, यहाँ पे ये जो है इस पर मैं क्लिक करूँगा, मैं यहाँ पे सेटिंग्स में जाऊँगा। Now in this I will go to connection. Connection के बाद यहाँ पे आप देखोगे मेरे पास कई सारे ऑप्शन है, या तो मैं ब्रिज खुद से ऐड कर सकता हूँ या फिर मैं टॉर से भी कह सकता हूँ कि यार मेरा ब्रिज आप ऐड कर दो, ठीक है। तो क्योंकि मैं आपको मैनुअली दिखाना चाहता हूँ कि इन चांस अगर आपके यहाँ ब्लॉक्ड होगा ये तो आप कैसे इसको मैनुअली एक्सेस कर सकते हो, मतलब मैनुअली इसको ऐड कर सकते हो। तो आपको क्लिक करना है इस पर ऐड अ ब्रिज मैनुअली, और ये वाली चीज़ मैं फिर कॉपी कर लूँगा, ये जो हमें मिले थे यहाँ से ब्रिजेस, वापस से टॉर पे चलेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे and then I will simply do okay, और यहाँ पे मेरा ब्रिज पूरी तरह से अब वर्क कर रहा है। तो मेरे केस में तो वैसे अगेन <laughs> मैं नहीं कर रहा था, मैं बार बार ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि you know you do not get confuse, sorry for that, मैं बार इसको रिपीट नहीं करूंगा, but I hope you get this point, right. Okay, now again let's go back to check dot Tor project dot org, ठीक है। मैं फिर से इस पे जा रहा हूँ, तो आप देखो कि ये थोड़ा सा, आपने देखा थोड़ा सा स्लो हो गया है बिकॉज मैंने ब्रिजेस यूज़ किए हैं, और ब्रिजेस का एक ड्रॉबैक ये भी है कि ये आपकी इंटरनेट स्पीड को थोड़ा सा कम कर देगा बिकॉज आपने एक तरह से extra layer of protection add किया, राइट। तो एक एक्स्ट्रा लेयर ऑफ प्रोटेक्शन थोड़ी सी स्पीड आपकी कम कर देगी। और अगर मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ तो यू कैन सी कि ये मेरे टॉर का सर्किट है, और टॉर के सर्किट में आप देखोगे मेरा ये ब्राउज़र है। मेरा ब्राउज़र पहले जब भी कुछ भेजता है तो वो ब्रिज के पास जाता है, फिर वो इस वाले नोड के पास जाता है जो मेरी मिडिल नोड हो गई, और फिर वो इस वाली एग्जिट नोड के पास जाता है और फिर उसके बाद ये जो मेरी वेबसाइट है जो कि ये टॉर प्रोजेक्ट डॉट ऑर्ग जिसको मैंने अभी एक्सेस किया है, फिर ये इसके पास जाता है। और यही चीज़ हम लोगों ने पढ़ी भी थी, राइट। पहले एंट्री नोड होती है, अब हमारी एंट्री नोड क्या है, ब्रिज है, फिर ये मिडिल नोड हो गई और ये हमारी एग्जिट नोड हो गई। और अगर बाई चांस आपको लगता है कि यार मैं इन सारी नोड्स पे ट्रस्ट नहीं करता, जस्ट एन एग्जाम्पल, तो आप इसको क्या कर सकते हो, यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। तो आप जैसे कि देखो कि मैंने इस पर क्लिक किया, मेरा ब्राउज़र रीलोड हुआ और अब मेरे पास जो मिडिल नोड है और जो एग्जिट नोड है वो चेंज हो गई। और एटलीस्ट थ्री नोड्स मैंने कहा भी था, तो यहाँ पे देख सकते हो थ्री नोड तो है ही, ब्रिज है, फ्रांस है और नीदरलैंड का कोई है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा कि कभी भी आपकी जो एंट्री नोड होती है ना, ज़्यादातर केसेस में आप देखोगे वो चेंज नहीं होती है। तो यहाँ पे लिख के भी आ रहा है कि your bridge may not change, may not, because ज़्यादातर केसेस में जैसा कि मैंने कहा नहीं चेंज होती है। तो अगर आपने ब्रिज नहीं भी यूज़ किया होता, कोई एंट्री नोड यूज़ की होती, वहाँ पे भी आप देखते कि ये चेंज नहीं करती। और जितनी टाइम आप उस पर क्लिक करोगे यू विल सी कि आपके पास ज़्यादातर different different you know patterns आएंगे। हम लोगों ने देखा था कि हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट वेज हैं किसी भी पर्टिकुलर डेस्टिनेशन एड्रेस से पहुंचने के, तो वो यहाँ पे दिख जाएगा आपको। और लेट्स से अगर आपको अपनी नई आइडेंटिटी बनानी है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको आना होगा और यहाँ पे आप देखोगे न्यू आइडेंटिटी करके एक चीज़ आ रही है, राइट। तो अगर मैं न्यू आइडेंटिटी पे क्लिक करूंगा तो जो भी मेरे टॉर ब्राउजर में अभी तक कोई भी डेटा अगर सेव हुआ होगा, कोई भी कैशे में कुछ भी सेव हुआ होगा, सब कुछ इरेज हो जाएगा, सब कुछ चेंज हो जाएगा और यहाँ की जो सर्किट है वो भी चेंज हो जाएगा। तो डेफिनेटली आप चाहे तो सिर्फ और सिर्फ सर्किट चेंज करो, बट अगर आप चाहते हो कि यार मैं एकदम नया पर्सन बन जाऊँ, जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, you can see restart the browser and you can see कि मेरा ब्राउजर पूरी तरह से रीस्टार्ट हो गया है। And now let me go to again to Tor to check dot project tor project dot org and now you will see कि मेरा जो सर्किट है वो पूरी तरह से न्यू हो गया है, राइट। एंड मेरा आईपी एड्रेस भी अगर आप देखो अभी क्या है 185 है, right. Let me do this once more just to show you, 185220, let me do this again, मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ and now you can see मेरा आईपी एड्रेस भी चेंज हो गया है। तो मैं एकदम से नया पर्सन बन चुका हूँ, क्योंकि अब जो भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा एक नए पर्सन की तरह करूंगा, क्योंकि मेरा पूरा डेटा इस समय ब्राउजर से हटा दिया गया, मेरे पास कुछ भी नहीं रहा और मैं अब एक तरह से नई आइडेंटिटी बन चुका हूँ। ओके, अब कुछ सेटिंग्स अपनी ब्राउजर की हम चेंज करेंगे बिकॉज ये अभी भी थोड़ा अनसिक्योर हो सकता है, तो लेट्स डू दैट. अच्छा, यहाँ पे जो आप आइकन्स देख रहे हो राइट, यहाँ पे ये दोनों, ये भी आइकन्स बेसिकली ये वाला जो है न्यू आइडेंटिटी के लिए, जो कि यहाँ पे मैंने क्लिक किया था, चाहे तो आप यहाँ से भी कर सकते हो। And this is your security. तो अगर मैं यहाँ पे देखिए थोड़ी देर से लिए छोड़ देता हूँ अपना माउस, तो आ रहा है कि सिक्योरिटी लेवल इज स्टैंडर्ड, तो आप सिक्योरिटी लेवल को चेंज कर सकते हो, जो कि अभी हम लोग करेंगे। But for now let me go to the settings, let me go to general settings और यहाँ पे देख लेते हैं कि हमारा सब कुछ सही है कि नहीं। The most important thing is कि हमारा जो अपडेट्स है वो होते रहना चाहिए, तो चेक फॉर अपडेट्स पे आप चेक करते रहिएगा ताकि आपके ब्राउजर का एकदम लेटेस्ट वर्जन हो, एकदम बढ़िया वर्जन हो। Okay, then go to privacy and security and then we will go to here history. तो याद रखिए यहाँ पे देखिए हिस्ट्री में क्या लिख के आ रहा है कि always use private browsing mode. तो ये पूरी तरह से याद रखिएगा कि हमेशा हम लोग प्राइवेट ब्राउजिंग मोड से ही सब कुछ एक्सेस करेंगे। और इसके अगर हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे इसके बारे में हम लोग बात करेंगे अभी। यहाँ पे भी हम लोग इस पर टिक कर देते हैं block dangerous and deceptive content, ताकि हम लोग किसी गलत कंटेंट पे क्लिक ना कर दें। और आप चाहो तो इसको भी कर सकते हो ब्लॉक डेंजरस डाउनलोड्स, ताकि अगर कोई भी हम लोग ऐसी चीज़ डाउनलोड कर रहे हैं जो कि यू नो हमारी सिस्टम को या फिर हमारे ब्राउज़र को मैनिपुलेट कर सकती है, कुछ भी ख़राब कर सकती है। तो we should be aware about that as well. Now another important thing is कि आप यहाँ पे आओगे तो आप देखोगे कि लिख के आ रहा है कि enable H T T P S only mode in all windows, ये आपका होना चाहिए। तो हम लोग हमेशा H T T P S use करना चाह रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मुझे बताना चाहिए आपको वो ये है कि इस समय मैं टॉर ब्राउज़र को अच्छे तरीके से यूज़ नहीं कर रहा, क्योंकि मैंने इस समय टॉर ब्राउज़र को पूरी तरह से मैक्सिमाइज करके रखा हुआ है और ये एक प्रॉब्लमेटिक थिंग है। बिकॉज आपको मैंने बताया था राइट कि जब भी आप कोई भी ब्राउज़र से कुछ भी रिक्वेस्ट भेजते हो तो आपके सिस्टम के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन निकाली जा सकती है। और अभी मैं क्योंकि ब्राउज़र को पूरी फुल स्क्रीन पे रख रहा हूँ और अगर मैं कोई रिक्वेस्ट करता हूँ तो अगर बाई चांस कोई हैकर इसको इंटरसेप्ट करने की कोशिश करता है तो वो जान जाएगा कि यार मेरा कौन से तरह का सिस्टम है। और मान लो मेरे पास कुछ अलग तरह का सिस्टम है, या फिर मान लो कि अगर लाख लोग पंद्रह इंच का लैपटॉप यूज़ करते हैं और मैं फॉर एग्जांपल तेरह इंच का यूज़ करता हूँ जिसकी नंबर सब दस ही हज़ार है फॉर एग्जांपल, तो अब हैकर मुझे ईजिली आइडेंटिफाई कर सकता है एक लाख में से नहीं अब दस हज़ार में से। मतलब कि उसने क्या किया, अपने जो एरिया ऑफ सर्च था उसको रिड्यूस कर लिया just knowing my device size, right. तो ये चीज़ हम नहीं चाहेंगे, तो इसलिए मैं इसको यहाँ पे मिनिमाइज कर दूंगा, बेसिकली फुल स्क्रीन पे नहीं रखूंगा, मैं इसको सिर्फ इस तरह से रखूंगा कि इट्स लाइक कि ओके दिस, ओके कहाँ चला गया समथिंग, इतना मैं इसको ओपन कर दूंगा। तो अब अगर हैकर कुछ करने की कोशिश भी करता है जस्ट टू नो कि यार मैं कौन सी स्क्रीन साइज यूज़ कर रहा हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता because now it is totally secure. And now let's go to the last part जो कि है हमारा ये। तो आप देखो कि यहाँ पे जो सिक्योरिटी लेवल है बहुत सारे दिए हुए हैं, एक स्टैंडर्ड है, सेफर है, सेफेस्ट है। तो जनरली मैं आपसे ये रिकमेंड करूंगा if you want to be totally anonymous आपको सेफेस्ट पे जाना चाहिए, क्योंकि जैसे ही आप सेफेस्ट पे जाते हो तो जावास्क्रिप्ट आपकी डिसेबल कर दी जाती है, तो कोई भी जावास्क्रिप्ट कोड आप पे नहीं रन कर पाएगा। Some fonts, icon, math symbols, इस तरह की चीज़ों को डिसेबल कर दिया जाएगा। ऑडियो वीडियो इस तरह की चीज़ों को डिसेबल कर दिया जाएगा। इट्स लाइक कि आप सिर्फ और सिर्फ ज़्यादातर केसेस में सही सही बताऊँ तो you can just read on the और write on the Tor browser, you will not be able to do much here, okay, because आप सारी चीज़ों को डिसेबल कर रहे हो। But this is the most I will say secure thing. आप देख सकते हो कि जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ and if I will click on this, you will see security level safest हो जाता है। मैं जब सेफर पे जाता हूँ तो यहाँ पे ये हाफ हो जाता है, राइट। अभी देखिए पूरा था, राइट, ये पूरा था, इस पे ये मिडल पे आ गया और इसमें ये कुछ भी नहीं रह जाता है। So to protect your anonymity and privacy it is best to go for the safest one. So you can आराम से, आप आराम से जाओ और just you know browse the internet, just check कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, सब कुछ ये सब चीज़ें देख सको। बट अगेन अगर आपको लग रहा है कि, और एक टाइम के बाद ऐसा होगा कि जब आपको Dark Web के साथ पूरी तरह से फेमिलियर हो जाओगे, क्योंकि ये हो सकता है अभी अभी शुरू शुरू में हिचकिचाहट हो गया, कुछ गड़बड़ ना हो जाए, कुछ इस तरह का ना हो जाए, वैसे होता नहीं है, बट अगर लग रहा है आपको तो उस बेटर केस में आपको सेफेस्ट पे ही जाना चाहिए। जब आप थोड़ा सा यू नो आइडिया लग जाए आपको तो आप सेफर पे जा सकते हो, but standard is not good, I will say safer चले जाना और फिर आराम से आप एक्सेस कर सकते हो Dark Web को, ठीक है। क्योंकि हमारा काम यही है कि कम से कम बिट्स ऑफ इंफॉर्मेशन को रिवील करना और सेफेस्ट हमें वो देता है। तो जितनी कम हम लोग बिट्स ऑफ इंफॉर्मेशन को पब्लिश करेंगे उतना हमारे लिए बेटर होगा। तो अभी के लिए बेसिकली हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी के लिए बेसिकली हम लोग यहाँ पे अपने ब्रिजेस का यूज़ कर रहे हैं, नोड्स का यूज़ कर रहे हैं और यहाँ से हम लोग डक डक गो डॉट कॉम पे एक्सेस कर पा रहे हैं, राइट, क्योंकि इसका डॉट कॉम डोमेन है। तो और ये क्योंकि पब्लिकली एक्सेसिबल डोमेन है, आप इसको कैसे भी एक्सेस कर सकते हो, कैसे भी एक्सेस कर सकते हो। क्या मतलब है कि ये मेरा अगर क्रोम है, ये मेरा क्रोम ब्राउज़र है और मैं यहाँ से भी आप देखोगे तो इसको एक्सेस कर सकता हूँ विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो मैं यहाँ से भी सब कुछ सर्च वर्च कर सकता हूँ, कोई इशू नहीं आएगा क्योंकि ये एक डॉट कॉम बेसिकली हमारा वेबसाइट है, डॉट कॉम वेबसाइट है और इसलिए ये पब्लिकली एक्सेसिबल है, तो इसको कोई भी यूज़ कर सकता है, चाहे आप टॉर नेटवर्क का यूज़ करो या ना यूज़ करो। डेफिनेटली टॉर नेटवर्क यूज़ करने में आप ज़्यादा सिक्योर रहोगे, but still there is one problem. Problem is this particular part कि जहाँ से मैं इस नेटवर्क से बाहर निकल रहा हूँ, मैं अपने टॉर नेटवर्क से बाहर निकल के किसी ऐसी सर्विस को एक्सेस करने की कोशिश कर रहा हूँ जो कि मेरे टॉर नेटवर्क में नहीं है, और जो चीज़ मेरी टॉर नेटवर्क में नहीं है मैं कहता हूँ कि वो चीज़ काफ़ी अनसेफ है। अब इस केस में हम क्या कर सकते हैं, तो इस केस में बेसिकली हम लोग यूज़ करते हैं आनियन सर्विसेज का। किसका? आनियन सर्विसेज का। अब ये आनियन सर्विसेज क्या होती है, तो जिस तरह से हम वेबसाइट्स को होस्ट करते हैं अपने इस सर्वर पे, राइट, जो कि पब्लिकली एक्सेसिबल होती हैं, जो हमारे टॉर नेटवर्क में नहीं होती हैं, जो कि पब्लिक डोमेन में होती हैं, या फिर आप कह सकते हो कि हमारे सरफेस वेब पे होती हैं। आनियन सर्विसेज वो सर्विसेज होती हैं जो कि हमें टॉर नेटवर्क के विदिन मिलती हैं और ये ऐसी सर्विसेज होती हैं जो कि हिडन होती हैं। अभी इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, बट द थिंग इज कि instead of going outside the Tor network, मैं डक डक गो के डॉट आनियन वाले डोमेन को एक्सेस करूंगा, जिसके थ्रू मुझे इस पर्टिकुलर नेटवर्क से बाहर भी नहीं जाना पड़ेगा, टॉर नेटवर्क से मुझे बाहर भी नहीं जाना पड़ेगा, और मैं डक डक गो के आराम से यहाँ पे जो जिसकी वेबसाइट को होस्ट किया गया है उसको आराम से यूज़ कर पाऊंगा। अब ये आनियन सर्विसेज क्या है इसको समझते हैं। तो जैसे कि मैं वापस से टॉर ब्राउजर में आया हूँ, तो यहाँ पे मैंने डक डक गो आपको ओपन करके दिखाया ही था। अब मैं यहाँ पे डक डक गो के डॉट आनियन सर्विसेज या फिर मैं कहूँगा जो आनियन सर्विसेज है उसको एक्सेस करूँगा। तो उसके लिए मैं ये यूआरएल डालूंगा और आप देख सकते हो कि ये यूआरएल काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सा है, इसमें इसलिए क्रिप्टोग्राफी का यहाँ पे यूज़ किया गया है इसको जनरेट करने के लिए। अभी मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि आनियन सर्विसेज क्या होती हैं, बट जो आपको ध्यान देने वाली चीज़ है वो यहाँ पे ये है कि I am using instead of dot com I am using dot onion, right. So मैं ओनियन आनियन जो कहना चाहे आप कह सकते हो। तो मैं यहाँ पे डॉट डॉट कह रहा हूँ, डॉट आनियन का यूज़ कर रहा हूँ। तो ये मेरा डोमेन है और ये एक अजीब सा यूआरएल है, right. But the good part is कि ये जो अजीब सा यूआरएल आपको दिख रहा है यही ऑनियन सर्विस है। अगर मैं यहाँ पे इसको एंटर करता हूँ, नाउ यू विल सी कि मैं डक डक गो को फिर से एक्सेस कर पाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो अगेन डक डक गो का यहाँ पे ओपन हो चुका है, जैसे वहाँ पे ओपन हुआ था। लेट्स से मैं यहाँ पे क्या सर्च किया था, डक डक गो, यहाँ पे भी मैं सर्च करता हूँ डक डक गो। तो just like your basically normal search engine ये भी वर्क करेगा विदाउट एनी प्रॉब्लम।
बट द थिंग इज कि ये है आपकी hidden service. Okay, this is hidden in nature. Now why I am saying this is hidden in nature, मैं आपको दिखाता हूँ। मैं इसे कॉपी करूंगा। आपने देखा था मैंने duck duck go, uh, duck duck go dot com को यहाँ पे एक्सेस कर लिया था अपने क्रोम ब्राउजर पे, राइट। बट अब देखो मैं इस यूआरएल को एक्सेस करूंगा, you will see it will not be reachable. देख सकते हो आप, ये मेरे टॉर पे एक्सेसिबल है बट ये मेरे क्रोम पे एक्सेसिबल नहीं है। क्रोम क्या कोई भी ऐसा ब्राउजर जो कि टॉर नेटवर्क की फैसिलिटी नहीं दे रहा है, वहाँ पे एक्सेस नहीं कर पाओगे आप। Now this is the beautiful thing, right? तो ये है beautiful thing about onion services. अब समझते हैं कि आखिर में अनियन सर्विसेज होती क्या है। ये तो हमने समझ लिया है कि जो अनियन सर्विसेज होती हैं वहाँ पे हम डॉट अनियन लिखते हैं और वो उसका डोमेन हो जाता है। तो हर एक वेबसाइट के लिए जो भी आपने अभी तक most of the website basically जो सर्फेस पे अभी तक आप यूज़ करते आए हो, उसका आपको डार्क वर्जन अगर अवेलेबल है तो वो डॉट डॉट ऑनियन पे दिखेगा, ठीक है। तो आप उसको वहाँ से भी एक्सेस करते हो। अभी हम लोग देखेंगे और भी websites, but let's understand what is this onion services. तो आइए बात कर लेते हैं अनियन सर्विसेज के बारे में कि आखिर में अनियन सर्विसेज क्या होती हैं। तो अनियन सर्विसेज बेसिकली एक तरह से कह सकते हो टॉर की हिडन सर्विसेज हैं। तो Onion services, also known as Tor hidden services, are a feature of the Tor network that allows website or service to, services to be hosted anonymous, anonymously and accessed privately. Simple terms में अगर मैं बोलूँ तो इसका मतलब ये है कि अभी क्या है कि गूगल पे, जैसे कि गूगल का अपना सर्वर है, ठीक है, तो हमें पता है कि गूगल का सर्वर कहाँ पे लोकेटेड है, वो उसका आईपी एड्रेस क्या है, मतलब हमें एज इन ब्राउज़र पे जब हम डालते हैं गूगल डॉट कॉम तो वो फाइंड आउट कर लेता है, राइट, कि गूगल कहाँ, गूगल का सर्वर कहाँ पे है, कौन सी जगह पे है, सब कुछ पता कर लेता है। बट जब हम लोग बात करते हैं अनियन सर्विसेज की, तो हम बात कर रहे हैं ऐसी वेबसाइट्स की जो कि होस्टेड हैं टॉर नेटवर्क पे और जिनके बारे में आपको कभी कुछ नहीं पता लग सकता, बिकॉज सब कुछ पूरी तरह से एनोनिमस है और प्राइवेट है। तो जिस तरह से क्लाइंट की इन्फॉर्मेशन पूरी तरह से एनोनिमस और प्राइवेट रहती है, ठीक उसी तरह से जो सर्वर भी होस्टेड है या फिर आपके लोग जो नोड्स एक्चुअली में सर्वर या फिर नोड्स के लिए तो ज़्यादा अच्छा टर्म्स होगा, तो जो नोड्स वेबसाइट्स को होस्ट भी कर रही हैं वो भी पूरी तरह से क्या होती हैं, प्राइवेट होती हैं, पूरी तरह से एनोनिमस होती हैं। So unlike traditional website which have publicly accessible IP address, onion services operate within the Tor network, making them difficult to trace or identify. So onion services का आप यूज़ क्यों कर सकते हो, क्यों करना चाहोगे, तो आप जैसे कि मैंने बताया था कि अगर आपको कोई ऐसी फाइल है जो आपको लगता है कि यार ऐसी फाइल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है बट आप उसको पब्लिकली रिवील नहीं कर सकते, बिकॉज अगर आपने पब्लिकली रिवील किया तो people will get to know you and your life might be in danger और कुछ भी हो सकता है। तो उस पर्टिकुलर केसेस में आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे टॉर सर्विसेज का, ऑनियन सर्विसेज का यूज़ कर सकते हो और अपनी वेबसाइट्स को टॉर नेटवर्क पे होस्ट कर सकते हो, so that nobody will got to know about you कि आपने कैसे क्या क्या, मतलब कौन है इस वेबसाइट के पीछे, ठीक है। सो आप देखोगे running online forms, forums, providing secure messaging platforms, facilitating anonymous file sharing, they are often utilized by individuals and organizations that prioritize privacy and seek to operate services without revealing their true identity or location. तो इसके एग्जाम्पल क्या होगा, तो जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे कि मैंने आपको एक ये वाला डायग्राम दिखाया था जब मैंने बताया था कि एक क्लाइंट किस तरह से सर्वर को एक्सेस कर रहा है using the Tor network. The thing is, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये जब यहाँ से रिक्वेस्ट भेजता है तो ये यहाँ से होते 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 बाहर चली जाती है, राइट। एंड क्योंकि ये बाहर चली गई है तो मुझे पता है इसके बारे में अब सब कुछ। जब हम बात करते हैं अनियन सर्विसेज की तो आप देख सकते हो ये onion services within the Tor network है, ठीक है, ये टॉर नेटवर्क की विद इन रेंज में ही है। और लेट्स से अगर आप किसी पर्टिकुलर अनियन सर्विसेज पे पॉइंट आउट करते हो कि यार मुझे लेट्स से, जैसे अभी हम लोगों ने देखा था, फॉर एग्जांपल मुझे एक्सेस करना है A B C dot onion for example, तो ये जाएगा A B C dot onion के पास, बट आपको कभी नहीं पता चल पाएगा कि यार A B C dot onion कहाँ पे है, मतलब एज अ क्लाइंट आपको नहीं पता चल पाएगा। तो यह डिफरेंट डिफरेंट रिलेयर्स से होती हुई इन्फॉर्मेशन जाएगी। तो वही जो सेम प्रोसेस था सब वही होगा। इसको ये तो पता होगा कि आपने रिक्वेस्ट की है, बट इसको कहाँ भेजना है इसको नहीं पता है। Same goes for this as well. तो यहाँ पे एक तरह से एग्जिट नोड तो नहीं है, बट क्योंकि कुछ एग्जिट तो हम नहीं कर रहे, बट हाँ आप कह सकते हो कि लाइक द लास्ट जो रिक्वेस्ट है वो ये वाली पर्टिकुलर नोट कर रही है, और ये नोट जब कर रही है इस अनियन सर्विसेज जहाँ पे आपकी लेट्स से ये वेबसाइट होस्टेड है A B C dot onion जो कि यहाँ पे ही होस्टेड है, तो वो यहाँ पे जाएगी। उसको ये तो पता है कि इसको यहाँ पे जाना है, बट इसको ये नहीं पता चल पाएगा कि किसने इसको एक्सेस किया। तो sir the same thing, the only thing is this onion service website जो होगी ये ज़्यादा सिक्योर होगी, ज़्यादा प्राइवेसी ओरिएंटेड होगी, ज़्यादा एनोनमस होगी, तो आप पूरी तरह से सिक्योर रहोगे। सो जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे the server does not know anything about client and client does not know anything about the server, तो दोनों ही यहाँ पे पूरी तरह से सिक्योर हो गए। So now let's see some of the key aspects of onion services. So onion addresses, onion services are identified by their unique addresses, जिसको हम कहते हैं अनियन एड्रेसेस, जो भी आपने देखा भी था जब उन्होंने टॉर ब्राउजर एक्सेस किया, which are generated using cryptography, तो जिसको हम लोग क्रिप्टोग्राफी की मदद से बनाते हैं और वो पूरी तरह से सिक्योर होती है। इसलिए आप देखोगे कि क्योंकि वो क्रिप्टोग्राफी की मदद से बना रहे हैं तो बहुत सारे कैरेक्टर्स, स्ट्रिंग सब कुछ होता है यहाँ पे। इंक्रिप्टेड कम्युनिकेशन, तो onion services are end to end encryption within the Tor network, ensuring that the data exchange between the user and the service remain confidential. सब कुछ कॉन्फिडेंशियल होगा यहाँ पे। And hidden location, the location of an onion services is hidden within the Tor network, मतलब किसी को पता नहीं चलेगा कि कहाँ पे ये पर्टिकुलर अनियन सर्विस वर्क कर रही है, किस कंट्री में वर्क कर रही है, किस देश में वर्क कर रही है, कुछ नहीं पता चल पाएगा। Traditional IP based geolocation techniques can not be used to determine the physical location of the server hosting server hosting the service. So this anonymity makes it challenging to discover the identity or location of the service provider. No, this is this is good, right? This is good. तो कमिंग बैक, तो मेरे पास जैसे डक डक गो एक सर्च इंजन है, वैसे ही मेरे पास एक और सर्च इंजन है जिसका नाम है टॉर्च। तो अगर मैं इसको एंटर करूंगा, and again one more important thing to tell you कि डेफिनेटली मैं ये सारी लिंक्स आपके साथ ज़रूर से शेयर कर दूंगा, बट टाइम टू टाइम ये सब क्योंकि एक अनियन सर्विसेज हैं तो ये टाइम टू टाइम चेंज होती रहती हैं। तो जैसे अभी आप देख सकते हो, अभी कुछ टाइम पहले तक ये चीज़ वर्क कर रही थी, बट अब ये मेरे केस में वर्क नहीं कर रही है।
Now this is something which you might face as well, but इसके लिए मैं आपसे यही कहूँगा कि यार थोड़ा आपको सर्च करना पड़ेगा कि डॉट ऑनियन का जो लेटेस्ट डोमेन है वो क्या है। तो इसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, you have to simply go to the website. अब ये थोड़ा आपको पता करना पड़ेगा, मैं सारी चीज़ें यहाँ पे रिवील नहीं कर सकता due to some reasons, but आप ये कर सकते हो कि you have to find out कि यार यहाँ पे Dark Web पे कौन कौन सी अच्छी सी अच्छी वेबसाइट्स हैं जिससे आपको सीख सकते हो, लर्न कर सकते हो, and you can get the dot onion dot onion basically domain. Okay, तो मैं आपको टॉर्च वेबसाइट दिखाना चाह रहा था बट यहाँ पे भी नहीं दिख रही है। लेट्स सी यहाँ पे हमें दिख जाए टॉर्च इंजन फॉर एग्जाम्पल। तो आप देख सकते हो it is also not revealing the torch engine most probably. Okay, यहाँ पे आप देख सकते हो कई सारी लिंक्स हैं, but again let me tell you, you are using dark web, so be aware of that as well. किसी भी लिंक पे जाके मत क्लिक कर देना until unless you are sure. No, again there is some risk here because you are on your own kind of a thing है ये, तो डेफिनेटली आपको थोड़ा सा तो ध्यान देना पड़ेगा। Let me so sometime it's a hectic process, like in my case. जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारी पॉपुलर वेबसाइट्स हैं जहाँ पे वो बता रहा है कि आप कैसे डक डक गो को एक्सेस कर सकते हो, टॉर्च को एक्सेस कर सकते हो, but again you have to be sure. मैं फिर से वही कहूँगा कि ये श्योरिटी वाला पार्ट आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा अपने एंड से, क्योंकि आपको यहाँ पे कोई हेल्प करने वाला नहीं है। You are your own your own, जैसे कि मैंने कहा। Let's check for this. Okay, so yeah it is the Torch official website, और यहाँ पे अब आप आराम से कुछ भी सर्च कर सकते हो, whatever you want. Let's say आप सर्च कर रहे हो फॉर एग्जांपल Blockchain, और आप देखो कि टॉर्च में एक प्रॉब्लम है, as you can see the ads, और काफ़ी अच्छे एड्स नहीं है, I totally understand, that's why duck duck go ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। तो टॉर्च में आपको बहुत सारे एड्स दिखेंगे इस तरह के, और ये बहुत सारे इसमें से सब स्कैम्स होंगे, so yeah do not click on them. तो आप देखो कि मैंने यहाँ पे Blockchain पे सर्च किया है and you can see so many different websites. तो आप जा सकते हो वेबसाइट पे, बट वहाँ पे किसी भी ऐसी लिंक को क्लिक मत करना, you know, जो हम लोग हमेशा अवेयर रहना होता है जिस चीज़ को लेके, वही चीज़ आपको बस यहाँ पे ध्यान देनी है। तो you can see a lot of things related to blockchain are there, so you can click on any of these website again by searching and then you can check them. So जैसे कि अगर मैं किसी को चेक करना चाहता हूँ, let's say blockchain decision, this this this, okay, let's click on this. So you will find actually some nice articles also. Let me tell you, dark web पे हो सकता है कि आपको कुछ बढ़िया आर्टिकल्स मिले, कुछ बढ़िया वो मिले, लाइक यू नो अच्छे लोग मिल जाएं। तो जो Dark Web को लेके बहुत ख़राब धारणाएं बनाई गई हैं, ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपको चीज़ें सही भी मिल सकती हैं। तो आपको बस थोड़ा सर्च करना आना चाहिए। अगेन टॉर्च, अगेन मुझे तो बहुत सही नहीं लगता, आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ख़राब खराब गड़बड़ गड़बड़ एड्स हैं, तो मैं इसको यूज़ नहीं करूँगा, मैं डक डक गो पे ही रहूँगा। So I will be using this only. Now definitely I will share other websites with you as well, जो कि आप एक्सेस कर सकते हो just to learn about dark web, just to you know some useful links with you. I will share some useful links with you, don't worry about it. But actually में एक प्रॉब्लम है जो भी मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं की है। प्रॉब्लम ये है कि इस तरह से टॉर ब्राउज़र को यूज़ करना ये सेफ अप्रोच नहीं है। मतलब मतलब ये कि टॉर ब्राउज़र आप यूज़ कर रहे हो दैट्स गुड, आप पूरी तरह से सिक्योरिटी, anonymity और प्राइवेसी पे पूरा ध्यान दे रहे हो, दैट्स नाइस, बट स्टिल ये एक अच्छा अप्रोच नहीं है because at the end of the day ये टॉर ब्राउज़र आपके ऑपरेटिंग सिस्टम पर रन कर रहा है। At the end of the day operating system आपको ट्रैक कर रहा है, तो आप अभी भी पूरी तरह से एनोनिमस नहीं हो, अभी भी आप पूरी तरह से प्राइवेसी ओरिएंटेड नहीं हो। और कभी-कभी क्या होता है कि जब आप ये ब्राउज़र यूज़ कर रहे हो, टॉर ब्राउज़र यूज़ कर रहे हो, so definitely there are other plugins as well, जो कि आप कभी हो सकता है इंस्टॉल कर लो और वो प्लगइन्स क्या कर रहे हैं, आपको ट्रैक कर रहे हो, तो ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो using Tor browser like this is not a very good approach. तो अब इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन है Tails operating system. Tails operating system के बारे में हमें समझना होगा ताकि हम पूरी तरीके से एनोनिमस और प्राइवेट हो सके। अभी भी अगेन आई विल से आप कर सकते हो सारी चीज़ें जो अभी मैंने सर्च की, आप भी कर सकते हो, but again it is not purely secure, it is not purely privacy oriented, ना आप पूरी तरह से एनोनिमस हो, अभी भी आपको ट्रैक किया जा सकता है वाया योर ऑपरेटिंग सिस्टम और कोई प्लगइन अगर आपने इंस्टॉल किया उसके through. So better option is to use Tails operating system. और टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम गजब का ऑपरेटिंग सिस्टम, और इसके बारे में जब आप जानोगे you will be amazed to know about it, because this is a very different kind of operating system. It's not like जो अभी तक आप यूज़ करते आते लाइक विंडोज़, आपने अभी हो सकता है उबंटू यूज़ किया हो, अभी आपने हो सकता है फॉर एग्जाम्पल मैक यूज़ किया हो, but Tails is a different kind of operating system और आप वो समझ जाओगे जैसे ही हम लोग उसको यूज़ करेंगे। तो चलिए समझते हैं कि टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है और वो हमारी हेल्प कैसे कर सकता है प्राइवेसी और anonymity में। जस्ट अ साइड नोट, हो सकता है कि आप लोगों ने देखा होगा कि ब्रेव ब्राउज़र भी आपको टॉर का सपोर्ट देता है, but I will not recommend you to use this as well. Definitely यहाँ पे आप देखोगे कि ये टॉर नेटवर्क से आपको कनेक्ट कर रहा है और आप यहाँ पे भी टॉर का यूज़ कर सकते हो, but for the same reason जो अभी उन्होंने बात की कि ये बिल्कुल भी सेफ नहीं होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक ब्रेव ब्राउज़र आपके पीसी पे इंस्टॉल है, मतलब आपके ऑपरेटिंग सिस्टम पे इंस्टॉल है, जो कि पूरी तरह से वनरेबल है और वो आपकी इन्फॉर्मेशन को लीक कर सकता है। So using Tor browser here as well is not worth it, ठीक है। तो that's why we need to go for the Tails operating system. तो चलिए अब उसके बारे में बात करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले वीपीएन के बारे में बात कर लेते हैं, फिर टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बात करते हैं, क्योंकि हमारा ये वाला पर्टिकुलर टॉपिक अभी रह गया है, राइट। तो आइए अब बात करते हैं वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क के बारे में। तो हमने जब बात की थी लास्ट टाइम, तो हमने ये बात की थी कि यार देखो ये वाला जो पार्ट होता है, ये वो पार्ट होता है जिसको हमारे आई एस पीज बेसिकली देख सकते हैं, because this is something which is not encrypted in nature, जिसकी वजह से हमारे आई एस पीज हमें ब्लॉक कर सकते हैं टॉर के नेटवर्क को एक्सेस करने के लिए। जबकि हमने देखा था कि अगर कोई वेबसाइट है, अगर वो H T T P S use करती है तो डेफिनेटली ये ग्रीन रहता है, और अगर H T T P S नहीं यूज़ करती है तब ये रेड रहता है। बट इस केस में अगर आप देखोगे तो ये हमेशा ही रेड रहता है।
क्योंकि आपके आई एस पी या फिर कोई भी यहाँ पे अगर आपने कुछ भी रिक्वेस्ट भेजी है टॉर नेटवर्क तक तो इसको पढ़ा जा सकता है because this is in unencrypted form. तो इसके लिए हमारे पास क्या सोल्यूशन है, क्योंकि आई एस पीज को अगर पता चल गया कि हम टॉर नेटवर्क यूज़ कर रहे हैं और अगर आपकी कंट्री में टॉर बैन है तो आप पर्टिकुलर इस टॉर नेटवर्क को एक्सेस नहीं कर पाओगे। तो उस पर्टिकुलर केस के लिए हम यूज़ करते हैं वीपीएन का। तो वीपीएन का जैसे ही हम यूज़ करते हैं, जिसे हम कहते हैं वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क का यूज़ करने से हमारे आई एस पीज इस पर्टिकुलर चीज़ को अब डिटेक्ट नहीं कर सकते because now this is in encrypted form. क्योंकि अब ये इनक्रिप्टेड फॉर्म में है तो आई एस पी को कभी नहीं पता चलेगा कि आप किस पर्टिकुलर साइट पे विजिट कर रहे हो। उनको पता चलेगा कि हाँ कुछ हो रहा है, बट उनको ये नहीं पता चलेगा कि आखिर में हो क्या रहा है। And this is the power of virtual private network. But हाँ, आपको ध्यान देना है कि आप वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क अगर यूज़ कर रहे हो so it should be a authentic virtual private network, क्योंकि ऐसे भी वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क हैं जो कि हो सकता है कि आपकी ही बेसिकली ट्रांसपेरेंसी को पूरी तरह से, मतलब आप जब वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क से कहोगे कि भैया मुझे ये रिक्वेस्ट भेजनी है तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क आपकी उसमें हेल्प करेगा, तो उस केस में ये भी हो सकता है कि वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क या वीपीएन आपकी ही रिक्वेस्ट को रीड कर रहा हो, मतलब वो आपकी प्राइवेसी को पूरी तरह से इंटरवेन कर रहा हो। तो इसलिए हमेशा अच्छे वीपीएन्स का हमें यूज़ करना चाहिए। काफ़ी सारे मार्केट में फ्री वीपीएन्स भी आते हैं, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग यूज़ भी करते हैं, but again they are risky अगर वो आपके डेटा को रीड कर रहे हैं। तो you have to be careful about that as well. Okay, so this is how we can use VPN with Tor network. और आपको उसके लिए कुछ करना नहीं होगा, अपने सिस्टम पे एक वीपीएन जो कि आपको रिसर्च कर लेना चाहिए कि कौन सा अच्छा वीपीएन है इस समय मार्केट में, उसको आप इंस्टॉल करिए, उसके बाद आप आराम से इसको एक्सेस कर पाएंगे विदाउट एनी वरी कि आईएसपी इसको ब्लॉक कर देंगे। और ऐसा ही नहीं कि आप वीपीएन को सिर्फ और सिर्फ टॉर नेटवर्क के रेफरेंस में यूज़ कर सकते हो, आप इसको नॉर्मल नेटवर्क पे भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपने देखा होगा मोबाइल के लिए भी आजकल वीपीएन आते हैं, आपके नॉर्मल ब्राउजर्स के लिए भी वीपीएन आते हैं, तो it's not something Tor related, but yes अगर आप यूज़ करते हो टॉर के साथ तो you are having a much more privacy, much more anonymous experience. Okay, तो आइए अब बात करते हैं टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। एंड ट्रस्ट मी, इसके बारे में आप जब सुनोगे ना यू विल बी अमेज कि ये किस तरह से वर्क करता है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो अगर बात करें टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो टेल्स स्टैंड करता है the Amnesic Incognito Live System is a security focused operating system designed to preserve privacy and anonymity while using a computer. तो अभी इन सारी चीज़ों का मतलब समझेंगे कि क्या मतलब है एमएनसिक, एमनेसिक सॉरी, इनकॉग्निटो लाइव सिस्टम का, इसका मतलब हम लोग समझेंगे। But the main thing about Tails operating system is कि ये इसीलिए बनाया गया है ताकि आपको पूरी तरीके से ये प्राइवेसी और एनोनिमिटी प्रोवाइड कर सके। अभी तक जब हम लोग टॉर यूज़ कर रहे थे तो हम लोग अपने नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे थे और हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम हमारी डेटा को लीक कर सकता था, और वो लेट्स से हो सकता था हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम कुछ और एप्लीकेशंस का यूज़ कर रही हो जो कि लेट्स से टॉर का ना यूज़ करके किसी रेगुलर इंटरनेट मतलब not using Tor network but using the regular network, वो उसका यूज़ कर रही हो, जिसके थ्रू हमारा अगेन डेटा लीक हो सकता था। बट टेल्स कहता है कि यार मैं तो बहुत ही गजब का ऑपरेटिंग सिस्टम हूँ, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ टॉर नेटवर्क का यूज़ करता हूँ, और अगर बाई चांस कोई कोशिश भी करता है प्लगइन या फिर कुछ भी राइट एप्लीकेशन कोशिश करता है कि यार मैं ना इंटरनेट का यूज़ करना चाहता हूँ, ओके एट द बैक, जैसे होता है ना बहुत सारी एप्लीकेशन हमारे बैकग्राउंड में रन कर रही होती है बैकग्राउंड में, तो भी वो टॉर नेटवर्क का ही यूज़ करेंगे, जिससे कि आपकी पूरी प्राइवेसी और anonymity बची रहेंगी। नाउ अब इसका मतलब समझते हैं कि क्या मतलब है इसका एमनेसिक का। तो एमनेसिक का बहुत ही सिंपल सा मतलब ये है कि ये ऑपरेटिंग सिस्टम कोई भी ट्रेस नहीं छोड़ता है। यस, ये कोई भी ट्रेस नहीं छोड़ता है। आप इसको सिंपली, अभी हम लोग देखेंगे लाइव सिस्टम का बेसिकली मतलब क्या है। तो बेसिकली आप इसको बूट करते हो अपनी यूएसबी स्टिक से, तो ये आपकी यूएसबी स्टिक में होता है, और ये ऑपरेटिंग सिस्टम आपकी रैम में रन करता है, in your random access memory. और रैंडम एक्सेस मेमोरी के बारे में अगर आपको पता हो तो जैसे ही आपका कंप्यूटर बंद होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी से सारी इंफॉर्मेशन क्लियर हो जाती है। ठीक उसी तरह से ये ऑपरेटिंग सिस्टम भी वर्क करता है कि अगर बाई चांस आपने लेट से यूज़ किया है Dark Web का, ओके, और लेट से आपको लगता है कि यार कल को मुझे, लेट से मैं एक जर्नलिस्ट हूँ और मैंने कुछ जो मुझे सच्चाई पता चली, कुछ एविडेंस पता चले, मैंने Dark Web पे डाले, एंड नाउ आई फियर कि यार कोई मुझे पकड़ सकता है, लेट से मुझे तब भी डर लग रहा है कि यार कहीं कोई पुलिस आके मुझे ना पकड़ ले, तो उस पर्टिकुलर केस में मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे बस टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम को यूएसबी स्टिक लगानी है, टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम चलाना है, एंड जैसे ही मैं सिस्टम ऑफ करूंगा कोई भी कभी भी पता नहीं कर पाएगा कि मैंने टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ किया है या फिर मैंने Dark Web का यूज़ किया है। Now this is, this is, <laughs> I know this is scary as well, no doubt in that, but it is also good also, right? Now incognito का क्या मतलब है? तो इनकॉग्निटो का मतलब है कि इस तरह से ऑपरेट करना कि आपकी जो anonymity है और आपकी जो प्राइवेसी है वो पूरी तरह से सिक्योर रहे। जैसे आप देखते हो कि बहुत सारे ब्राउजर्स में भी आज इनकॉग्निटो मोड रहता है, but again they those are just fake incognito I will say, क्योंकि उसमें कुछ भी आपको वो प्राइवेसी नहीं प्रोवाइड कर रहे होते हैं। इट्स जस्ट लाइक कि आपकी हिस्ट्री को सेव नहीं किया जा रहा होता है। बट यहाँ पे आपको एक्चुअली में anonymity और प्राइवेसी मिलती है, जैसे कि मैंने बताया क्योंकि हर एक चीज़ जो भी आप करते हो इस ऑपरेटिंग सिस्टम पे वो सब कुछ टॉर नेटवर्क का ही यूज़ करती है, तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं होती है। नाउ लाइव सिस्टम, जैसे कि मैंने बताया कि नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम जो हमारे होते हैं, अगर आप देखोगे वो हमारे हार्ड ड्राइव में होते हैं, राइट। हम लोगों ने पढ़ा हुआ है, ये बचपन में भी पढ़ा है, और हम लोग हमेशा से जानते हैं कि हमारी हार्ड ड्राइव में ही हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। पर टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम को आपको हार्ड ड्राइव में रखने की ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी एक्सटर्नल मीडिया में, जैसे कि यूएसबी हो गया, डीवीडी हो गया, इन सब में से रख सकते हो। और जैसे ही आप यूएसबी इंसर्ट करते हो आपका टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम रन करता है। जैसे ही आप यूएसबी प्लग आउट करते हो आपका टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम पूरी तरह से वहाँ से वाइप आउट हो जाता है। डेफिनेटली अभी इसके डिसएडवांटेज आप कह सकते हो हैं, और वो डिसएडवांटेजेस हैं कि यार आपकी कुछ फाइल्स होंगी आप फाइल्स बेसिकली नहीं सेव कर पाओगे अपने टेल्स को ऑपरेटिंग सिस्टम में, बिकॉज अगर आपने सेव किया, जैसे ही आप प्लग इन करो, प्लग आउट करोगे अपनी यूएसबी, आपका, आपका अब आपका जो भी फाइल्स थी वो सब इरेज हो जाएगी। बट उसका भी सॉल्यूशन देते हैं टेल्स, उसके बारे में भी बात करेंगे। But for now this is for very sure कि अगर आपने टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ किया है तो यूज़ करना है तो आपको यूएसबी में टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम को रख लेना है, ठीक है। और फिर यूएसबी को आप प्लग करोगे अपने कंप्यूटर पे, वहीं से टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम बूट होगा and you can start using Tails operating system. जैसे ही आप यूएसबी निकालोगे या फिर जैसे ही आप कंप्यूटर को बंद करोगे, टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम पूरी तरह से वाइप आउट हो जाएगा, वाइप आउट हो जाएगा। अब आपके पास कुछ भी नहीं रहेगा, मतलब आप कुछ भी ऐसा ट्रेस नहीं रह जाएगा आपके कंप्यूटर पे कि आपने कभी टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ किया था। और टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम पूरी तरह से ये गारंटी लेगा कि आप पूरी तरह से प्राइवेट रहो, अनोनमस रहो। डेफिनेटली आप कुछ गड़बड़ करोगे तो आपकी गलती है, अदरवाइज टेल्स कुछ भी गड़बड़ी नहीं करेगा। तो यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं टेल्स की वेबसाइट पे। Again I will share the link with you. And now one more important thing that I need to tell you कि हम लोग टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ करेंगे, बट मैं यहाँ पे वर्चुअल मशीन का यूज़ करने वाला हूँ। वर्चुअल मशीन मतलब कि वर्चुअल बॉक्स हो गया, वी एम वेयर हो गया, तो ये सब आपकी वर्चुअल मशीन होती है। मैं बताऊंगा कि आप इसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, बट मैं क्या बताना चाह रहा हूँ आप समझिएगा। बेसिकली क्या है कि मुझे आपको ये समझाना है टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे वर्क करता है, तो मुझे अपनी स्क्रीन रिकॉर्ड करनी होगी। एंड अगर मैं अपने कंप्यूटर को बूट पे ले जाऊँगा तो मैं स्क्रीन को रिकॉर्ड नहीं कर पाऊँगा, और अगर कर भी सकते हैं तो मुझे भी वो मेथड नहीं पता है कि जब मैं अपने कंप्यूटर को बूट करूंगा, अपने मतलब टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम को मैं बूट करूंगा यूएसबी से, तो मैं स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं कर पाऊंगा। And that's the reason I am using for now is VMware. VMware मतलब कि आपका एक virtual machine. But this is not a safe thing to do. This is the this is a tutorial, not tutorial, <laughs> this is a tutorial just to tell you कि यार ये वर्चुअल मशीन में कैसे वर्क करता है, बेसिकली टेल्स कैसे वर्क करता है। But in your case you must use, remember you must use Tails from USB. तो इसके रिलेटेड अगर आप देखोगे तो मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करूंगा डॉक्यूमेंट इसकी डिस्क्रिप्शन में ही, जहां पे आप इस पूरे tutorial को देख लो, समझ लो टेल्स कैसे वर्क करता है। बट यहाँ पे इस वीडियो में इन्होंने बताया है कि कैसे आप बेसिकली टेल्स को यूज़ कर सकते हो, और यहाँ पे इंग्लिश में डिस्क्रिप्शन है, तो do not worry about the keyboard and कि कुछ उल्टा सीधा यहाँ पे आपको अलग लैंग्वेज में दिख रहा है। तो उन्होंने पूरा स्टेप बाय स्टेप बताया कि कैसे आप टेल्स को यूज़ कर सकते हो, कैसे आप बूट कर सकते हो फ्रॉम योर यूएसबी, ठीक है। और ये 2022 का वीडियो है, तो इट्स अ रेलेवेंट वीडियो, आप इसको देख लोगे। और बहुत ही सिंपल प्रोसेस होता है, अगर आपने कभी भी बूट किया है कभी ऑपरेटिंग सिस्टम को, इट्स वेरी सिंपल। आपको सिंपली अपने बायोस में जाना होता है और बायोस से आप आराम से जो भी आपने यूएसबी लगाई होती है वहाँ पे बस उसको फाइंड आउट करके आपको बूट करना होता है और आपका टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम रन कर जाता है। और ये चीज़ इन्होंने यहाँ पे दिखाई भी है। Okay, now this is the secure method, यही आपको करना चाहिए if you want to be private, if you want to be anonymous. But just for the tutorial sake to tell you कि टेल्स कैसे वर्क करता है, क्योंकि मुझे स्क्रीन रिकॉर्डिंग करनी है तो मैं यहाँ पे वर्चुअल मशीन का यूज़ कर रहा हूँ, और आप भी चाहो तो मेरे साथ वर्चुअल मशीन का यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास अभी के लिए यूएसबी स्टिक नहीं है तो। ओके, तो आपको क्या करना होगा, सिंपली इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे आना होगा, जैसे कि मैं आया हूँ, और मैं इसकी link again I will share the links in the description, तो डोंट वरी अबाउट इट। और फिर आपको इसको डाउनलोड करना होगा। डेफिनेटली ये 1.3 जी का है, थोड़ा ज़्यादा बड़ा है। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना होगा and it will start getting downloading. तो आप देख सकते हो ये मुझसे डाउनलोड के लिए कह रहा है, बट मैंने पहले से ही इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है। आप देख सकते हो टेल्स फोल्डर में, तो मैं इसको डाउनलोड नहीं करूँगा। और आप देख सकते हो ये वर्जन 5.16 है, ठीक है। मेरे पास जो है वो है 5.14। बट इसको डाउनलोड करने के बाद जल्दी जल्दी मत करिएगा, थोड़ा वेट करिएगा। अब इसके बाद देखिए इन्होंने बताया भी है कि टेल्स डेफिनेटली सेफ है, बट ये मैजिक नहीं है। मैजिक मतलब कि अगर आप कुछ गड़बड़ियाँ करोगे, आपने कुछ बेवकूफ़ी वाली हरकत कर दी, तो उसका फिर गारंटी ये लोग नहीं ले रहे हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और इस तरह का केस हुआ भी था, जो सिल्क रोड वाला केस था, जिसके बारे में अभी मैंने आपसे शुरू में बात की थी। सिल्क रोड वाले केस में जो, जो पर्सन था, I am not remembering now the name, don't worry. The thing is कि उस पर्सन को उन्होंने पता है क्या किया, उस पर्सन को उन्होंने उसी समय पिन पॉइंट किया जब वो अपना लैपटॉप यूज़ कर रहा था। मतलब उन्होंने उसको चांस ही नहीं दिया अपना लैपटॉप बंद करने का, and he got caught. But ठीक है, आप कुछ ऐसा मत करना, ओके। बट उसने भी कुछ पता नहीं किया था कि नहीं, who knows. The thing is कि बस थोड़ा सेफ एंड सिक्योर रहिए, okay. And then you have to come here and you have to verify your download. अब देखो मेरे में लिख के आ रहा है कि was not corrupted during, okay let me refresh it because मैंने एक बार ट्राई किया था तो मैं आपको दिखाता भी हूँ। Now once you will download it, right, जब आपके पास फाइल डाउनलोड हो जाएगी या यहाँ पे इमेज डाउनलोड हो जाएगी, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे आना है, वेरीफाई और डाउनलोड पे, सिलेक्ट डाउनलोड पे क्लिक करना है, और जो भी आपका टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम जिसको अभी आपने डाउनलोड किया है उसको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है, सेलेक्ट करना है। जैसे कि आप देखोगे मैंने टेल्स फोल्डर के अंदर इस आई ओ सी फाइल को रखा था, ओपन करना है and it will start verifying कि क्या आपने जो टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया है वो सही है भी कि नहीं है, ठीक है। Let's see. But मेरे केस में आप देखोगे कि ये एरर देगा and the reason is because मेरे पास जो टेल्स का ऑपरेटिंग सिस्टम है वो है 5.14 और ये वेरिफिकेशन कर रहा है 5.16 के लिए, अगर आप देखोगे, राइट। तो मेरे केस में ये वेरीफाइड नहीं हो पाएगा, बट आपके केस में ये वेरीफाई होगा if you are using the current version of Tails जो कि 5.16 है, और आपके केस में ये वेरीफाइड दिखाएगा। बट मेरे में आप देखोगे ये वेरीफिकेशन फेल्ड है बिकॉज ऑफ द रीज़न मैं 5.16 नहीं यूज़ कर रहा हूँ अभी के लिए, क्योंकि पहले से मेरे पास डाउनलोड था, मैं उसको फिर से नहीं करना चाहता, बहुत बड़ा <laughs> डाउनलोड हो जाएगा। तो बस मैं यहाँ पे इसीलिए 5.14 यूज़ करूँगा। But in your case again you will see a verification sign if you have downloaded the correct operating system of Tails. Okay, now then this, uh, we have this fourth step. तो यहाँ पे इन्होंने बताया कि कैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो, अपग्रेड कर सकते हो, बट ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कैसे करनी है। Now again since you have to install this VMware, क्योंकि मैं वी एम वेयर वर्चुअल मशीन का यूज़ करने वाला हूँ, आप वर्चुअल बॉक्स का भी यूज़ कर सकते हो। You have to simply install it, और इसका इंस्टॉलेशन गाइड बहुत ही अच्छे तरीके से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वाले इस वीडियो में दिया हुआ है, इसकी भी लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। If you do not have a virtual box और वर्चुअल मशीन, देन आपको ये इंस्टॉल करना होगा, ठीक है। Now once you will do that, आपको सिंपली फिर अपने वी एम वेयर पे आना है, जैसे कि मैं आ रहा हूँ, ओके, एंड नाउ ये मेरा वी एम वेयर है, और यहाँ पे मैं करूँगा create a new virtual machine, और यहाँ पे आ रहा है कि नो ड्राइव्स अवेलेबल, बट ऐसा नहीं है। So I will simply click on this, okay, installer disk image, and I will simply click on browse. और यहाँ पे मैं जाऊँगा डाउनलोड्स में, जहाँ पे मेरा टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम था उस पर क्लिक करूँगा, ओपन करूँगा। नाउ मेरी आई एस ओ इमेज जो थी टेल्स की वो यहाँ पे शो होने लगी है। सो आई विल, और ये मैं यहाँ पे वर्चुअल मशीन के यूज़ कर रहा हूँ। Again this is not the safety thing to do, but for tutorial sake. Next, अब ये लिनक्स है, ठीक है, और यहाँ पे मैंने वन टू सिक्सटी फोर बिट लिया है, ठीक है। नेक्स्ट एंड अगेन ये दिखा रहा है थ्री, रीज़न बीइंग क्योंकि मैं पहले से यूज़ कर रहा हूँ, तो let me write Tails, Tails O S, ठीक है, एंड सिंपली नेक्स्ट। और इसके बाद आप जितना भी आपके पास डिस्क साइज हो आप उस हिसाब से इसमें दे सकते हो। और रिकमेंडेड ट्वेंटी जी बी है तो मैं अभी वही दे देता हूँ। मैं नेक्स्ट कर लूँगा एंड, uh, मैं कर लूँगा। अगर आपको चाहो तो कस्टमाइज़ करना है तो हार्डवेयर आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। लाइक यहाँ पे फोर जी बी है आई थिंक, uh, ठीक है, फोर जी बी भी सही है। एंड आई थिंक तो यहाँ पे देखिए इन्होंने रिकमेंडेशन भी दिया है कि आप टू जी बी भी रख सकते हो, ठीक है। मैं अभी के लिए फोर जी बी रख रहा हूँ बिकॉज मेरे पास है कैपेसिटी। अगर आपके में नहीं है तो you can definitely lower it down, okay. And अगर, अगर आपको कुछ और भी चीज़ें चेंज करनी है, like the processor scores I am using is two, ठीक है, मेरे एंड पे मुझे कुछ नहीं चेंज करना है और मुझे अब कुछ नहीं चेंज करना है। I think, I think everything is good for now. And ठीक है, मैं ओके लेट्स, ठीक है, मैं मेमोरी को थोड़ा सा इंक्रीज़ करना चाहूँगा, मैं सोच रहा हूँ, ठीक है, और सब ठीक है। आप देख लेना आपके हिसाब से जितनी भी आपकी मेमोरी कैपेसिटी हो, सो आप वो कर लेना। And then simply click on finish. And now once you will do this, आप देख सकते हो कि टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे मेरे शो हो रहा है। And I need to simply click on play virtual machine and it will start running. तो थोड़ा सा ही टाइम लेगा बूट होने में, देख सकते हो आ गया यहाँ पे, मैं टेल्स पे क्लिक कर रहा हूँ। Okay, let's wait. So it will take some time guys. Okay, so now it is running, so don't get impatient, it will work. So आप देख सकते हो ये है हमारा टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम। काफ़ी कुछ यहाँ पे अब रनना बेसिकली शुरू हो चुकी है चीज़ें, राइट। नाउ आप देखो कि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे ऑप्शंस आ रहे हैं। मैं इसको मैक्सिमाइज़ करूँगा, ओके, और यहाँ पे अभी ये मैक्सिमाइज नहीं हुआ है, डोंट वरी। और यहाँ पे आप देखो कि एक ऑप्शन आ रहा है क्रिएट परसिस्टेंट स्टोरेज, तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से आप डेटा को भी सेव कर सकते हो अपने टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम में, सो दैट लेट्स से अगर आपने यूएसबी हटाई भी थी तब भी वो डेटा परसिस्टेंट रहे, तो वो भी मैं बताऊंगा कैसे। But for now let's start Tails. Okay, now the Tails is running. ये आप देखोगे साइज़ थोड़ा कम है और आप देख सकते हो कि टेल्स ने मुझसे तुरंत से ही पूछ लिया कि क्या मुझे टॉर से कनेक्ट करना है कि नहीं करना है। एंड, uh, यहाँ पे आप देखोगे डिफरेंट वर्क स्पेसेस हैं, तो ये वर्क स्पेस वन है, ये वर्क स्पेस टू है, मतलब कि मैं स्विच कर सकता हूँ, नेविगेट कर सकता हूँ। For now let me go to the display settings just to increase the size. तो अभी मैं रेजोल्यूशन कर देता हूँ अपने इसका, uh, sixteen nine one two, uh, one nine two zero one zero eight zero, ठीक। तो मेरा ये डेस्कटॉप का रेजोल्यूशन है मेरे पीसी का, कंप्यूटर का basically. So I will simply do apply. Now you will see कि जैसे मैं करता हूँ तो मेरा टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम थोड़े बड़े साइज में आ गया है, तो it now looking much good. So let's go back. So this is good, hooray. So we have actually installed the Tails operating system in our virtual machine, and let's see how to make this Tails operating system much more secure to have total privacy and anonymity. तो आइए अब बात करते हैं हमारे टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में।
तो अब यहाँ पे आप देखोगे टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम में बहुत सारी चीज़ें हैं और हम लोग अब समझेंगे किस तरह से सेफली और सिक्योरली हम लोग टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ कर सकते हैं और इससे हम लोग और भी जो चीज़ें हमें you know करनी है वो हम कैसे कर सकते हैं। तो ये हमारा टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम। यहाँ पे आप देखोगे कि हमारे पास बहुत तरह का, मतलब ये जो आपका ऊपर वाला पार्ट है बेसिकली इसे हम कहेंगे स्टेटस बार है हमारा, और इसमें बहुत तरह की चीज़ें हैं, राइट। जैसे यहाँ पे एक्टिविटीज़, इस पर आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे आपको कई सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी, राइट। और साइड में यहाँ पे आपको दिखेगा कि ओके, अभी यहाँ पे आप देखोगे क्योंकि एक ही वर्क स्पेस ओपन हुई है तो यहाँ पे एक वर्क स्पेस दिख रही है जो कि ये वाली है। यहाँ पे आप देखोगे कि एप्लीकेशंस हैं आपके पास सारी, तो जितनी भी एप्लीकेशंस आपके पास हैं, एसेसरीज हैं, ग्राफिक्स, इंटरनेट, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। तो आप देख सकते हो काफ़ी एप्लीकेशंस हमें टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड कर रहा है जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहली एप्लीकेशन हम लोग अभी यूज़ करेंगे वो है टॉर कनेक्शन की। तो जैसे आपने ध्यान दिया होगा जब मैंने टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम ओपन किया था तो कुछ इस तरह का डायलॉग बॉक्स आया था जो मैंने हटा दिया था, राइट। बट आपकी केस में हो सकता है कि जब आप एक्टिविटीज़ पे जाओ तो आपको इस तरह से दिख भी रहा हो, ओके। तो अगर आपके में नहीं दिख रहा है तो आपको सिंपली एप्लीकेशंस में आना है, टॉर कनेक्शन में क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पे कनेक्ट टू टॉर ऑटोमेटिकली पे क्लिक कर देना है। बिकॉज अभी आप देखोगे तो हमारा ये जो टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम है ये इस समय हमारे टॉर नेटवर्क से नहीं कनेक्टेड है, क्योंकि आप ये देख सकते हो यहाँ पे क्रॉस बन के आ रहा है, राइट। ये आनियन पे आपकी क्रॉस बन के आ रहा है। So what you need to do is आपको यहाँ पे करना है कनेक्ट टू टॉर ऑटोमेटिकली, आपको यहाँ पे फिर कर देना है connect to Tor. So let's wait for some time. तो अभी देखिए विदाउट ब्रिजेस मैं कनेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि ब्रिजेस के बारे में हम लोगों ने बात कर ली है और मुझे ज़रूरत भी नहीं है अभी ब्रिजेस की, तो मैं ऐसे भी कर सकता हूँ। ब्रिजेस की ज़रूरत तब है जब आपको एंट्री नहीं मिल रही हो टॉर के बेसिकली ब्राउज़र पे, राइट। तो यहाँ पे करोगे स्टार्ट टू ब्राउज़र और नहीं भी करोगे तो चल जाएगा। बेसिकली द पॉइंट इज़ कि आप देखोगे यहाँ से ये क्रॉस हट गया है, राइट। जो पहले यहाँ पे क्रॉस आ रहा था, तो अब ये मतलब पूरी तरह से बता रहा है कि अब जो हमारा टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम है वो पूरी तरह से टॉर से कनेक्टेड हो चुका है। एंड नाउ आप देख सकते हो कि आपका ये फोल्डर यहाँ पे ब्राउज़र यहाँ पे ओपन हो रहा है। डू नॉट स्ट्रेच इट. आप देखोगे वैसे भी स्ट्रेच कर सकते हो आप इसको चाहो तो, बट यहाँ पे आप देखोगे कि कभी भी कोई मैक्सिमाइज का साइन नहीं आ रहा। जैसे हमारे नॉर्मली अगर आप देखोगे, मैं ओपन करता हूँ, जैसे ये मेरा ब्राउज़र है, तो यहाँ पे एक मैक्सिमाइज का साइन आता है, राइट, जिसको आप क्लिक करते हो तो ये तुरंत से बड़ा हो जाता है। बट यहाँ पे आप देखोगे ऐसा नहीं है, right. The reason is very simple because we do not want कि कोई हमें पता कर सके कि लाइक कोई हमें आइडेंटिफाई कर सके, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे ये नहीं है, just not to have the screen size that we are using, जो हम लोग मॉनिटर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि हमसे वर्क कर रहा है। और कुछ चीज़ें जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो है ये प्लेसेस। प्लेसेस में आप देख सकते हो कि आपके जितने भी फोल्डर्स हैं सब कुछ आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। Home, desktop, documents, download, pictures, Tor का ये ब्राउज़र, राइट। तो ये बेसिकली टॉर का ही ब्राउज़र, टॉर का ब्राउज़र नहीं है, मतलब टॉर ब्राउज़र जो ये फोल्डर है, right, let me click on this. So this is a folder जो कि आपका टॉर का जो ब्राउज़र है ना वो सिर्फ और सिर्फ इसी पर्टिकुलर फोल्डर को एक्सेस कर सकता है। मतलब क्या है कि जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे टॉर को ब्राउज़र को ओपन करता हूँ, ठीक है।
तो हमें यहाँ पे टेल्स ने एक एक्स्ट्रा एडवांटेज दिया है। वो एडवांटेज ये है कि वो रिस्ट्रिक्ट करती है आपके टॉर ब्राउज़र को कि वो सिर्फ और सिर्फ आपके टॉर ब्राउज़र वाले फोल्डर को ही यूज़ कर पाए। मतलब वो और किसी भी फोल्डर में क्या है उसे कभी नहीं पता चलेगा। बाई चांस अगर आपको कोई हैक वैक करता है तो भी वो सिर्फ और सिर्फ वही इन्फॉर्मेशन देख पाएगा जो आपके टॉर ब्राउज़र में है, क्योंकि ये उसको रिस्ट्रिक्ट करके वहीं पर रखता है। अब यहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल लेट्स से मैं कुछ कहूँ, लेट्स से मैं इस पर्टिकुलर इमेज को सेव करता हूँ, तो अब देखिए मैं कर रहा हूँ सेव, ओके चलो सेव पेज एज कर देता हूँ। तो आप देखो कि जैसे ही मैंने सेव पेज एज किया तो इसने तुरंत से ये पेज कहाँ पे सेव करने की कोशिश की है, Tails dot H T M L मेरे टॉर ब्राउजर में सेव करने की कोशिश की है। मतलब मैं कहीं और नहीं सेव कर पाऊंगा इसे। अगर मैं करने की कोशिश करूँगा, लेट्स से मैंने डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक किया, you can see could not read the contents of documents. Okay ठीक है, यहाँ नहीं कर सकते, चलो मैं एक बार वीडियोज़ पर ट्राई करता हूँ। नो, ये भी एक्सेसिबल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ टॉर ब्राउज़र ही एक्सेसिबल है। और यहीं पे मैं अपने इस पर्टिकुलर फाइल को सेव कर सकता हूँ या फिर ये वाले टॉर ब्राउज़र पे। तो यहाँ पे अगर मैं आऊँगा, बेसिकली यही वाला, ये तो आई थिंक सारे हमारी एप्लीकेशन रिलेटेड फाइल्स एंड वो सारी चीज़ें हैं। So we will come to this Tor browser जहाँ पे टी कैपिटल से है और यहाँ पे मैं सेव कर सकता हूँ विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो आप देख सकते हो ये यहाँ पे सेव हो गया है। ठीक उसी तरह से अगर आप कुछ अपलोड करना चाहते हो, लेट्स से आप यहाँ पे टॉर ब्राउज़र में हो, आप सोच रहे हो कि यार मुझे कोई फाइल भेजनी है फॉर एग्जाम्पल, तो लेट्स से मैं यहाँ पे कुछ ओपन कर लेता हूँ, let's say P D F merger. अभी के लिए मैं आपको बस एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ क्योंकि सो आप देखोगे कि नॉर्मली आपका जो टॉर होगा, आपका जो ब्राउज़र होगा वो थोड़ा धीरे वर्क करेगा as compare to your Chrome browser. Reason is very simple because we are using a Tor network और उसमें बहुत सारे नोड्स होते हुए हमारा नेटवर्क जाता है। So it take some time for the encryption, decryption, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। So you need to wait for some time. और आप देखोगे अब जाके ये ओपन हो रहा है। <laughs> सो या आप हर समय इसको यूज़ नहीं कर सकते। अगर आप सोच रहे हो कि मैं यार टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम हर समय इसको नो हर चीज़ के लिए यूज़ करूँगा, I am not, I will not say it will, like if you have a good very very fast internet connection ठीक है, but otherwise you it will lag. Okay, तो यहाँ पे मैंने कहा merge P D F files online, let's say for example मैं आपको एक आइडिया देना चाहता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे देखिए क्लिक कर रहा हूँ सेलेक्ट पीडीएफ फाइल्स, तो आप देखोगे कि सेलेक्ट पीडीएफ फाइल्स भी जब मैंने क्लिक किया, so I am not accessing any other files और folder, I am only accessing the Tor browser. मतलब मैं इस पर्टिकुलर फोल्डर को जो भी यहाँ पे दिखा रहे हैं, जो हमारे टॉर ब्राउजर में है, टेल्स फाइल्स हैं और टेल्स डॉट एच टी एम एल है, वो दिखा नहीं रहा है बिकॉज पी डी एफ नहीं है वो। द पॉइंट इज़ कि आप सिर्फ और सिर्फ इसी फोल्डर को यहाँ से एक्सेस कर पाओगे। मतलब अगर आपको अपलोड भी करना है तो you can not go to downloads, नहीं आप नहीं कर पाओगे। आप डॉक्यूमेंट्स में नहीं जा सकते, नहीं जा सकते। सिर्फ और सिर्फ इस टॉर ब्राउजर के अंदर जो फाइल्स हैं आप उन्हीं को अपलोड भी कर पाओगे और उन्हीं को रीड कर पाओगे, nothing else. So this is what the extra functionality, extra level of security जो कि हमें टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड करता है, ताकि हम लोग टॉर ब्राउज़र को और भी सेफली यूज़ कर सके। बिकॉज अब टेल्स हमने टॉर ब्राउज़र का एक्सेस सिर्फ और सिर्फ लिमिटेड रख दिया है उसके इस पर्टिकुलर फोल्डर तक। ओके, तो ये चीज़ आई होप पूरी तरह से क्लियर होगी। इसको मैं क्लोज कर दे रहा हूँ।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि जैसे कि मैंने आपको बताया था राइट, कि अभी तो चलो मैं यहाँ पे वर्चुअल मशीन यूज़ कर रहा हूँ, बट जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप देखो, आप अगर अपने कंप्यूटर को शट डाउन कर दोगे और अगर आपने टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम में जो भी कुछ किया था वो कभी किसी को पता नहीं चल पाएगा, बिकॉज इसके ट्रेसेस पूरी तरह से इरेज हो जाएंगे, because this uh, this is a live system, right, और सब कुछ रैम में सेव हो रहा है, ये भी मैंने आपको बताया था। बट द थिंग इज़ कि अगर आप लेट्स से फॉर एग्जांपल मैं अभी मान लो कुछ एक्सेस कर रहा हूँ और मैंने यहाँ से अपना कंप्यूटर शट डाउन कर दिया, तो रैम की मेमोरी से इस इंफॉर्मेशन को इरेज होने में भी कम से कम मान के चलिए चार से पाँच मिनट लग जाएंगे। अब अगर उसी दौरान किसी ने मेरे कंप्यूटर को लेट्स से लाइक मान लो कि मेरे घर पे कोई पुलिस की आ गई फॉर एग्जांपल, और उसने मेरे कंप्यूटर को सीज़ किया और उसने तुरंत से क्या किया, मेरी रैम को फ्रीज़ करने की कोशिश की। एक तरह से मेरे रैम में जो भी डेटा है, जो भी तीन चार मिनट में अभी डेटा है उसके अंदर, राइट, क्योंकि तीन चार मिनट तक वो डेटा रहेगा, उसके बाद वो इरेज हो पाएगा प्रॉपरली, उसको टाइम लगेगा थोड़ा। और उसी टाइम पर अगर मान लो मेरी रैम को किसी ने फ्रीज़ कर दिया, तो प्रॉब्लम ये होगी कि अब मेरी रैम में मेरे बारे में या फिर जो भी चीज़ें मैंने की हैं, टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज़ किया है, इस तरह की सारी इन्फॉर्मेशन उस रैम में सेव हो जाएगी क्योंकि उसने फ्रीज़ कर दिया है। अब ये कैसे करते हैं, इट्स अ टेक्निकल प्रोसेस जो मुझे भी बहुत अच्छे से नहीं पता। It's like they can do this, okay, this kind of thing can happen. तो अब इस पर्टिकुलर केस में मुझे क्या करना चाहिए, because now my privacy is at risk, my anonymity is at risk. तो इस पर्टिकुलर केस में आप क्या कर सकते हो कि before shutting down your system, the better option is to power off it. तो जैसे ही आप इसे पावर ऑफ करते हो तो टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम फिर ये मेक श्योर करेगा कि पहले वो आपकी रैम को क्लियर करेगा and then only it will shut down. ठीक है, power off is like shut down, तो मैंने शट डाउन कर दिया and now you can see मैं पूरी तरह से बाहर आ चुका हूँ टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम से। Now again if I have to use it, तो आप देखोगे मैं इस समय टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम से पूरी तरह से बाहर आ चुका हूँ। Now again definitely if I have to use it, क्योंकि मैं अभी तो वी एम वेयर यूज़ कर रहा हूँ, otherwise when I will again start my computer I will insert my U S B disk और फिर से मैं टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम को फिर से स्टार्ट करूँगा। तो अभी आप देखोगे मुझे फिर से इसे स्टार्ट करना पड़ेगा and again I need to start it. अब अगेन मुझे वही थोड़ा सा टाइम यहाँ पे वेट करना पड़ेगा just to start my Tails operating system. And again I know you might be thinking कि यार ये तो बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा है, बट यार देखो अगर आपको अपनी प्राइवेसी या anonymity बचानी है, आपकी जान को खतरा है फॉर एग्जाम्पल, तो उस तरह के केसेस में I think this type of thing will be good, right. अगर डेफिनेटली अगर आप सोच रहे हो कि मैं बस टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम को इसलिए यूज़ करूँगा just to surf YouTube, that does not make any sense, right? For good purpose makes sense, but for just like that I don't think so it will not make, make a lot of sense. So that's the point. Now let me tell you one more interesting thing here. अब आप देख सकते हो मेरा टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम फिर से शुरू हो रहा है। अब क्योंकि मैंने आपसे बोला था टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम को अगर आप ऑफ करते हो, राइट, जैसे अभी मैंने किया अभी, तो मेरा जो भी डेटा होगा टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम में वो सब इरेज हो जाएगा। जो भी मैंने सेटिंग्स की थी वो सब की सब इरेज हो जाएंगे एंड यू कैन सी कि मुझे फिर से सेटिंग्स को फिर से अनेबल करना होगा। Again I need to start Tails, again I need to wait for it ताकि ये पूरी तरह से वर्क करे। And then again I need to change my display settings. तो आप देखोगे warning non free virtual detected हो गया है, अभी के लिए इसको कोई मतलब नहीं है। अगेन आप देख सकते हो ये फिर से मुझसे बोल रहा है कि यार टॉर से कनेक्ट करना चाहते हो क्या, तो मैं करूँगा चलो हाँ करना चाहता हूँ, but don't worry I will tell you one more way जिसके थ्रू आप अपने कुछ पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ डेटा को परसिस्टेंटली स्टोर कर सकते हो। ओके, अभी ये नहीं रहेगा तो मुझे एक मिनट के लिए इसको अभी बंद करना होगा। Let's go to my work space two, जो यहाँ पे आप देख रहे हो राइट, इससे मैंने एक्सेस किया है। And then let me go to the display setting, because वो डिस्प्ले सेटिंग्स आप तक जब तक सही नहीं करोगे तो आपको पूरे ऑप्शंस नहीं दिखेंगे। So one nine two zero, one zero eight zero ये मेरे मॉनिटर का डिस्प्ले है। Keep changes and now I have to again go to activities. यहाँ पे आप देखोगे ये फिर से ओपन है, तो यहाँ से मुझे फिर से कनेक्ट टू टॉर करना पड़ रहा है। सो, अब इस तरह के प्रोसेस से बचने का क्या तरीका है, बिकॉज अगेन एंड अगेन मैं कुछ चीज़ें नहीं चाहूँगा कि मुझे बार बार करनी पड़े। अगेन एंड अगेन मैं टॉर सेटअप कर रहा हूँ, या फिर चलो टॉर तो कर रहा हूँ, बट और चीज़ें मैं नहीं चाहता कि मेरा कोई डेटा हो वो बार बार इरेज हो रहा हो। ठीक है, जैसे कि अभी आपको दिखाता हूँ, हम लोगों ने अभी टॉर वाले ब्राउज़र में राइट प्लेसेस में जाते हैं, टॉर ब्राउज़र में हम लोगों ने टॉर का H T M L file save किया था। अब आप देखोगे ये यहाँ पे नहीं है क्योंकि ये परसिस्टेंट नहीं है। परसिस्टेंट मतलब कि कुछ भी यहाँ पे परमानेंटली सेव नहीं हो रहा है। तो आप देखोगे कि आपकी dot H T M L file जो कि यहाँ पे आपने सेव की थी इसके प्रीवियस वाले सेशन में, अब वो यहाँ पे आपको नहीं दिखेगी। तो अब इसका क्या सोल्यूशन है? अगर लेट से मुझे कुछ पर्टिकुलर फाइल्स को, कुछ पर्टिकुलर एप्लीकेशंस को अपने पास रखना है लॉन्ग टर्म के लिए, तो इसका सोल्यूशन ये है कि आप क्या करोगे, प्लेसेस में जाओगे, places actually sorry, you will go to applications, you will go to Tails and here you will go to persistent storage. इसको अभी के लिए मैं बंद कर रहा हूँ। और आप परसिस्टेंट स्टोरेज में आके यहाँ पे आप देखोगे इन्होंने बताया कि ओके, अब देखो प्रॉब्लम क्या हो रही है मेरे एंड पे। मेरे एंड पे प्रॉब्लम ये हो रही है क्योंकि मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ U S B disk, so I am not able to use this persistent storage. But don't worry, I will tell you कि इसमें क्या से आपको क्या करना होता है। आप सिर्फ यू एस बी स्टिक से जब इसे चलाओगे then it will start working, then it will not create any problem for you. आपको क्या करना है, क्योंकि अभी हम लोग यहाँ पे यू एस बी का तो यूज़ नहीं कर रहे हैं, मैं यहाँ पे learn more about the persistent storage पे क्लिक करूँगा। Okay, and it's a very simple process guys, let me tell you. कुछ भी ऐसा नहीं है जैसे आप अभी तक अपने कंप्यूटर पे पासवर्ड लगाते थे, ठीक उसी तरह से आपको करना है, बस और कुछ भी नहीं करना है। तो आप यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन पे अगर इनके पढ़ोगे तो उन्होंने सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से बताया। देखो ये मैक्सिमाइज हो गया, it should not happen like that, but चलो ठीक है, अभी के लिए we can cope up with it. The thing is कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इन्होंने पूरा बताया कि किस तरह से आप परसिस्टेंट स्टोरेज को क्रिएट कर सकते हो। तो उन्होंने बताया है कि किस तरह से आप अपने डॉक्यूमेंट्स को, वाईफाई पासवर्ड को या कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप चाहते हो कि वो परसिस्टेंटली रहें आपके स्टोरेज में, उसको आप कैसे कर सकते हो। तो आपको simply create the persistent storage पे जाना है। फिर उन्होंने पूरा स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है कि कैसे आप ये कर सकते हो। तो यहाँ पे आप पूरा डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। अभी हमारे केस में नहीं हो रहा है, कंटिन्यू बटन नहीं आ रहा है because we are using virtual machine. आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, आप अपना पैराफ्रेज अगेन पासवर्ड डालोगे and once you will do that आपके सामने एक परसिस्टेंट स्टोरेज क्रिएट हो जाएगा। ओके, और वो परसिस्टेंट स्टोरेज आपको यहाँ पे दिखेगा। प्लेसेस में ही आप देखोगे कि परसिस्टेंट स्टोरेज करके एक फोल्डर बन जाएगा, परसिस्टेंस करके, परसिस्टेंट करके या फिर जो भी आप नाम दे रहे हो वो फिर आपको यहाँ पे दिखने लगेगा। और फिर वहाँ पे आप जो भी फाइल्स एंड फोल्डर्स या फिर जो भी चीज़ें आप इंस्टॉल करोगे, जो भी चीज़ें आप यूज़ करोगे, वो हमेशा के लिए उसमें रहेंगी जब तक आप चाहोगे। तो जब भी कोई आप अपने टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम को ओपन करोगे तो अगेन वो फिर एक पासवर्ड मांगेगा if you want to use the persistent storage, और अगर आप उसका पासवर्ड सही दे दोगे तो you will be able to use that persistent storage. Okay, तो आप देख सकते हो इन्होंने उसके बारे में ही बताया है, unlocking and using the persistent storage. So I have tried this, this works very nice. तो ये आप देख रहे हो इन्होंने बताया कि when starting Tails the persistent storage section, आपको बताना पड़ेगा अपना password. Once you will enter your password, आपके सामने वो फोल्डर फिर से आ जाएगा यहाँ पे प्लेसेस में, and you can access that particular persistent storage, जहाँ पे आपका जो डेटा होगा वो परमानेंटली स्टोर हो जाएगा। ठीक है, और इंक्रिप्टेड फॉर्मेट में होगा, तो don't worry about it, but yes it will get permanently stored there. तो इससे क्या होगा कि आपको बार बार टॉर से कनेक्ट करना है या फिर कोई एप्लीकेशन है जो आपने इंस्टॉल किया, आप चाहते हो कि यार वो डिलीट ना हो, बट ऐसा आपको करना नहीं चाहिए बिकॉज एप्लीकेशन हो सकता है करप्टेड हो, तब आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि बार बार आप जब भी operate Tails operating system run करोगे, परसिस्टेंट स्टोरेज एक्सेस करोगे, तो वो एप्लीकेशन रन करोगे, तो it might be a problem thing for you. It you should do it according to your like अपने रिस्क पे, मतलब कि आपको पता होना चाहिए कि आप क्या कर रहे हो, then only you should do that. Okay, and this is how you can use persistent storage in Tails. तो हम लोगों ने ये चीज़ तो समझ ली है कि हम लोग जब भी अपने टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई भी चीज़ करते हैं तो वो टॉर नेटवर्क के थ्रू ही होती है। मतलब यहाँ पे चाहे मैं कोई एप्लीकेशन रन करूँ, कुछ भी एप्लीकेशन रन करूँ, चाहे मेरा टॉर ब्राउज़र हो, डेफिनेटली टॉर ब्राउज़र है तो वो टॉर कनेक्शन ही का यूज़ करेगा। मतलब कुछ भी मैं जो भी टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम में कर रहा हूँ वो सबका सब किससे होके जा रहा है, वो टॉर नेटवर्क के थ्रू होते हुए जा रहा है। बट देयर आर चांसेस कि जब आप टॉर नेटवर्क का यूज़ ना करना चाहो, तो उन चांसेस के लिए ही हमें टेल्स ने, अगर आप यहाँ पे आओगे बेसिकली internet पे, तो internet पे सेक्शन पे जाने के बाद आपको एक और ऑप्शन दिखेगा जिसे वो कहता है unsafe browser. Now this unsafe browser is a browser जो कि आपके टॉर नेटवर्क का यूज़ नहीं करता है, और इसीलिए आप देखो कि जैसे ही मैंने इसको ओपन किया मेरे पास एरर आने लगा, मतलब एरर एज इन की वार्निंग आने लगी, this browser is not anonymous because this is just like your normal browser. जैसे आप क्रोम चलाते हो, जैसे आप ब्रेव लेट से, ठीक है, ब्रेव थोड़ा बहुत प्राइवेसी ओरिएंटेड है, बट चलो ब्रेव हो गया, क्रोम हो गया, या फिर uh, जो आपका माइक्रोसॉफ्ट का ब्राउज़र होता है, पता इंटरनेट एक्सप्लोरर तो डेड हो गया, मतलब कि और जो ब्राउज़र है उनका मुझे तो पता भी नहीं, नाम याद नहीं है। द पॉइंट इज़ ये सारे जो ब्राउज़र्स होते हैं आपके, ये सब क्या होते हैं, ये सब आपके पब्लिक ब्राउज़र ब्राउज़र्स हैं जो कि आपकी anonymity और प्राइवेसी का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते।
अब हो सकता है आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आए कि यार ऐसा किया क्यों? तो बेसिकली ये इसलिए किया गया ताकि आप कैप्टिव पोर्टल्स को, जैसे कि अगर आप मान लो एयरपोर्ट पे हो, होटल में हो, लाइब्रेरी में हो और आप वहाँ के वाईफाई को यूज़ करना चाहते हो, राइट? तो आप देख रहे हो ना, इन्होंने एक डायलॉग बॉक्स के थ्रू दिखाया भी है कि जब भी हम लोग कहीं जाते हैं तो हमारे पास ये ऑप्शंस होते हैं फ्री वाई वाईफाई हॉटस्पॉट के, और अगर हम वो को यूज़ करना चाहते हैं तब वो टॉर के थ्रू पॉसिबल नहीं होता है। तो it's written there that Tails can not connect to the Tor network when the internet connection is initially blocked by captive portal. तो वहाँ पे आप टॉर नेटवर्क का यूज़ नहीं कर पाओगे और इसीलिए ये अनसेफ ब्राउज़र का आपको फीचर दिया गया है। तो let's say if you want to use it for example internet for some reason using your Tails operating system, तो आप इसके थ्रू यहाँ पे कर सकते हो। तो this will work just like your normal browser, जहाँ पे आप अपना कोई भी एड्रेस डालोगे and it will start working. ठीक है, तो गूगल चाहे जो भी चीज़ें अभी तक आप लेट्स से हो सकता था क्रोम में यूज़ कर रहे थे और ब्रेव यूज़ कर रहे थे, कुछ भी यूज़ कर रहे थे अभी तक, for example for browsing it you can use same Uh, you, you can use the same functionality in this unsafe browser as well. But again, remember, it is an unsafe, it will not keep you anonymous. Okay? तो अब हमारे पास टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम पूरी तरीके से रेडी है और ये ऑपरेटिंग सिस्टम अब सब तरह से एक तरह से सिक्योर है, बिकॉज डेफिनेटली अभी हम लोग वी एम वेयर यूज़ कर रहे हैं तो इतना भी सिक्योर नहीं है, बट हाँ अभी के लिए हमारे पास टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसके थ्रू हम लोग अब कोई भी चीज़ जब सर्च करेंगे तो वो टॉर नेटवर्क के थ्रू होते हुए जाएगी, तो हम लोग अपनी प्राइवेसी और anonymity के लिए सिक्योर हैं। अब हम यहाँ पे क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं, तो मैंने आपको दिखाया था कि जब मैंने टॉर ब्राउज़र वहाँ पे आपको एक बार जब पहले हम लोगों ने इससे पहले वाला सेक्शन देखा था जहाँ पे मैंने आपको टॉर ब्राउज़र यूज़ करना सिखाया था, तो वहाँ पे मैंने आपको दिखाया था कि हम लोग वहाँ पे वेबसाइट्स को एक्सेस कर रहे थे। तो अब हो सकता है आपके मन में ये क्वेश्चन हो कि यार ठीक है आपने कुछ पर्टिकुलर वेबसाइट्स तो दिखाई, बट लेट्स से मैं अगर Dark Web पे आ भी गया तो मैं Dark Web पे करूँगा क्या और मैं क्या सर्च करूँ वहाँ पे। फॉर एग्जाम्पल आप मन में हो सकता है आपको कि यार गूगल पे तो सब कुछ दिखता है, इस पर मैं क्या कर सकता हूँ। तो यार देखो Dark Web पे भी बहुत सारी यूज़फुल चीज़ें होती हैं, बहुत सारी यूज़फुल डॉक्यूमेंटेशंस होते हैं, बहुत सारी यूज़फुल आपके पास यू नो आर्टिकल्स होते हैं जो कि पब्लिकली अवेलेबल नहीं होते, बहुत सारे ऐसे रिसर्च पेपर्स होते हैं जो पब्लिकली अवेलेबल नहीं होते, वो Dark Web पे आपको दिख जाते हैं due to the privacy and due to the censorship reasons. तो आप उस तरह के आर्टिकल्स पढ़ सकते हो। आपको और डीप थोड़ी नॉलेज लेनी है यार, हैकर्स कैसे वर्क करते हैं, सिक्योरिटी कैसे वर्क करती है, तो इस तरह की चीज़ों को भी आप Dark Web पे कर सकते हो। Now in order to do that आपके मन में होगा कि तो इन सारी वेबसाइट्स के बारे में पता कैसे चलेगा, तो इसके लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि Dark Web पे भी आपको मिल जाता है रेडिट, ठीक है, तो रेडिट आपने हो सकता है यूज़ किया हो, तो यहाँ पे मैं डालूंगा रेडिट। अब रेडिट की अपनी एक स्पेशल वो होती है पेज है जहाँ पे वो Dark Web के बारे में बात करते हैं। अब देखो ये dot com U R L है, तो ये गूगल डॉट कॉम पे भी आपके वर्क करेगा विदाउट एनी डाउट। तो रेडिट डॉट कॉम पे आप जाके Dark Web से रिलेटेड, ओके ये मैंने Okay, तो they are saying that it is banned now. Okay, dark web is banned I think. Let's try for deep web then. So आप देख सकते हो कि deep dark web को इन्होंने बैन कर दिया है। Let's try for then deep web. I think this might be working. तो deep web कह लो, Dark web कह लो, dark web is more I think in a wrong way dark कहा जाता है, बट deep web कह लोगे तो deep web में अगर आप आओगे तो आपको चीज़ें यहाँ पे दिख जाएंगी। तो आप देख सकते हो कि research papers on deep web और first time entering to be like, so this is all about deep web. तो यहाँ से आपको बहुत तरह की इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। तो जैसे आप देख लो dark deep web without Tor, तो मतलब यहाँ पे आप अपने खुद से क्वेश्चंस पूछ सकते हो और वहाँ पे आपको इसके आंसर्स मिल सकते हैं। तो अगर आपको किसी पर्टिकुलर वेबसाइट के बारे में सर्च करना है तो यू कैन डू दैट. तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे जान सकते हो। अब देखो यहाँ पे दिख के भी आ रहा है कि इसका डॉट ओनियन भी अवेलेबल है। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो डॉट ओनियन जो पर्टिकुलर डोमेन होगा ये सिर्फ और सिर्फ टॉर नेटवर्क पे ही अवेलेबल होगा। तो ये जो गूगल वाले हैं, डॉट कॉम वाले हैं, वो उसको एक्सेस नहीं कर पाएंगे। Now you can definitely again look for this. So आप देख सकते हो research papers on deep web. तो यहाँ पे वही कह रहा है कि अगर आपको रिसर्च पेपर ढूंढने हैं deep web पे तो आप कैसे कर सकते हो, तो you can find that as well here, right. तो ये वो आई थिंक ये ऐसे रिसर्च पेपर्स की बात करें जो आपको गूगल या फिर याहू पे नहीं मिलेंगे, बट वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। And people are replying to this particular post जिसके बारे में आप पढ़ सकते हो। And if you want to search for any content you can do like this. In the same way we have the Wikipedia, like जैसे हमारे, अ, गूगल पे है वैसे ही हमारे Dark Web पे या deep web पे भी ऐसा होता है। तो जैसे मैं अगर यहाँ पे लिखूंगा हिडन विकी, तो this is one of the popular websites जिसका यूज़ किया जाता है। But again you have to be totally, अब देखो यहाँ पे जब मैं हिडन विकी पे जाऊँगा तो यहाँ पे सारी चीज़ें सब अच्छी नहीं होंगी, I will be very honest. यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें उल्टी सीधी भी होंगी, but again you have to find out कि आपके काम की चीज़ क्या है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि उन्होंने बहुत सारी लिंक्स आपको प्रोवाइड कर दी हैं, बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड की हुई हैं हिडन विकी ने। But again as I said you have to be totally sure पहले आप क्या क्लिक कर रहे हो, एंड इस पर आपको कुछ उल्टी सीधी चीज़ें भी देखेंगी, तो be aware about that as well, ठीक है। तो या this is the thing with deep web और dark web. Okay, so this is hidden wiki. And in the same way you can again search for search engine में आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो भी आपको सर्च करना है, लेट्स से आपको सर्च करना है about bitcoin for example, let's say just an example, so इस तरह की इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पे आराम से दिख जाएगी। डेफिनेटली अब यहाँ पे आप देखोगे डॉट कॉम वाली चीज़ें दिख रही हैं, but if you will use the dot onion notation तो चांसेस आर वेरी है तो वो आपको ये सब डॉट कॉम वाले थोड़े कम दिखें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और वहाँ पे बात करेंगे कि किस तरह से हम लोग अपने लिए anonymity क्रिएट कर सकते हैं when it comes to email ID. चलिए तो आइए बात करते हैं anonymity और प्राइवेसी की when it comes to communication. तो यहाँ पे हम लोग दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे हम लोग ईमेल्स के बारे में बात करेंगे जो कि हम लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में काफ़ी यूज़ करते हैं ईमेल्स, राइट। तो इनको किस तरह से हम लोग ज़्यादा प्राइवेट, ज़्यादा सिक्योर बना सकते हैं। और फिर हम लोग बात करेंगे इंस्टेंट मैसेजिंग के बारे में कि किस तरह से इंस्टेंट मैसेजिंग को हम ज़्यादा प्राइवेट और सिक्योर बना सकते हैं, क्योंकि अभी हम लोग व्हाट्सएप यूज़ करते हैं, अभी हम लोग इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं, and trust me these are not private messaging मीडियम्स, तो हम लोग यहाँ पे ये भी समझेंगे कि किस तरह से प्राइवेसी और anonymity को यूज़ किया जा सकता है when it comes to instant messaging as well. तो ये बात करते हैं ईमेल के पहले बारे में। तो ईमेल के बारे में जब हम बात करेंगे तो हम लोग बहुत सारे मेथड्स देखेंगे जिसके थ्रू हम लोग anonymity और प्राइवेसी को इंश्योर कर सकते हैं। जैसे पहला मेथड है फेक ईमेल्स को जनरेट करना कि यार चलो मैं एक फेक ईमेल आईडी बनाता हूँ, तो इसके भी कुछ ड्रॉबैक्स होते हैं, उसके बारे में भी आपके साथ डिस्कस करूँगा। फिर हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से हम लोग टेम्प्रेरी ईमेल अकाउंट्स बना सकते हैं, मतलब कि ऐसे ईमेल अकाउंट्स जो कि कुछ टाइम तक के लिए वैलिड होंगे और कुछ टाइम बाद ही वो डिसअपियर हो जाएंगे। Then we will talk about privacy focused email providers, मतलब ऐसे भी ईमेल प्रोवाइडर्स हैं जो कि प्राइवेसी की थोड़ी रिस्पेक्ट करते हैं। अब हम जीमेल की अगर बात करें, हम अगर याहू की बात करें, तो वो हमारी प्राइवेसी की कोई लेना देना नहीं है। वो हमारे ईमेल्स को पढ़ते हैं, वो हमारे सब कुछ, मतलब हमें एड्स भेजते हैं, उसी की बेसिस पे सब कुछ करते हैं। But we will talk about privacy focus email providers जो कि हमें प्राइवेसी प्रोवाइड कराते हैं। And then we will talk about ऐसे ईमेल प्रोवाइडर्स जो कि आपको dark net की फैसिलिटी भी प्रोवाइड कराते हैं, प्लस आपको जो रेगुलर internet है उसकी भी फैसिलिटी प्रोवाइड कराते हैं। तो ये बहुत सारे वेज हैं, I know, मैं सारे वेज आपको दिखाऊंगा, सारे तरीके की जो कंपनीज हैं, सारे तरह के जो मेथड्स हैं, टूल्स हैं, मैं आपको सबके सब शो करूंगा। बट एक चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आते जाओगे, प्राइवेसी और anonymity और भी ज़्यादा ताकतवर होती जाएगी या फिर ज़्यादा इंक्रीज होती जाएगी। मतलब कि ये सबसे कम प्राइवेट और anonymity वाला तरीका है, फिर ये उससे ज़्यादा है, फिर ये उससे ज़्यादा है, और ये सबसे ज़्यादा माना जाएगा। बट अगेन ये डिपेंड करता है कि आपका रिस्क मॉडल कैसा है। आप मतलब आप डेफिनेटली तो आप हो सकता है कि यार आप जर्नल जर्नलिस्ट ना हो, राइट, और आप कोई गवर्नमेंट एजेंसी से ना हो, तो इस पर्टिकुलर केस में आपको you do not need to go for such a high level. Let's say dark net email providers आपके लिए हो सकता है प्राइवेसी फोकस ईमेल प्रोवाइडर्स ही बढ़िया हो, या फिर हो सकता है कि आप कुछ छोटी मोटी चीज़ें कर रहे हो और उसके लिए टेम्प्रेरी ईमेल अकाउंट्स भी बहुत बढ़िया तरीका है। ये तो मैं तब भी इतना सजेस्ट नहीं करूँगा, but yeah these are some good options. तो चलिए इन सब के बारे में बात करते हैं। तो जनरली जब भी हम लोग ईमेल अकाउंट बनाते हैं तो वहाँ पे हम अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और भी जो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है, हमारी डेट ऑफ बर्थ, हम कहाँ काम करते हैं, इस तरह की जो कुछ चीज़ें होती है वो हमें प्रोवाइड करनी पड़ती है जब भी हम कोई मेल बनाते हैं। लेट्स से वो गूगल हो, याहू हो, कुछ भी हो, जितनी भी सेंट्रलाइज एंटिटीज़ हैं वहाँ पे हमें कुछ इन्फॉर्मेशन देनी होती है। और the thing with this is कि अब ये उस पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन से हमें ट्रैक कर सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि अगर आप जीमेल यूज़ करते हो या कुछ भी यूज़ करते हो, so they can track you कि आप जीमेल में क्या कर रहे हो, तो आपको उसी तरह के एड्स आने लगते हैं, राइट। तो यहाँ पे एक ऑप्शन तो ये है कि आप यहाँ पे कुछ रैंडम नेम लिख लो अपना कि यार मैं अपना नाम यहाँ पे, लेट्स से मेरा नाम क्षितिज है, मैं क्षितिज नाम से नहीं कुछ you you let's say you you ऐसे ही कुछ मैं उल्टी सीधे नाम से एक ईमेल आईडी बना लूँगा और अब मैं उसी ईमेल आईडी की यूज़ करूँगा। Now you might say कि हाँ इससे क्या है ना कि हमारी प्राइवेसी भी बची रहेगी और anonymity भी मिल गई, क्योंकि अब वो हमें ट्रैक नहीं कर सकते बिकॉज उनको पता ही नहीं कि हम कौन है, हमने तो नाम अपना डाला ही नहीं है।
बट द थिंग इज़ कि स्टिल ये लोग आपको ट्रैक कर सकते हैं on the basis of your behaviour, कि आप किस तरह का ईमेल करते हो, किस तरह की ईमेल्स आपके पास आते हैं, because you are still using their server, right. एक तरह से जो जीमेल है, जो भी ये चीज़ें आप यूज़ करते हो, ये सब तो गूगल के सर्वर पे ही हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपको ट्रेस अभी भी कर सकते हैं। तो अब इस तरह की चीज़ों से बचने का क्या तरीका है, because this is not going to work. अगर आप यहाँ पे फेक ईमेल आईडी बना लेते हो और एक फेक ईमेल नेम से कुछ बना लेते हो तो it is not going to work, because again they are tracing you. Definitely बाहर की दुनिया में आपको कोई ना ट्रेस कर रहा हो, but these people can still find you, these people can still know you, क्या आप कहाँ पे बिलोंग करते हो, क्या आईपी एड्रेस है, सब कुछ आपके बारे में ये जान सकते हैं। Now we have some website जिसके थ्रू हम लोग टेम्परेरी मेल बना सकते हैं। जैसे एक टेम्प मेल करके वेबसाइट होती है, आपको मैं दिखाता हूँ। Now this is a dot com one, तो आप ये गूगल पे भी डेफिनेटली यूज़ कर सकते थे, but let me show you this. तो आप देखोगे ये टेम्प ईमेल करके है। तो जनरली क्या होता है कि जब भी हम किसी पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाते हैं तो वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि आप यार अपना ईमेल आईडी दो, तभी हम आपको वेरीफाई करेंगे, and then only we will provide you the access of our website. तो इंस्टेड ऑफ इट ये टेम्परेरी मेल आपको क्या प्रोवाइड करता है, कहता है कि यार हम आपको कुछ फेक ईमेल देंगे। अब डेफिनेटली ये पूरे टाइम के लिए नहीं रहेगा, आप देख सकते हो ये सिर्फ एक घंटे तक के लिए रहेगा और हमें एक घंटे के लिए ही चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मैं किसी पर्टिकुलर सर्विस को यूज़ करना चाहता हूँ जस्ट फॉर टेस्टिंग, और फिर बस मैं जानना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ कि वो वेबसाइट क्या है, तो instead of providing my real email मैं ये फेक ईमेल प्रोवाइड कर दूंगा और वो ईमेल वहाँ पे डाल दूंगा। तो जब भी मुझे कोई ईमेल आएगा तो वो मैं यहाँ पे रिसीव करूँगा, तो मैं यहाँ से उसको वेरीफाई वेरीफाई भी कर दूंगा, तो उनका भी काम बन गया, मेरा भी काम बन गया, because now they are not tracking me. तो जैसे कि अगर आपको दिखाऊं ये चीज़ कैसे वर्क करती है, यहाँ पे मैं दूसरा ओपन कर लेता हूँ, and this is only valid for one hour, तो वन आवर के बाद ये वैलिड नहीं रहेगा, remember this. Okay, so okay, तो I think I am having the same address, ठीक है, नो इश्यूज। तो ऐसा करता हूँ मैं इस ईमेल एड्रेस से अपने को इस पर कुछ मेल भेजता हूँ, राइट। एंड आप देखोगे कि मैंने अपनी ईमेल आईडी से, गूगल की ईमेल आईडी से इस पर एक वेरिफिकेशन के लिए मेल भेजा। जनरली जैसे हम लोग को वेरिफिकेशन मेल आता है, और अगर मैं अब इसे ओपन करूंगा तो मेरे पास मेरा वेरिफिकेशन मेल होगा। तो ये this is the my verification mail, और आप देख सकते हो उसका कंटेंट है test mail. Okay, so this is how we can use this temporary email. Definitely ये आप ईमेल सेंड करने के लिए नहीं यूज़ कर सकते, बिकॉज अभी हमें सेंड नहीं करना है, अभी हमें सिर्फ रिसीव करना है। तो रिसीव करने के लिए मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, जिसके थ्रू अब मुझे कोई ट्रैक नहीं कर सकता, मुझे कोई पकड़ नहीं सकता कि यार किसने ये वेरिफिकेशन करा है। So they will not be able to track me. इसी तरह से एक और वेबसाइट है by the name of Gorilla Mail, ठीक है, मैं ये भी आपको दिखाता हूँ। सो ये आपको जिस तरह से आप ईमेल को सिर्फ रिसीव ही नहीं, यहाँ पे आप रिसीव भी कर सकते हो और सेंड भी कर सकते हो। But again this is also only available till one hour, I think ये कहीं लिखा होगा, I am not seeing it. अब बात करते हैं मेल प्रोवाइड ईमेल प्रोवाइडर्स के बारे में। तो जैसे प्रोटॉन मेल एक है, वो बहुत ही बढ़िया सर्विस आपको प्रोवाइड करते हैं, जिसमें कि आपको privacy oriented mails email ID मिलती है। तो आप देखोगे ये काफ़ी ज़्यादा इंक्रिप्टेड फॉर्मेट में आपको मेल्स दे रहे हैं, ये आपको ट्रैक नहीं कर रहे होते हैं, so they are very secure. तो आप इनको यूज़ कर सकते हो, फ्री अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। डेफिनेटली इसकी प्राइसिंग भी है, जैसे आप देखोगे तो और बहुत ईजी टू यूज़ है, ऐसा मैं समझना कि बहुत टिपिकल यूज़ है। It's a very easy to use tool, आप आराम से कर सकते हो। एंड इसकी चार्ज आप देखोगे तो ये ट्वेल्व यूरोस पर मंथ दिखा रहा है and definitely they are going to provide you so many different things. Fifteen email address, मैं यहाँ पे स्पॉन्सर नहीं कर रहा हूँ, पहले ही बता दूँ, ये मत समझना कि मैं स्पॉन्सर कर रहा हूँ, बट देख सकते हो कि कस्टम ईमेल डोमेन्स मिल रहे हैं। तो और पूरी सबसे अच्छी बात है कि प्राइवेसी ओरिएंटेड है। और आप देख सकते हो कि और भी चीज़ें इसमें हैं, मैंने कभी इसका पेड प्लान तो नहीं यूज़ किया है, but thing is you can see so many different things are there in twelve nine nine euros और आप इसका यूज़ कर सकते हो। एंड इट्स टोटली सिक्योर, बहुत ही सिंपल होता है, बस आपको जाना है, you have to simply create an account और बहुत ही स्मूथ सा इंटरफेस आपको मिलेगा, जैसे क्रिएट अ फ्री अकाउंट। और ठीक है, मैं create a free account, I think मुझे क्यों नहीं दे रहा, तो आप देख रहे हो ये, तो यहाँ पे देख रहे हो एक थ्री यूरोस पर मंथ का भी प्लान है जहाँ पे आपको कुछ लिमिटेड चीज़ें मिल रही हैं and this is the free plan. और फ्री प्लान में आप देख रहे हो one fifty messages per day, I think this is good. एक नॉर्मल यूज़र कितना ही करता है, और अप टू वन जी बी का आपको स्टोरेज दे रहे हैं, सब कुछ दे ही रहे हैं, राइट। और सबसे अच्छी बात है कि प्राइवेसी ओरिएंटेड, राइट, तो जिसके लिए हम लोग ये कोर्स कर रहे हैं, तो I can simply sign up to it. आप देख रहे हो इन्होंने तुरंत बता दिया ओनियन भी अवेलेबल है, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। So I think I should be okay, I think मैंने मिस कर दिया है। uh, तो इनका ओनियन वर्जन भी अवेलेबल है क्योंकि आप इसे dark net पे भी यूज़ कर सकते हो और रेगुलर नेट पे भी यूज़ कर सकते हो। ओके, यहाँ पे आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो and it's a very simple process. तो मैं यार अकाउंट तो नहीं क्रिएट करूँगा, आई होप यू अंडरस्टैंड कि आप यहाँ से क्या कर सकते हो, सब कुछ हो जाएगा इससे। द ओनली थिंग इज कि ये ज़्यादा प्राइवेट रहेगा, बस ये चीज़ है, ठीक है। मतलब जैसे आप जीमेल पे सारी चीज़ें करते थे वैसे ही इंटरफेस आपको यहाँ पे भी मिलेगा। You can create an account and you can start using it. Okay, are called privacy oriented email providers. और इसके भी इस तरह के और भी होते हैं, मैंने ये चुना क्योंकि वन ऑफ द फेमस है ये, और इसके आप भी खुद भी रिसर्च कर लो, मैं ये नहीं कह रहा कि आपको ये यूज़ करना है। There are other privacy oriented email addresses as email providers as well where you can which you can opt for. Okay, तो ये है हमारा dark net का ईमेल प्रोवाइडर। तो बेसिकली ये सिर्फ और सिर्फ dark net पे ही वर्क करता है, मतलब इसमें जो भी डॉट ऑनियन के डोमेन्स होते हैं सिर्फ आप उसी पे ईमेल भेज सकते हो। यहाँ पे आप जीमेल पे ईमेल नहीं भेज सकते, याहू पे मेल नहीं भेज सकते। और ये सबसे ज़्यादा सिक्योर है क्योंकि ये सिर्फ dark net पे है, राइट। सीधी सी बात है, आप जितना ज़्यादा एरिया कम करते जाओगे उतना ज़्यादा आप सिक्योर होते जाओगे। जैसे कि आप एक रूम में अपने आप को पूरी तरह से बंद कर लो। I know it's a very <laughs> अलग तरह की टर्मिनोलॉजी यूज़ कर ली, लोग हो गया घोट के मारना चाहते हो, ऐसा ही नहीं था। द पॉइंट इज कि मतलब कि ये ज़्यादा सिक्योर है। And if I will go to simply just sign up, तो आप देखोगे बहुत ही सिंपल सा साइन अप प्रोसेस है यहाँ पे। ओके, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करूँगा। ओके, ये पूरी वेबसाइट दिख नहीं रही है मुझे क्योंकि आ, पूरी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये सिंपल सा साइन अप प्रोसेस है। I need to have my user name, तो let's say I have my user name for example, let's say Jack Sparrow, ठीक है, स्पैरो, और पासवर्ड मैं अपना कुछ ले लेता हूँ। और फिर यहाँ पे captcha, I think Y H O Z G, right, and I hoping कि ये सही है। And I will simply Will send you are, ठीक है अभी के लिए छोड़ देते हैं, अभी के लिए बस submit. So now it's saying my captcha is incorrect. I think that's Y or G. It's Y or G. Let's have G again. So after the so much hustles, क्योंकि कैप्चा सॉल्व नहीं होता अब, मगर अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। So now I need to enter my email ID and this is the domain, right? Remember this, this is the domain. और मैं यहाँ पे ईमेल आईडी डालूंगा अपनी, मतलब, अ, जो भी, अ, मेरा वो है यूज़र नेम, तो वो था जॉ Jack unique me something like this था, और ये मेरा पासवर्ड, और मैंने किया login. And you can see कि अब मेरे पास, मेरे पास ईमेल एड्रेसेस आ गए हैं और मेरे पास कई सारी ईमेल एड्रेसेस आए हैं। तो आप देखो कि ये वही कॉन्सेप्ट है जो अगर आपने ब्लॉकचेन पढ़ा हो आप लोगों ने, तो मेटामास्क एक वॉलेट होता है, उस वॉलेट में भी आपके पास मल्टीपल वॉलेट एड्रेसेस होते हैं। ठीक उसी तरह से इन्होंने मल्टीपल ईमेल एड्रेस, एड्रेसेस दिए हुए हैं मुझे। और उसके बाद मैं पासवर्ड चेंज करना चाहूँ पब्लिक की, और भी बहुत सारी चीज़ें आप सिक्योरिटी लेवल पे दी हैं। और अब अगर मैं चाहूँ for example let's say submit and let's go to the services, web mail, okay okay I think ये अभी वेबसाइट वर्क नहीं कर रही क्योंकि मैंने इसे ट्राई किया, this URL is not working. तो मैंने और भी यहाँ पे Dark Web की जो भी मेल प्रोवाइडर्स थे मैंने उनको सर्च किया, तो टॉप फाइव में बेसिकली टॉर बॉक्स सेकंड में था, इसलिए मैंने इसको ट्राई करने की कोशिश की, but I am not sure कि ये भी वर्क क्यों नहीं कर रहा है। फोर जीरो फोर एरर आ रहा है, बट आई थिंक सर्विसेज में they have provided it. I think अभी वो डाउन चल रहा है, maybe the reason might be that only, so no issues. जब ये ओपन हो जाएगा we will again try it, but for now let me tell you again, this is again a very simple service जहाँ पे जैसे अभी तक आप जीमेल पे ईमेल्स भेजते थे, वैसे आप वेब मेल का यूज़ करके यहाँ पे भेजोगे या फिर टॉर बॉक्स ऑब्वियसली यूज़ करके भेजोगे। बस ये रहेगा कि वहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ डॉट ऑनियन वाले ही, जो भी मतलब डॉट ऑनियन के मेल प्रोवाइडर्स होंगे, सिर्फ आप वहीं पे मेल भेज पाओगे, डॉट जी मेल इन सब पे मेल नहीं भेज पाओगे, तो ये आपको याद रखना है। देन वी हैव अदर, अगर आप देखोगे इस लिस्ट में और भी हैं, जैसे कि बिट मैसेज है, मेल टू टॉर है, then we have this, so you can see there these are the top five. Again आपको अपनी रिसर्च करनी चाहिए। तो जैसे कि मैंने कहा कि आपको सब कुछ मिलेगा if you will search on the dark web या फिर deep web, तो यहाँ पे आपको सब कुछ पता चलता है। तो ये यहाँ पे लिखा भी है freedom hacker dot net, I think this is a website which is helping hackers. तो यू कैन देख सकते हो आप कि हैकर्स ग्रुप है, चाइनीज हैकर्स, रशियन हैकर्स, या there are so much things going on on deep web right now. Let's okay, एक बार ट्राई करते हैं शायद ये वाला। So this is also free to our friendly privacy email provider. I, I, okay, I will con-, like I will advise you to try by yourself. I hope मैंने पूरी लिस्ट आपको दे ही दी है, मैं इसकी लिंक आपके साथ शेयर कर दूंगा so that you can also refer the other email providers as well. तो हम लोगों ने कम्युनिकेशन में ईमेल की बात कर ली थी, अब बात हम लोग करेंगे इंस्टेंट, इंस्टेंट मैसेजिंग की।
तो जैसे कि ईमेल हम लोग रेगुलर बेसिस पे भेजते ही हैं, उसी तरह से हम लोग मैसेजिंग भी बहुत करते हैं, राइट? अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने कलीग्स के साथ बहुत सारी हम लोग मैसेजिंग्स करते हैं। बट द थिंग इज़ कि हम जो मैसेजिंग करते हैं वो अगेन ना तो प्राइवेट होती है ना एनोनिमस होती है। डेफिनेटली बहुत सारी कंपनीज क्लेम करती हैं, हम इंक्रिप्शन यूज़ करते हैं, एंड टू एंड इंक्रिप्शन यूज़ करते हैं, सब यूज़ करते हैं। But again we also know कि ऐसा नहीं होता है, क्योंकि हमारी कन्वर्सेशन हम कई बार जो भी अपने फ्रेंड से बात कर रहे होते हैं वो कन्वर्सेशन से ही हमें एड्स दिखना शुरू हो जाते हैं। एंड this is the proof कि जो हम लोगों ने कन्वर्सेशन अपने व्हाट्सएप पे या फिर अपने जीमेल पे या कहीं पे भी की थी वो कहीं ना कहीं लीक हो रही है, तभी हमें एड्स दिख रहे हैं उस पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड। तो अब हम लोग जिस सर्विस के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है जैबर, या फिर आप कह सकते हो XMPP प्रोटोकॉल। तो ये वो प्रोटोकॉल है जो कि आपको इंस्टेंट मैसेजिंग की पूरी पूरी सुविधा देता है। इंस्टेंट मैसेजिंग से लेकर और भी बहुत सारी चीज़ें देता है, बट इंस्टेंट मैसेजिंग जैसे आप व्हाट्सएप पे करते हो वैसे आप यहाँ पे भी कर सकते हो। और ये पूरी तरह से ओपन है, मतलब ओपन सोर्स है, ज़ोर नेटवर्क का यूज़ करता है, तो पूरी तरह से सिक्योर भी है। तो XMPP stands for extensible messaging and presence protocol, तो इसका फुल फॉर्म है। It is a communication protocol use for real time exchange of messages and present presence information, primarily designed for instant messaging, chat and online presence tracking. XMPP is open, जैसे कि मैंने कहा ये ओपन सोर्स है, आप इसे कोड को रीड कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। ये टॉर नेटवर्क का यूज़ करता है, तो again you can trust on that. And ये एक्सटेंसिबल है, widely use for various application beyond just instant messaging. और भी चीज़ों के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हो, like IoT communication, collaborative tools, मतलब कि एक तरह से एक social media platform kind of a चीज़ ही है ये। बट हाँ, ये उतना ज़्यादा आपको यूआई एक्सपीरियंस इसका उतना अच्छा ना लगे हो सकता है, but yes it will give you each and everything that you require in order to communicate with your friend. अब ये वर्क कैसे करता है इसको भी समझ लेते हैं। तो बेसिकली XMPP का भी एक सर्वर होता है। अब ये सर्वर आप चाहे तो टॉर नेटवर्क के अंदर का यूज़ करो, चाहे तो आप टॉर नेटवर्क के बाहर का सर्वर यूज़ करो, मतलब आप कोई भी सर्वर यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, चाहे वो टॉर नेटवर्क के अंदर का हो या फिर XMPP server Tor network के बाहर का हो। अगर वो बाहर का है तो डेफिनेटली आपका जो ट्रैफिक है वो कहीं ना कहीं बाहर जाएगा। सो इन बेटर टर्म्स हम लोग क्या कर सकते हैं, XMPP सर्वर जो होता है उसका हम लोग इंटरनल वर्जन, मतलब कि एक अनियन सर्विस वाला जो हमारा XMPP सर्वर है उसका यूज़ कर सकते हैं, ताकि हमारा जो भी कम्युनिकेशन है वो with in the Tor network ही रहे। तो हम लोग दोनों मेथड्स देखेंगे, किस तरह से हम लोग बाहर वाले XMPP सर्वर्स के थ्रू भी कम्युनिकेशन कर सकते हैं और किस तरह से हम लोग इंटरनल टॉर नेटवर्क वाले XMPP सर्वर के थ्रू भी कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो चलिए समझते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप लोग आओगे तो ये है XMPP सर्वर्स, ठीक है, तो Tor with Tor hidden services, और आप यहाँ पे देख सकते हो these are the list of XMPP servers. अब इसमें से हमें कौन सा चूज़ करना है, इसमें से हमें ऐसा चूज़ करना है जिसमें कि जो ये XCAP कंप्लाइंस है वो एक्सीलेंट हो, ठीक है, पहली चीज़ तो ये, मतलब कि वो बेस्ट रहेगा, और यहाँ पे भी उसका जो ग्रेड हो वो ए हो। तो अगर आप देखो कि ग्रेड तो सभी का है और यहाँ पे एक्सीलेंट कुछ शुरू के हैं और नीचे के भी कुछ एक्सीलेंट दिखेंगे।
एंड uh, मैं अपने लिए यहाँ पे चूज़ करने वाला हूँ P pi M U X dot D because कभी कभी क्या होता है कि इन सबको क्लोज़ भी कर दिया जाता है because of the extra traffic या फिर स्पैमिंग होने लगती है तो वहाँ पे इन सबको क्लोज़ भी कर दिया जाता है। और आई थिंक जब मैं pi U M X pi M U X जो भी इसका नाम है, इसका जब मैं यूज़ कर रहा था तो मैंने देखा ये काफ़ी ईजी टू यूज़ ही है। ईजी टू यूज़ मतलब कि सिंपली रजिस्टर करो and you can start with the work. तो यहाँ पे मैं रजिस्ट्रेशन पे जाऊँगा। वैसे मैंने पहले से ही रजिस्टर किया हुआ है तो आप देख सकते हो लिख के आएगा। ओके नहीं, यहाँ पे नहीं लिख के आएगा, क्यों यहाँ पे लिख के आएगा, गूगल थोड़ी यूज़ कर रहा हूँ। <laughs> तो यहाँ पे लिख के आ रहा है कि you may register your account here. तो यहाँ पे आपको सिंपली कुछ भी यूज़र नेम चूज़ कर लेना है, ये आपके ऊपर है। पासवर्ड, और याद रखिएगा पासवर्ड आप रीस्टोर नहीं कर सकते, ठीक है, तो ये ध्यान देना है आपको। और आप इसको फिर आराम से क्रिएट कर सकते हो just doing a sign up. जैसे ही आप साइन अप कर लोगे, let me do it for you, let me do it for you so that आपको भी दिख जाए। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से मैंने कहा स्पाइडर मैन, ठीक है, <laughs> तो और यहाँ पे मैंने पासवर्ड लिया, ठीक है, कुछ पासवर्ड ले लेते हैं। तो आप देखोगे ये मेरा अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो गया है, दिस इज़ द अकाउंट. इसको मुझे यहाँ से कॉपी कर लेना है। So this is something which I will be using. अब इसके बाद आपको क्या करना है, एप्लीकेशंस में जाना है, और क्योंकि हम लोग टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं तो हमारे पास पहले से ही, अगर आप देखोगे यहाँ पे, यहाँ पे इंटरनेट के अंदर इंटरनेट में इंटरनेट मैसेंजर दिया है, राइट, पिडजिन इंटरनेट मैसेंजर, तो ये हमें पहले से ही मिलेगा। ओके, तो हम लोग ने ये तो देख लिया कि किस तरह से हम लोग बेसिकली इंस्टेंट मैसेजिंग कर सकते हैं, बट अब हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग हिडन सर्विसेज का यूज़ करके भी ये चीज़ कर सकते हैं। हम लोगों ने बात की थी ना हिडन सर्विसेज की, तो इसकी भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने P M X dot E D E का यूज़ किया था। अब मैं ये जो ओनियन सर्विस है इसका यूज़ करूँगा, इसको मैं कॉपी करूँगा and then I will make some changes, right. मैंने बोला था कि हमें कुछ चेंजेस करने होंगे, तो यहाँ पे मैं मॉडिफाई पे क्लिक करूँगा। मैं यहाँ पे इसको वैसे ही का वैसे रहने दूंगा। एडवांस पे जाके कनेक्ट सर्वर में ये जो हिडन सर्विस वाला मेरा यू आर एल है इसको यहाँ पे डालूंगा, मैं सेव करूँगा। And now what we will be doing is कि अब हम लोग हिडन सर्विस के थ्रू ये कन्वर्सेशंस करेंगे। सो, ऐसा करते हैं, एक बार मैं इसको ऑफलाइन कर लेता हूँ, ठीक है, and let's do this modification again. कभी कभी वरना इशू आ जाता है। And then save it and now let's go to off available, ठीक है। तो लेट्स वेट। ओके, यहाँ पे कुछ इशू आ रहा है, रिकनेक्ट uh, करते हैं, रिकनेक्ट। ओके, आई थिंक अब ये कनेक्ट हो चुका है, तो अब एक बार इसे टेस्ट कर लेते हैं कि सही से वर्क कर रहा है कि नहीं। तो सब कुछ वही रहेगा, कुछ हम लोग ज़्यादा चेंज नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, बस हम लोग ने ये चीज़ की है कि अब हिडन चीज़ों का हम लोग यूज़ करेंगे। ओके, ये किया मैंने किया, simply let's so now let's try this. एक बार मैं इसको चेक करता हूँ, तो मैं यहाँ पे हूँ और uh, क्या दिखा रहा है, सुपरमैन इस समय ऑफलाइन दिखा रहा है। Okay, why this is so, एक बार इसे क्लोज करते हैं, ठीक है।
और बडीज़ पे okay let me close this I think ये इसीलिए वर्क नहीं कर रहा है। Let me restart this okay I think ये जो टॉर सर्विस है, ये आई थिंक वर्क नहीं कर रही है। कभी कभी मैंने बताया ना टॉर सर्विस इशू करती है and I think the Tor service is not running currently जिसकी वजह से ये चीज़ वर्क अभी नहीं कर रही है। तो एडवांस में इवन दो मैंने ये सही यूआरएल डाला है, मैंने से आई थिंक नहीं, ये वर्क नहीं कर रहा है यार। No issues guys I think आप लोग ट्राई कर सकते हो दूसरे सर्वर्स के साथ बट यही आपको करना है। If you want to go for a hidden service आपको सिंपली जाना है एडवांस सेक्शन में। एडवांस सेक्शन में जो उनकी हिडन सर्वर है उसको बस डालना है and you can simply save it and once you will do ये वर्क करना चाहिए बट अभी आई थिंक हिडन सर्विस उनकी वर्क नहीं कर रही है that's why we are facing this issue और इसीलिए आप देखोगे यहाँ पे मुझे कोई भी मेरे बडी को ऐड करने का ऑप्शन भी नहीं दिख रहा है। But if I will go back to the same thing manage account if I will again go back and simply modify it और एडवांस से मैं ये हटा देता हूँ सो चांसेस आर हाई कि अब ये वर्क करेगा। And let's close this let's reopen this internet ये सब मुझे अपना पासवर्ड यहाँ पे डालना है। And now you can see कि now it is working right तो ये कह रहा है कि सुपर मैम को आप ऐड करना चाहते हो तो या we can authorize it but वही है कि अगर मैं फिर से यहाँ पे सेटिंग्स में जाके इसको चेंज कर रहा हूँ if I am going to modify this with this new address it is then not working. एक चीज़ ये करते हैं जस्ट ट्राइंग दिस ऑफलाइन जाके फिर से करते हैं, फिर एडवांस में जाके paste and then save now let's come available okay I think this is not working but don't worry the thing as I said आप कोई भी और वहाँ पे जो मैंने आपके साथ गिटहब की लिस्ट अभी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा विच इज़ दिस वन तो यहाँ पे आप आराम से फिर और भी सर्विसेज को ट्राई कर सकते हो। और अगर आपको हिडन सर्विस के थ्रू एक्सेस करना है तो बस आपको ये वाला यूआरएल यूज़ करना है। मैं ये कर सकता हूँ बट अगेन फिर मुझे नया रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और फिर वही सब होगा। But the best thing will be कि आप एक बार ट्राई करो। अदरवाइज जो इंस्टेंट मैसेजिंग का कॉन्सेप्ट है वो हम लोगों ने एकदम सही समझा है। बस आपको ये एडवांस में अगर ये डाल दोगे तो it will be using the Tor network only. अभी क्या है कि हम लोग टॉर नेटवर्क से बाहर जाते हैं जब एक्सएमपीपी सर्वर को यूज़ करना है, but if you will be using this तो हमें इशू नहीं आएगा। तो एक चीज़ आपको मैं ये बताना भी चाहूँगा कि यार देखो कभी कभी ये जो हिडन सर्विसेज हैं ये चेंज होती रहती हैं, टाइम टू टाइम अपडेट होती रहती हैं, कभी कभी ये वर्क करना ही बंद कर देती हैं। जैसे कि अगर आपको मैं दिखाऊँ डिसमेल डॉट डी ई है, इन्होंने अपना एक्सएमपीपी वाला बंद करके रखा हुआ है। जैसे कि अगर आपको दिखाता हूँ, मैं यहाँ पे रजिस्टर पे जाऊँगा तो आप देखोगे कि इन्होंने क्या दिया है कि टू मेनी पीपल, तो इसकी वजह से इन्होंने इस सर्विस को ही बंद कर दिया है। सो ये सारी चीज़ें हैं, तो again you have to bear with it because all these things are free, तो आपको कहीं ना कहीं तो यू नो इसका खामियाजा तो भुगतना पड़ेगा, ठीक है। हाँ ओके, सो लेट मी हटा देते हैं इसको यहाँ से, मैं इसको हटा देता हूँ ताकि ये रन करने लगे, अदरवाइज़ तो मतलब ही नहीं रहेगा। ओके, बट अब यहाँ पे एक चीज़ और भी है जो मैं आपको शो करना चाहता था, वो ये है कि ठीक है अभी के लिए मैं इसको एक बार फिर से पूरा क्लोज़ करूँगा, एप्लीकेशंस में जाऊँगा, यहाँ पे जाऊँगा, पासवर्ड। ओके, सो मैं एक चीज़ अब आपको ये दिखाना चाह रहा था कि अगर आप यहाँ पे लेट्स सुपरमैन से बात करते हो तो प्रॉब्लम है कि अभी भी आप देखोगे ये जो चीज़ है जो हम लोग अभी मैसेजिंग कर रहे हैं वो अभी पूरी तरह से प्राइवेट नहीं है। प्राइवेट नहीं होने का मतलब ये है कि अभी भी हम लोग इंक्रिप्शन का यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम लोग एंड टू एंड इंक्रिप्शन का भी यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहे हैं। सो अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग समझेंगे कि किस तरह से हम लोग एंड टू एंड इंक्रिप्शन का यूज़ करके ये मैसेजेस कर सकते हैं ताकि हमारा पूरी तरह से जो मैसेज है जो अगर XMPP सर्वर के पास भी पहुँचे तो वो इंक्रिप्टेड फॉर्मेट में पहुँचे। तो आइए अब समझते हैं कि इंक्रिप्टेड इंस्टेंट चैटिंग का क्या मतलब होता है। तो अभी क्या है कि जब हम लोग अभी यूज़ कर रहे थे हमारे इंस्टेंट मैसेजिंग को, जो हमारे टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर, मतलब टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम में जो हमारे पास सॉफ्टवेयर था, उस सॉफ्टवेयर का जब हम लोग यूज़ कर रहे थे तो वहाँ पे भी बेसिकली हम लोग नॉर्मल इंस्टेंट चैटिंग ही कर रहे थे। डेफिनेटली वहाँ पे हम लोग एक डिसेंट्रलाइज नेटवर्क का यूज़ कर रहे हैं, टॉर नेटवर्क का यूज़ कर रहे हैं, बट स्टिल हमारी जो चैट थी वो नॉन इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में थी। मतलब इसका ये है कि अगर आप यहाँ पे कोई चैट लिखते हो, जब आप ये चैट अपने फ्रेंड को भेजते हो तो सबसे पहले ये XMPP के सर्वर पे जाएगी और फिर XMPP के सर्वर से आपके फ्रेंड को जाएगी। ना इस प्रोसेस से प्रॉब्लम ये है कि यार चलो ये पाथ तो सेफ रहता है और ये पाथ भी सेफ रहता है क्योंकि जैसे मैंने कहा कि सब कुछ टॉर से होते हुए जा रहा है। हाँ डेफिनेटली जब हम लोग XMPP अगर हम लोग बाहर वाला यूज़ कर रहे हैं तो एक जगह तो प्रॉब्लम है ही, बट अगर आप HTTPS वाला यूज़ कर रहे हो, अच्छी वेबसाइट यूज़ कर रहे हो XMPP की, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। But the main problem is कि ये जो चैट है एक टाइम के लिए हमारे सर्वर के पास भी आती है। ये वो टाइम होता है जहाँ पे आपकी जो चैट है वो सर्वर के पास होती है, जो कि XMPP सर्वर है। और आपकी चैट अगर आप ध्यान से देखोगे तो अनइनक्रिप्टेड फॉर्मेट में है, मतलब कि ये सर्वर भी इस चैट को रीड कर सकता है। अब डेफिनेटली हम लोग XMPP यूज़ तो कर रहे हैं, पर अब क्या भरोसा कि भाई XMPP भी क्या मतलब जो सर्वर हैं वो क्या कर रहे हो हमें तो पता नहीं है। तो हम लोग इसीलिए ये वाले मेथड को ऑप्ट नहीं करेंगे बिकॉज हमारी चैट यहाँ पे अनसिक्योर है। डेफिनेटली यहाँ पे डिसेंट्रलाइजेशन है जैसे कि मैंने बताया, बट स्टिल अभी भी हमारी चैट इंक्रिप्टेड नहीं है और क्योंकि ये इंक्रिप्टेड नहीं है तो इट इज़ अनसिक्योर। तो अब इसे हम सिक्योर करेंगे। सिक्योर करने के लिए बेसिकली क्या होता है, सिक्योरिटी के लिए हम लोग इंक्रिप्टेड इंस्टेंट मैसेजिंग का यूज़ करेंगे या फिर चैटिंग कह दीजिए। मैंने यहाँ पे चैटिंग लिखा है, यहाँ पे मैसेजिंग कर दिया है, सॉरी यहाँ पे भी चैटिंग ही होना चाहिए, ठीक है, सॉरी फॉर द टाइपो. अब यहाँ पे मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अब ये जो चैट है before sending to the server पहले हम इसे इंक्रिप्ट करेंगे। इसको इंक्रिप्ट करने के बाद ही हम सर्वर पे भेजेंगे। और क्योंकि अब हमारी जो चैट है वो इंक्रिप्टेड फॉर्मेट में गई है, मतलब कि अब उसको कोई भी नहीं पढ़ सकता, वो एक इंक्रिप्ट कर दी गई है यूजिंग क्रिप्टोग्राफी, तो अब हमारी ये जो चैट होगी वो सर्वर पे तो होगी बट वो पूरी तरह से सेफ होगी। और फिर ये चैट हम कहाँ पे भेजेंगे, ये चैट फिर हम लोग भेजेंगे हमारे क्लाइंट साइड पे, मतलब हमारे दोस्त को जिसको हमको ये चैट भेजनी है, और वो फिर इस चैट को डिक्रिप्ट कर पाएगा क्योंकि हम उसके साथ, अभी आपको मैं दिखाऊंगा जब ये प्रोसेस हम लोग करते हैं तो उसके पास भी एक की होगी जिसके थ्रू वो इस पर्टिकुलर चैट को डिक्रिप्ट कर पाएगा। अब ऐसे बहुत सारे आप कह सकते हो कि यार ये तो व्हाट्सएप भी तो कहता है कि यार इन टू, इस चीज़ को जो मैं बताया ना, ये इसे कहते हैं इन टू एंड इंक्रिप्शन।
तो व्हाट्सएप भी कुछ इसी तरह का करता है, नो डाउट इन दैट। तो बहुत से लोगों के मन में ये क्वेश्चन आ सकता है या फिर नहीं भी आ रहा है, तो मैं बताना चाहूँगा कि हाँ, आप कह सकते हो कि यार व्हाट्सएप भी तो इसी तरह के मेथड का यूज़ करता है, इनक्रिप्टेड व्हाट्सएप जिसे आप कह सकते हो, एंड टू एंड इंक्रिप्शन का यूज़ करता है। तो व्हाट्सएप क्यों सिक्योर नहीं है और ये XMPP वाला ज़्यादा सिक्योर क्यों है? तो यार ये समझो कि डेफिनेटली व्हाट्सएप भी आपको इंक्रिप्शन दे रहा है, बट द पॉइंट इज़ कि हमें नहीं पता कि ये जो व्हाट्सएप हमें इंक्रिप्शन देता है वो एक्चुअली में दे भी रहा है कि नहीं दे रहा है, क्योंकि व्हाट्सएप ओपन सोर्स तो है नहीं, और क्योंकि ओपन सोर्स नहीं है तो हमें उसके कोड के बारे में कुछ भी नहीं पता है। तो हमें नहीं पता कि अगर व्हाट्सएप जब कहता भी है कि यार मैं आपको एंड टू एंड इंक्रिप्शन दे रहा हूँ, तो हमें एक्चुअली में नहीं पता कि वो हमें किस तरह का इंक्रिप्शन दे रहा है, वो एक्चुअली में इंक्रिप्शन दे भी रहा है कि नहीं। मैं कहता हूँ ठीक है दे भी रहा है, तो क्या उसके पास कोई टूल्स तो नहीं है पहले से मौजूद जिसमें कि वो ये भी मेक श्योर कर रहा है कि अगर उसको कभी भी ये चैट रीड करनी पड़े तो वो रीड कर सकता है। तो हमें कुछ नहीं पता क्योंकि हमारे पास व्हाट्सएप का कोड नहीं है। बट वही चीज़ जब हम XMPP की बात करते हैं तो XMPP में हमारे पास ओपन सोर्स कोड होता है और ओपन सोर्स कोड को कोई भी जाके जब चाहे तब पढ़ सकता है। तो ये एडवांटेज हो जाता है आपका XMPP का ओवर व्हाट्सएप। और व्हाट्सएप एक सेंट्रलाइज एंटिटी है तो वहाँ पे ट्रस्ट करना है, यहाँ पे ट्रस्ट भी नहीं करना है क्योंकि हम सब कुछ किस पे कर रहे हैं, टॉर नेटवर्क पे कर रहे हैं। So this is the beauty of encrypted instant messaging using the Tor network and XMPP। तो चलिए अब समझते हैं कि ये हम लोग कैसे कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। जैसे कि मैंने कहा था ना, ये आप देख रहे हो ये नॉट प्राइवेट है। अभी हमारी जो चैट है वो क्या है, वो नॉट प्राइवेट है। तभी यहाँ पे देखिए लिख के आ रहा है नॉट प्राइवेट। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं इसको एक प्राइवेट चैट बनाऊंगा और इसको प्राइवेट चैट बनाने के लिए मैं यूज़ करूँगा OTR का। जैसे आप देख रहे हो ना OTR। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो इस वाले डायलॉग बॉक्स में टूल्स पे, टूल्स में एक ऑप्शन है प्लगइन्स का, और प्लगइन्स में अगर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको दिखेगा OTR, that is off the record messaging, ये है OTR। इस पर अगर आप क्लिक करना, ओके सॉरी फॉर दैट, मैं बैक करता हूँ, यहाँ पे आना, कॉन्फ़िगर प्लगइन करना। कॉन्फ़िगर प्लगइन में आप देखोगे ये है basically off the record messaging, और यहाँ पे मैं इसको भी अनेबल कर दूंगा ताकि हमारी जब भी हम कोई भी मैसेजिंग करें तो ऑटोमेटिकली वो इनिशिएट कर दे प्राइवेट मैसेजिंग, और हम रिक्वायर कर देंगे प्राइवेट मैसेजिंग कि हम हमेशा लेट्स से प्राइवेट मैसेजिंग ही करना चाहते हैं। अगेन इट डिपेंड्स आप किस तरह के सिक्योरिटी लेवल को चाहते हो। आप चाहते हो तो डेफिनेटली इसको रखो, नहीं चाहते हो तो डेफिनेटली आप इसको हटा सकते हो। And then we will simply close this. हमारा ये काम यहाँ पे अनेबल हो चुका है। अब यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करूँगा, स्टार्ट प्राइवेट कन्वर्सेशन करूँगा, एंड नाउ आप देखोगे attempting to start a private conversation, और आप देख सकते हो कि conversation with this this this, your client is not logging the conversation. Okay, अब मेरे क्लाइंट पे आते हैं हम, तो ये है हमारा क्लाइंट। तो मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे देखिए आप generating private key for Superman. तो ये बेसिकली हम लोग एक तरह से आप कह सकते हो एसिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी एसिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी का यूज़ कर रहे हैं, और इस पर मैंने एक पहले से वीडियो बनाया हुआ है क्रिप्टोग्राफी पे, तो आप देख सकते हो वो मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। इसको मैं करूँगा ओके। तब आप देख सकते हो कि अनवेरीफाइड कन्वर्सेशन, ठीक है। अब हमारा पहले ये अनवेरीफाइड नहीं था, पहले ये हमारा क्या था, प्राइवेट नहीं था, राइट। अब ये अनवेरीफाइड, अब ये अनवेरीफाइड क्या है इसके बारे में बात करेंगे, बट अभी के लिए अब हम जो भी कन्वर्सेशन करेंगे वो एक प्राइवेट कन्वर्सेशन होगा। तो जो भी मैं यहाँ पे चीज़ें इस बार बेसिकली यहाँ से मैं अभी सुपरमैन पे हूँ, तो सुपरमैन से अगर मैं स्पाइडरमैन पे कुछ भी भेजता हूँ तो उस पर्टिकुलर केस में जो भी कन्वर्सेशन होंगे वो सबके सब प्राइवेट होंगे। तो मैं यहाँ पे अभी के लिए हाई कर रहा हूँ, जैसे हाई स्पाइडी, ठीक है। तो आप देखोगे हाई स्पाइडी आ गया। अब डेफिनेटली यहाँ पे तो हमें हाई स्पाइडी ही दिख रहा है, बट सब कुछ अन सब कुछ इंक्रिप्टेड फॉर्मेट में ही था। वो सब कुछ यहाँ पे क्या किया इसने, जो आपका सॉफ्टवेयर आप यूज़ करो इंटरनेट मैसेंजर, उसने सब कुछ आपके लिए टेक केयर कर लिया। You don't have to worry about it. But now the conversation that we are doing is a private encrypted instant messaging या फिर चैटिंग भी आप कह सकते हो। Now there can be a question कि यार ये अनवेरीफाइड का क्या चक्कर है। तो बेसिकली अनवेरीफाइड पर अगर आप क्लिक करोगे तो अनवेरीफाइड बेसिकली ये मेक श्योर करने के लिए है कि जिससे आप कन्वर्सेशन कर रहे हो क्या वो सच में स्पाइडरमैन ही है। भाई सुपरमैन हो सकता है स्पाइडरमैन के साथ कुछ ऐसी बातें करें जहाँ पे वो दुश्मनों के बारे में बात करे कि यार दुश्मन का अड्डा कहाँ पे है, फॉर एग्जांपल। तो उस पर्टिकुलर केस में अगर हम लोग कन्वर्सेशन कर रहे हैं स्पाइडरमैन से और स्पाइडरमैन का मान लो कंप्यूटर हैक हो गया या फिर मान लो कि स्पाइडरमैन को किसी ने पकड़ लिया और तभी उन्होंने उनके उसके कंप्यूटर पे भी हाथ साफ कर दिया है, तो उसके केस में तो स्पाइडरमैन हमसे बात नहीं कर रहा होगा, हमसे कोई और बात कर रहा होगा। तो इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पे ऑथेंटिकेट करते हैं। तो मैं करूँगा ऑथेंटिकेट बडी, और आप देखोगे यहाँ पे एक चीज़ आ रही है, कह रहा है कि यार आप बहुत तरह के फॉर्मेट्स हैं, सीक शेयर्ड सीक्रेट है, मैनुअल फिंगरप्रिंट वेरिफिकेशन है। तो क्वेश्चन आंसर में क्या होगा कि मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन बेसिकली रखूँगा और उस क्वेश्चन का आंसर सिर्फ और सिर्फ स्पाइडरमैन को ही पता होगा। इट्स लाइक कि मैं एक देख रहा हूँ ना, एक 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 तरह से कह सकते हो कोड वर्ड जनरेट कर रहा हूँ और उस कोड का आंसर सिर्फ और सिर्फ स्पाइडरमैन को होगा। जैसे आपने मूवीज़ में देखा होगा कोई डोर खटखटाता है तो वो पूछते हैं कि भाई कौन है, तो वो, वो कोड वर्ड बोलते हैं and then only the conversation start, या फिर तभी डोर ओपन होता है। तो जैसे कि मान लो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ क्वेश्चन में कि what is the code word for example, ठीक है। तो कोड वर्ड क्या है बताओ, और कोड वर्ड बेसिकली रख देते हैं, आ, कुछ आसान सा ही रख देते हैं, सूपी स्पाइडी, सूपी स्पाइडी, ठीक है। तो ये हम लोग रख देते हैं कन्वर्स, ये सीक्रेट रख देते हैं, इसे मैं कर देता हूँ ऑथेंटिकेट। अब देखो ये वेटिंग फॉर बडी, तो अब देखो जैसे ही मैंने ये चीज़ की, अब मेरे बडी के पास, जैसे ही मैं बडी से कनेक्ट करता हूँ तो मेरे बडी के पास एक ये आ जाएगा मैसेज कि भाई तुम पहले ऑथेंटिकेट करो कि तुम ही स्पाइडरमैन हो। अगर इसने रॉन्ग पासवर्ड डाला, लेट्स से इसने डाल दिया for example ultimate, for example मैं आपको सब दिखाना चाहता हूँ, मैंने क्या ऑथेंटिकेट करने की कोशिश, तो ऑथेंटिकेशन फेल्ड हो जाएगा। Did you see that? ये फ़ायदा है बेसिकली इसका यूज़ करने का। Again let's do this once more. मैं करता हूँ ऑथेंटिकेट बडी, अगेन वही फिर से मैं कोई क्वेश्चन पूछूंगा, again what is the code word, code word, and then again यहाँ पे स्पाइडी, या फिर चलो कर देते हैं स्पाइडी सुपी, ठीक है। अब ये कोड वर्ड है, मैंने किया ऑथेंटिकेट, अगेन मेरे पास ऑथेंटिकेशन के लिए आ गया। अब मैं करूँगा स्पाइडी सुपी, तो अगर ये ऑथेंटिकेशन कोड मैंने सही लिखा तो मैं ऑथेंटिकेट हो जाऊँगा and now authentication will be successful. अब मैं यहाँ पे अपने दोस्त के साथ बात कर सकता हूँ। अब देखो लिख के आ रहा है यू मे वांट टू, अगर आपको भी कुछ ऑथेंटिकेट करना है, भाई इसने तो ऑथेंटिकेट कर लिया कि तुम स्पाइडरमैन हो, पर तुम्हें कैसे पता कि ये सुपरमैन है? हो सकता है ना इस तरह का भी तुम्हारे दिमाग में आ रहा हो क्वेश्चन। तो अब उसके लिए क्या कर सकते हैं, उसके लिए बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। अच्छा मैं इंटरचेंजेबली कहीं, ओके मैं इंटरचेंजेबली बार बार इधर से उधर बोल रहा हूँ, sorry for that, I hope you got the point. I think I think we are, इधर मैं स्पाइडरमैन हूँ और इधर मैं सुपरमैन हूँ, तो सॉरी फॉर द नेम का इधर उधर मैंने किया, बट उससे फ़र्क पड़ता नहीं है, तो don't worry about it. The only thing is कि अब मान लो अगर ये हमारा स्पाइडरमैन है, okay this is the Spiderman account, तो स्पाइडरमैन को लेट से ऑथेंटिकेट करना है कि यार स्पाइडरमैन ने तो ऑथेंटिकेट कर लिया कि ये सुपरमैन है, अब सुपरमैन को लेट से ऑथेंटिकेट करना है कि ये स्पाइडरमैन है कि नहीं, तो वो भी कर सकता है यहाँ से अनवेरीफाइड पे जाके ऑथेंटिकेट बडी, तो वो कहेगा कि who are you for example, और कोड वर्ड मान लो है फॉर एग्जाम्पल स्पाइडी, तो ऑथेंटिकेट, तो now he is also authenticating कि यार स्पाइडरमैन है कि कोई और है, तो उसने लिखा स्पाइडी और authenticate. So now the conversation will be much more secure, much more private, much more, I will say, good. Okay. अब इसका दूसरा मेथड्स क्या है, दूसरे भी मेथड्स हैं आपके पास ऑथेंटिकेट करने के, उसके थ्रू भी आप ऑथेंटिकेशन कर सकते हो। तो एक बार लेट्स डू दिस, ओके। अब इसके लिए लेट्स री ऑथेंटिकेट, ठीक है। तो मैं यहाँ पे री ऑथेंटिकेट करना चाहता हूँ, प्राइवेट पे गया, यहाँ पे री ऑथेंटिकेट बडी है। तो आप देख सकते हो आपके पास अलग अलग मेथड्स हैं। शेयर्ड और सीक्रेट में अगेन जैसे कि आपने क्वेश्चन पूछा था, अब आप शेयर्ड और सीक्रेट मतलब कि आपने डायरेक्टली सीक्रेट ही टाइप कर दिया, स्पाइडी फॉर एग्जांपल, बेसिकली ये सुपरमैन को ऑथेंटिकेट कर रहा है, तो आप कुछ भी एक सिंगल कीवर्ड ले सकते हो, let's say Marvel versus DC, तो उसको इससे वेरीफाई करना होगा। अब बात करते हैं हमारे लास्ट मेथड की, तो यहाँ पे हम लोग री ऑथेंटिकेट करेंगे और इसमें ऑथेंटिकेशन के लिए हम लोग यूज़ करेंगे मैनुअल फिंगरप्रिंट का। और मैनुअल फिंगरप्रिंट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा मेथड है, जहाँ पे बेसिकली आपको पहले कॉल करके बताना पड़ेगा। जैसे कि आप देख सकते हो, to verify the fingerprint contact your buddy via some other authenticated channel. पहले तो आपको एक सिक्योर चैनल और क्रिएट करना पड़ेगा, आइदर टेलीफोन हो सकता है या फिर अगेन मेल भी हो सकता है, जो कि सिक्योर होना चाहिए। एंड आपको वहाँ पे अपना बताना होगा कि यार देखो मेरा फिंगरप्रिंट ये है, ठीक है, मेरा फिंगरप्रिंट देखो ये है। फिर ये फिर अगर वो अपनी तरफ से कंपेयर करेगा, वो कैसे कंपेयर करेगा, वो जाएगा अपने प्राइवेट पे, री ऑथेंटिकेट बडी पे, और फिर उसके बाद वो जाएगा मैनुअल फिंगरप्रिंट पे। तो आप देखोगे कि उसके एंड पे, जैसे कि ये देखो ये आपका फिंगरप्रिंट है, राइट, तो उसके एंड पे भी दिखाएगा कि स्पाइडरमैन का ये फिंगरप्रिंट है। तो जब आप दू-, दूसरे को कॉल करोगे तो एक तरह से आप दोनों के पास मैसेजेस पहले से पहुँचे हुए हैं, बस अब आप लोग कॉल पे उसे वेरीफाई कर रहे हो कि हाँ यार ये मेरे पास कोड है, तेरे पास बता क्या है, तो वो बता देगा। अगर दोनों की मैच कर गए तो सब कुछ सही है, आप ऑथेंटिकेट कर दोगे। अगर नहीं है तो आप आई हैव नॉट पे क्लिक कर दोगे तो अभी ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ है। और इस तरह से भी आप पूरी तरह से ऑथेंटिकेशन कर सकते हो। So these are all the three methods जिसके थ्रू आप ऑथेंटिकेशन कर सकते हो कि जिससे आप बात कर रहे हो वो सही पर्सन है कि नहीं है। तो आइए अब बात करते हैं फाइल शेयरिंग के बारे में। तो अभी तक हम लोगों ने कम्युनिकेशन वाला पार्ट देखा कि यार कम्युनिकेशन किस तरह से आप प्राइवेटली, एनोनिमसली, सिक्योरली कर सकते हो। अब हम लोग फाइल शेयरिंग को भी देखेंगे कि किस तरह से आप प्राइवेटली, एनोनिमसली और सिक्योरली कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हो, कोई पैसा नहीं देना है, and you can share your files. तो ये कैसे हो सकता है? तो पहली चीज़ तो हम लोग ये समझेंगे कि यार जब भी आप कोई फाइल शेयर करते हो तो पहले हमें उसका मेटा डेटा रिमूव करना होता है। मेटा डेटा रिमूव करने का मतलब है कि उसका data about data, meta data is data about data. तो कभी-कभी क्या होता है, जैसे कि अब आप फोटोज़ लेते हो, कभी-कभी क्या ज़्यादातर केसेस में अगर आपने कोई फोटो ली है तो आप जो फोटो लेते हो अगर आप उसकी कभी प्रॉपर्टीज़ चेक करना तो उसमें लिखा होता है कि आपने ये फोटो जो ली है ये कहाँ पे ली है। कभी-कभी ऐसा होता है, कहीं-कहीं पे आ, ये भी होता है कि यार आपने किस डिवाइस से ली है, उस डिवाइस का मॉडल नंबर क्या है, उसका मतलब आईफोन अगर है तो आईफोन का 12 है, प्रो मैक्स है, कौन सा आईफोन है जिसकी ये फोटो ली गई है, मतलब ए टू जेड सब इन्फॉर्मेशन उस इमेज में होती है। तो इसीलिए अगर आप इमेज सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर करते हो तो ये काफ़ी रिस्की हो जाता है, because now people can easily track you down, क्योंकि आपकी इमेजेस में बहुत सारी डिटेल्स होती हैं। तो इसलिए पहले हम लोग ये सीखेंगे और trust me Tails operating system के थ्रू ये बहुत ईजिली हो जाता है बिना किसी प्रॉब्लम के। Then we will also learn how we can share encrypted files. यार आज तो गूगल ड्राइव की दुनिया है, ड्रॉप बॉक्स की दुनिया है, हर इंसान इन्हीं सब का यूज़ करता है फाइल शेयरिंग के लिए। बट हम लोग आज देखेंगे एक डिसेंट्रलाइज तरीका, एक ऐसा तरीका जो कि ओपन सोर्स है और जो कि हमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, जिसके थ्रू आप फाइल्स को शेयर करोगे और इंक्रिप्टेड फाइल्स को शेयर करोगे विद फ्री ऑफ कॉस्ट और एकदम बढ़िया तरीके से। तो ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हो, यहाँ पे दो इमेजेस हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि इस इमेज को मैं दिखाता हूँ और यहाँ पे मैं जाता हूँ प्रॉपर्टीज़ के अंदर और मैं जाता हूँ इमेज के अंदर, तो आप देखो कि इस इमेज का कुछ भी मेटा डेटा नहीं है, राइट। तो ये मैंने कैसे किया मैं आपको बताऊँगा। अब मेटा डेटा क्या है ये भी आपको बताता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे, अगर मैं इसकी इमेज की प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ और इमेज देखता हूँ तो मुझे सिर्फ और सिर्फ इमेज की विड्थ पता है और हाइट पता है। बट अगर मैं बात करूँ इस इमेज की, तो एक्चुअली मैं ये फॉर्मेट यहाँ पे सपोर्ट नहीं करेगा, तो मुझे इसे ओपन करना पड़ेगा G N U image manipulation program से। Okay, nothing fancy, just to open this particular image because ये सपोर्ट नहीं कर रहा था जब मैंने इसको रन किया। मैंने किया keep, okay, and don't worry, ये मैं थंबनेल्स के लिए इस तरह की फोटो खिंचवाता हूँ, एक्चुअली मैं ऐसे नहीं खिंचवाता। तो यहाँ पे अगर आप आओगे इमेज के अंदर, इमेज के अंदर जाऊँगा मेटा डेटा, मेटा डेटा के अंदर आप जाओगे व्यू मेटा डेटा के अंदर, तो आप देख सकते हो कि इस पर्टिकुलर इमेज को किस मोबाइल से लिया गया है। जैसे मैं आप दिखाता हूँ, आईफोन 12 मिनी से लिया गया है। फिर इमेज की लेंथ क्या है, किस पर्टिकुलर डिवाइस से लिया गया है, और भी बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो कि software, tile length, text resolution, दुनिया भर की, मतलब आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा मेटा डेटा, काफ़ी ज़्यादा मेटा डेटा इसके साथ अटैच्ड है। तो आप देख सकते हो कि किस तरह के कैमरे से ली गई है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे I think you can see the flash, कि मैंने फ्लैश ऑन करके ये इमेज ली थी कि नहीं ली थी। और भी बहुत सारी चीज़ें आप देख सकते हो यहाँ पे जो कि मैं इस इमेज के बारे में जान पा रहा हूँ। तो this is the meta data, मतलब मेटा डेटा का मतलब होता है डेटा अबाउट डेटा। तो मेरी इमेज एक डेटा है और इस इमेज का भी एक डेटा है जो कि है, जो कि मैं अपनी स्क्रीन पे देख पा रहा हूँ। नाउ दिस इज समथिंग जिसके थ्रू हमें आराम से रिकग्नाइज किया जा सकता है, हमें आराम से पकड़ा जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम क्या कर सकते हैं? ऐसे केसेस में हम लोग बेसिकली किसी भी पर्टिकुलर इमेज पे, अब ये वाला तो फॉर्मेट नहीं सपोर्ट कर रहा है, तो जैसे मैं इसी इमेज की बात करता हूँ तो मैं इसको राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप एक ऑप्शन देखोगे, क्योंकि आपका ये जो टेल्स ऑपरेटिंग सिस्टम है आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है और आपको सिंपली रिमूव मेटा डेटा पर क्लिक करना है। Now once you will do that, आप देखोगे कि मैंने जैसे ही रिमूव मेटा डेटा किया तो एज अ बैकअप ये इमेज जो मेरी प्रीवियस इमेज थी वो तो है ही, और ये मेरी एक क्लीन्ड इमेज आ गई। आप देख रहे हो ना डॉट क्लीन लिखा है, तो इसमें से मेटा डेटा को रिमूव कर दिया गया है। वो तो पहले से ही वैसे रिमूव था, बट थिंक कि अगर अब मैं इसकी भी प्रॉपर्टी देखूंगा तो डेफिनेटली इसकी भी कोई मेटा डेटा आपको यहाँ पे नहीं दिखेगी। अगर मैं इस पर ट्राई करूँगा तो आई थिंक ये वर्क नहीं कर रहा है बिकॉज ऑफ द फॉर्मेट. तो आप देख रहे हो fail to clean some items, show करते हैं, आप देख सकते हो ये थोड़ा अनसपोर्ट दिखा रहा है कि ये, ये मतलब फॉर्मेट इसको सपोर्ट नहीं कर रहा है। बट अगर ये एक इमेज होती और जिसको ये सपोर्ट कर रहा होता और अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता और मैं यहाँ पे जाके रिमूव मेटा डेटा करता तो इसका भी जो भी मेटा डेटा था, लाइक कि मैं कौन से फ़ोन से हूँ, आईफोन से हूँ, क्या है क्या है क्या नहीं है, सब कुछ इसको रिमूव कर देता। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट स्टेप। जब भी हमें किसी फाइल को शेयर करना होगा सबसे पहले हम उसका मेटा डेटा क्लियर करेंगे और तभी उसको शेयर करेंगे। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप की। तो अब बात करते हैं नॉर्मल फाइल शेयरिंग की। नॉर्मल का मेरा मतलब ये है कि जो हम डे टू डे लाइफ में जैसे गूगल ड्राइव का यूज़ करते हैं, ड्रॉप बॉक्स से यूज़ करते हैं, और भी बहुत तरह के हम लोग इस समय सॉफ्टवेयर्स यूज़ करते हैं, राइट, क्लाउड्स यूज़ करते हैं just in order to share the file. और फाइल शेयरिंग कैसे होती है? मेरे पास लेट से कोई फाइल है तो मैं अपने फ्रेंड के साथ, लेट से ये मेरा फ्रेंड है, मैं इसको ये फाइल शेयर करना चाहता हूँ, तो पहले ये फाइल मैं भेजता हूँ सर्वर पे जो कि हमारे गूगल का है, अगर मैं गूगल ड्राइव यूज़ कर रहा हूँ, फिर मेरा फ्रेंड उसको वहाँ से डाउनलोड कर पाता है। तो आप देख सकते हो ये एक नॉर्मल फाइल शेयरिंग प्रोसेस है और इस नॉर्मल फाइल शेयरिंग प्रोसेस में एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि मेरी फाइल रिसाइड करती है गूगल के सर्वर पे और गूगल मेरे फाइल को देख सकता है, रीड कर सकता है, मैनिपुलेट करना चाहे तो मैनिपुलेट भी कर सकता है, जो चाहे वो कर सकता है। So this is not a good way of sharing file. अब इसके बाद एक और मेथड आता है जिसे हम कहते हैं encrypted file sharing. Encrypted file sharing में क्या होता है? इंक्रिप्टेड फाइल शेयरिंग में हम इस फाइल को, जिसको हम अभी अपने फ्रेंड के साथ पहले शेयर कर रहे थे, उसको डायरेक्टली शेयर नहीं करेंगे, उसको पहले हम लोग अपने एंड पे इनक्रिप्ट करेंगे और फिर इस फाइल को हम सर्वर पे भेजेंगे, जो कि कोई भी सर्वर हो सकता है। लेट्स से जैसे व्हाट्सएप कहता है ना कि यार एंड टू एंड इंक्रिप्शन हम यूज़ करते हैं, तो एंड टू एंड इंक्रिप्शन का मतलब यही है कि आपकी डिवाइस पे ही इंक्रिप्शन होगा। तो आपकी डिवाइस पे यहाँ पे इंक्रिप्शन हुआ और आपने इस इंक्रिप्टेड फाइल को व्हाट्सएप के सर्वर पे भेजा और फिर इस फाइल को आपने क्या किया, अपने फ्रेंड को भेज दिया और आपके फ्रेंड के पास इस फाइल में ही अटैच एक की होगी जिसके थ्रू वो इस पर्टिकुलर फाइल को ओपन कर पाएगा, या फिर not in this file actually in मतलब आपके फ्रेंड के पास ही एक की होगी जिसके थ्रू ये इस पर्टिकुलर फाइल को ओपन कर पाएगा, देख पाएगा। But again the question like with this encrypted file sharing problem, like अगर मैं इस इंक्रिप्टेड फाइल शेयरिंग की बात करूँ तो इंक्रिप्टेड फाइल शेयरिंग में सब कुछ सही लग रहा होगा, राइट? बिकॉज अगर आप ध्यान से देखो, अगर हमारी जो फाइल है जो सर्वर के पास जा भी रही है, व्हाट्सएप के पास जा रही है फॉर एग्जाम्पल, या फिर कोई भी हो सकता है यहाँ पे कंपनी, तो हमारी फाइल अभी भी इंक्रिप्टेड है और हमारी फाइल क्योंकि इंक्रिप्टेड है तो व्हाट्सएप इस इंक्रिप्टेड फाइल को कुछ भी नहीं कर सकता, ना उसको रीड कर सकता है, ना मैनिपुलेट कर सकता है, कुछ भी नहीं कर सकता। तो हम कह सकते हैं कि यार यहाँ पे ना हमारी फाइल पूरी तरह से सिक्योर है क्योंकि हमने उसको इंक्रिप्ट किया है और अब इंक्रिप्टेड फाइल के साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर सकता विदाउट अ की। और ये किस की किसके पास होगी? ये की सिर्फ और सिर्फ मेरे फ्रेंड के पास होगी। But there are certain drawbacks when it comes to encrypted file sharing as well. अब आप कहोगे इसमें क्या प्रॉब्लम है, इंक्रिप्शन था, सब कुछ तो सही था। देखो इंक्रिप्शन तो सही बात है, अच्छी चीज़ है, बट द प्रॉब्लम इज़ कि यहाँ पे हम किसी सेंट्रलाइज एंटिटी पे भरोसा कर रहे हैं, राइट? हम यहाँ पे ट्रस्ट पुट कर रहे हैं अपना एक सेंट्रलाइज एंटिटी पे। एंड द प्रॉब्लम इज़ कि ये सेंट्रलाइज एंटिटी जो कि हमें इंक्रिप्शन की फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है, एंड टू एंड इंक्रिप्शन की फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है, हमें उसका कोड तक नहीं पता है। बिकॉज अगर हम बात करें व्हाट्सएप की, व्हाट्सएप कहता है कि हम आपको एंड टू एंड इंक्रिप्शन प्रोवाइड करते हैं, राइट? ठीक है, करता होगा व्हाट्सएप, मुझे नहीं पता, let's say for example I can also not know कि सही में व्हाट्सएप करता है कि नहीं, क्योंकि उसका जो कोड है वो प्राइवेट कोड है, मुझे कुछ भी नहीं पता कि व्हाट्सएप कर क्या रहा है behind the scene, and this is a problematic thing. Everything is happening behind the scene. मुझे कुछ भी नहीं पता कि मेरी एक्चुअली में जो फाइल जिसको व्हाट्सएप कहता है कि मैं एंड टू एंड इंक्रिप्शन सपोर्ट करता हूँ, जो आपकी, आपकी डिवाइस ही इंक्रिप्शन करेगी, मुझे कुछ नहीं पता है। बट द थिंग इज कि हमें कैसे पता कि यहाँ पे जो कोड हमें मिल रहा है व्हाट्सएप के थ्रू वो सच में इसी चीज़ को, लॉजिक को हो, मतलब मान रहा है कि नहीं मान रहा है। क्या, क्या पता कि व्हाट्सएप ने कुछ ऐसा जुगाड़ बैठाया हो कि यार उसके पास कुछ हो ऐसा टूल जिसके थ्रू वो थोड़ा बहुत तो अनइंक्रिप्ट कर सकता है या फिर पूरा ही अनक्रिप्ट कर सकता है अगर उसको लगता है कि उसको अनइंक्रिप्ट करना है। Now, this is a problematic thing. This is a problematic thing. So what we can do here? So instead of relying on these encrypted file sharing method, जो कि हम बहुत सारी आजकल कंपनीज प्रोवाइड कर रही हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम यूज कर सकते हैं एक ऐसी फाइल शेयरिंग जो कि डिसेंट्रलाइज है, जो कि इंक्रिप्शन को भी फॉलो करती है, जो कि हमें प्राइवेसी, anonymity सब कुछ प्रोवाइड करती है।
और वो सर्विस है अनियन शेयरिंग सर्विस, जो कि आपको टॉर नेटवर्क पे मिलेगी, या आपको गूगल या फिर कहीं और नहीं मिलेगी, ये सिर्फ और सिर्फ आपको टॉर नेटवर्क में मिलेगी। इस अनियन शेयरिंग के थ्रू आप अपनी फाइल्स को डिसेंट्रलाइज तरीके से, एक तरह से टॉर नेटवर्क जो है हमारा उसका यूज़ करते हो, तो जो कि डिसेंट्रलाइज वे में ही वर्क करता है because there is no centralise entity to control it. तो डिसेंट्रलाइज वे में आप उसको शेयर कर सकते हो। यहाँ पे ये कोड जो होता है डिसेंट्रलाइजेशन का, मतलब सब कुछ आपको ओपन सोर्स होता है, तो ऐसा भी नहीं कि यार पता नहीं ये मेरे इस फाइल के साथ क्या कर रहे हैं, हमें तो कुछ पता ही नहीं है। नहीं, ये सब कुछ ओपन सोर्स है, आप जाके रीड कर सकते हो, पढ़ सकते हो कि इनका कोड क्या लिखा गया है, और ये पूरी तरह से आपको एंड टू एंड इंक्रिप्शन भी देता है। तो ये है बेसिकली अनियन शेयरिंग, जो कि एक सर्विस है। अभी हम लोग इसको करके भी देखेंगे ये कैसे वर्क करती है। But these are the good points, because with the help of these points we can be sure कि हाँ, हमारी प्राइवेसी और anonymity पूरी तरह से बरकरार रहेगी, हमारी फाइल के साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। तो अब बात करते हैं अनियन शेयरिंग की कि आखिर में ये किस तरह से वर्क करती है। तो मान लेते हैं कि आपका ये नॉर्मल से दिखने वाला कंप्यूटर है अभी, राइट, अभी ये एकदम नॉर्मल सा कंप्यूटर है, और लेट्स से आपको कोई फाइल शेयर करनी है अपने फ्रेंड के साथ। आप अनियन शेयर वेबसाइट का, मतलब अनियन शेयरिंग एक तरह से कह लो एप्लीकेशन का यूज़ करोगे। जैसे ही आप इसका यूज़ करते हो तो आपकी जो ये नॉर्मल दिखने वाला कंप्यूटर था, आप कह सकते हो ये नॉर्मल दिखने वाला कंप्यूटर एक तरह से ऑनियन सर्विसेज प्रोवाइड करना शुरू कर देगा। ऑनियन सर्विसेज का मतलब ये है कि अब आपका कंप्यूटर एक तरह से आप कह सकते हो कि एक सर्वर बन चुका है, ठीक है, ये एक सर्वर की तरह वर्क करेगा जो कि एक हिडन सर्वर होगा। जैसे कि आपके ये अनियन सर्विसेज वाले सर्वर होते थे, उसी तरह से ये भी एक हिडन सर्वर होगा। और लेट्स से अगर आपके फ्रेंड को कोई भी फाइल की रिक्वेस्ट करनी होगी आपसे जिसको आप शेयर करना चाहते हो, तो आपका friend using the Tor network वो क्या करेगा, एक पाथ, मतलब डिफरेंट टॉर नेटवर्क हमें एक पाथ प्रोवाइड करेगा और हम फिर उस फाइल को उसको प्रोवाइड करा पाएंगे। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे कोई भी सेंट्रलाइज एंटिटी नहीं है, राइट, यहाँ पे कुछ भी सेंट्रलाइज नहीं है क्योंकि फाइल आपके ही सिस्टम पे है, इंक्रिप्टेड फॉर्म में सब कुछ है, और आपका फ्रेंड यहाँ इस पाथ से होते हुए, जिसको हमने बात की थी ये पूरी तरह से सिक्योर पाथ है, तो उसको ये फाइल का एक्सेस मिल जाएगा। And let's see how it actually works, but this is how we use onion service. और इसी तरह से टॉर नेटवर्क का यूज़ करके हम सिक्योरली किसी भी फाइल को शेयर कर पाते हैं। अब लेट्स से मैं यहाँ पे हूँ, मुझे ये वाली फाइल जो मैंने क्लीन की थी उसको मुझे शेयर करना है, तो मैं यहाँ राइट क्लिक करूँगा, फिर मैं यहाँ पे करूँगा शेयर वाया अनियन शेयर, इस पर क्लिक करूँगा। I need to wait for some time, और आप देखोगे ये एप्लीकेशन ओपन हो गई है। और यहाँ पे आप देखोगे एक ऑप्शन आ रहा है ऐड, बेसिकली यहाँ पे स्टार्ट शेयरिंग का, और यहाँ पे एक ऐड का भी ऑप्शन है। अगर आपको मल्टीपल फाइल शेयर करनी है तो आप वो भी कर सकते हो। यहाँ पे ऐड पे क्लिक करोगे और आपको जो फाइल्स भी शेयर करनी है आप शेयर कर सकते हो। अभी के लिए हमारी ये वाली जो फाइल थी जो क्लीन जेपीजी थी वो यहाँ पे है, ये शेयर होगी। मैं यहाँ पे करूँगा स्टार्ट शेयरिंग एंड यू will see कि ये स्टार्ट कर रहा है। एक तरह से आप कह सकते हो कि आपका अब जो नॉर्मल सा कंप्यूटर था राइट, अब ये एक सर्वर बनने वाला है और अब आपका फ्रेंड यहाँ से फाइल को ले सकता है। वो फाइल्स को कैसे लेगा, उसको सिंपली इस पर्टिकुलर, आप देख रहे हो, इस पर्टिकुलर यूआरएल यूज़ करना है, ठीक है, और इस यूआरएल का यूज़ करके आपका फ्रेंड इस पर्टिकुलर फाइल को एक्सेस कर पाएगा। लेट्स देखते हैं कि ये एक्सेस कैसे होगा। तो ये अगर लेट्स से कोई मेरा फ्रेंड है तो ये वो अपने ब्राउज़र से एक्सेस करेगा। लेट्स से ये टॉर ब्राउज़र है, और क्योंकि ये टॉर पे ही वर्क करता है तो इसमें आपके फ्रेंड के पास टॉर का नेटवर्क होना चाहिए, तभी ये चीज़ वर्क करेगी। तो लेट्स से वो अपने ब्राउज़र पे जाएगा, वो सिंपली ये लिंक पेस्ट करेगा एंड वो एंटर करेगा। जैसे ही वो एंटर करेगा it will take some time, हम लोग को थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो वहाँ पे आप देखोगे कि कंफर्मेशन का मैसेज है, ओके करना है। And now you can see कि यहाँ पे एक डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आ रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे डाउनलोड फाइल्स पर क्लिक करूँगा सो आप देखोगे कि ये मुझसे कह रहा है कि मैं इस फाइल को कहाँ सेव करना चाहता हूँ। तो लेट्स से मैं लिख देता हूँ यहाँ पे अभी के लिए फ्रेंड, अ, शेयर्ड इमेज और इस यहाँ पे सेव करूँगा। और अब मेरी फाइल जो है वो मेरे फ्रेंड के साथ शेयर हो चुकी है और उसके भी वही टॉर ब्राउज़र में वो जब जाएगा प्लेसेस टॉर ब्राउज़र, तो उसको अपने इस टॉर ब्राउज़र में आप देख सकते हो फेयर फ्रेंड शेयर इमेज, तो उसको अपने ब्राउज़र में, अ, बेसिकली इस फोल्डर में उसको ये इमेज दिख जाएगी। This is good right, this is good. Now this is totally secure, सब कुछ यहाँ पे सिक्योर है, कुछ भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ इंक्रिप्टेड फॉर्म में है, सब कुछ पी टू पी फॉर्म में है। So yeah it's totally secure service. और अगर मैं यहाँ पे क्लोज करता हूँ तो आप देखोगे जैसे ही मेरे फ्रेंड ने ये फाइल को बेसिकली डाउनलोड किया तो ये मेरी जो, अ, बेसिकली जो सर्विस थी वो रुक गई है। अब मैं यहाँ पे शेयरिंग नहीं कर रहा हूँ, तो मुझे अगर फिर से किसी के साथ इसे शेयर करना है तो मुझे अगेन स्टार्ट शेयरिंग पे क्लिक करना होगा। Then only someone will be able to get this particular image और एनी अदर फाइल जो कि मुझे शेयर करनी है। बट अभी के लिए अब मैं एक नॉर्मल कंप्यूटर बन चुका हूँ, मेरे पास अब मैं एक सर्वर की तरह एक्ट नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको अपनी रिसीव फाइल्स, पब्लिश वेबसाइट, ये हाँ अभी हम लोग ये भी देखेंगे कि किस तरह से हम लोग वेबसाइट को पब्लिश कर सकते हैं, बट आफ्टर सम टाइम। चलिए मिलते हैं। Okay, so now coming to the last part of this video, अब समझते हैं कि किस तरह से हम लोग खुद की अपनी डार्क वेबसाइट या फिर आप कह लीजिए ऐसी वेबसाइट जिसको हम dark net पे होस्ट कर सकते हैं, ये कैसे हम लोग कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल सा आपको एक प्रोसेस बताऊंगा जहाँ पे आपको क्या करना होगा। सिंपली पहले तो जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे पास मैंने टॉर वाले ब्राउज़र में एक फाइल बनाई है, index dot H T M L file. बहुत ही सिंपल फाइल है, इसमें सिर्फ लिखा हुआ है हाई, ठीक है। So this is like because हम लोग एक वो क्रिएट करने जा रहे हैं, राइट, सर्वर क्रिएट करने जा रहे हैं, और डेफिनेटली बेसिकली हम लोग एक सर्वर क्रिएट करेंगे और उस सर्वर पे हम ये हाई वाली फाइल जो है, डेफिनेटली आप कोई भी वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। मैं आपको बस एग्जांपल के लिए यहाँ पे सिर्फ हाई लिखा हुआ है। डेफिनेटली यहाँ पे आप चाहे तो video, audio, C S S, H T M L, C S S, आप ज़्यादातर देखोगे तो जितनी भी आपकी आनियन वेबसाइट्स होती हैं वो पूरी तरह से जावास्क्रिप्ट उसमें बहुत ही कम होता है। तो आप बहुत सिंपल सी H T M L, C S S वाली यहाँ पे फाइल्स को होस्ट कर सकते हो। और वो कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। तो आप देखोगे index dot H T M L में सिर्फ एक सिंपल सा मैंने हाई लिखा हुआ है। अब लेट्स से मुझे इसे होस्ट करना है और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है टॉर नेटवर्क पे, ताकि ये हिडन सर्विस की तरह वर्क करे। तो मुझे सिंपली इसको ओपन करना है, मतलब इसको मुझे एक index dot H T M L file create करनी है, उसमें जो भी मुझे कोड लिखना है एच टी एम एल का मैं लिख सकता हूँ, ठीक है। I have done that. मुझे एप्लीकेशंस पे जाना है, मुझे यहाँ पे जाना है इंटरनेट अनियन शेयर पे। अनियन शेयर पे आप देखोगे एक ऑप्शन है पब्लिश वेबसाइट का, यहाँ पे मैं ऐड करूँगा और जो भी मेरी फाइल्स या फोल्डर होंगी, अभी तो मैंने एक सिर्फ एक फाइल बनाई है, उसको मैं सेलेक्ट करूँगा, ओपन करूँगा and I will start sharing. और अब मेरा जो कंप्यूटर है, जो देखने से एक प्यारा सा छोटा सा कंप्यूटर है, अब वो एक सर्वर की तरह वर्क करेगा, एक अनियन सर्विस की तरह वर्क करेगा जिसको कोई भी एक्सेस कर सकता है। अब ये वो एड्रेस है जिसका यूज़ करके कोई भी मेरी इस वेबसाइट के कंटेंट को पढ़ सकता है एंड फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ भी नहीं करना है इसके लिए आपको। अगेन आप देखो टॉर ब्राउज़र पे चलते हैं, मैं यहाँ पे जाऊँगा, इस लिंक को पेस्ट करूँगा और डेफिनेटली आपको ये अपने मेन कंप्यूटर पे नहीं करना चाहिए, आपके पास अपना एक कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, जिसको आप चाहते हो कि एज अ सर्वर वो वर्क करे, वहाँ पे करो, ताकि ये पूरे टाइम ये रन भी करे, क्योंकि आपका ये सर्वर twenty four to seven run करे तो अच्छा रहता है, राइट। तो अब यहाँ पे आप देखोगे मैंने लिंक डाल दी है। अब आप देखोगे ये कह रहा है कि आप इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे विजिट करने वाले हो, ये देख रहे हो ये मेरी अनियन एड्रेस है। So this is cool right, dot onion अभी तक जिसको हम विजिट कर रहे थे हमने खुद क्रिएट किया हुआ है इसे, इसे मैं ओके करूँगा and you will see this is the website that we created. Again, you can change the content of this here, you can have a different HTML, CSS, आप खुद का एक फॉर्म वॉर्म बना सकते हो, सब कर सकते हो। जैसे अभी तक हम लोगों ने डॉट ऑनियन पे वेबसाइट देखी थी, वैसे आप यहाँ पे आराम से बना सकते हो without a problem. The only thing is आपको याद रखना चाहिए कि ये पूरे टाइम रन करते रहना चाहिए। ये बंद कर दोगे तो भाई सीधी सी बात है आपका सर्वर एक तरह से बंद हो जाएगा, ठीक है। And this is how we can create website on dark net. तो आई होप अभी तक जो आपका फियर था Dark Web को लेकर के, इस वीडियो के बाद पूरी तरह से वो हट चुका होगा। अब आपको पता चल चुका होगा कि किस तरह से Dark Web को एक्सेस किया जा सकता है और Dark Web कोई हवा जैसी चीज़ नहीं है, Dark Web भी एक वेब है, बस वहाँ पे हमें थोड़ा ध्यान सतर्क होके उसको यूज़ करना है, नथिंग एल्स। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो यार कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताना, लाइक कर देना इस वीडियो को और सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को, ताकि इस तरह के कंटेंट आपको मिलते रहे। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.